हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास class 12th का अगला वन शॉट जिसका नाम है अवकल समीकरण। ठीक है, differential equation का आज हम लोग वन शॉट कंप्लीट करने वाले हैं। बहुत ही महत्वपूर्ण चैप्टर है और थोड़ा सा लॉन्ग चैप्टर है पिछले चैप्टर के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए, पिछले चैप्टर के कंपैरिजन में अगर देखा जाए तो जो हम लोगों ने पिछला चैप्टर किया था वो समाकलन के अनुप्रयोग का किया होता। चैप्टर बहुत सिंपल, एक ही एक्सरसाइज दी गई थी नॉर्मल सी, उसी एक्सरसाइज के हमने 8.1 की बात की थी। वो एक्सरसाइज सिंपल एक्सरसाइज थी, आसान क्वेश्चन उस पर बनते हैं, तो हमने वो पूरा डिटेल में उसको कवर कर लिया था। अवकल समीकरण भी हम लोग डिटेल में ही कवर करेंगे ताकि अगर किसी ने पहले नहीं भी देखा है तो वो भी कम से कम कंप्लीट कर सके और उसको कुछ ना कुछ चीजें समझ में आ सके। ठीक है, सारी चीजें समझ में आएंगी, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। बहुत बेसिक से चलेंगे और अच्छे लेवल तक के सारे क्वेश्चंस करेंगे। ये वन शॉट थोड़ा बड़ा होने वाला है क्योंकि चैप्टर थोड़ा बड़ा है। इस चैप्टर में हम क्या-क्या बात करने वाले हैं अगर उसकी हम बात कर लें तो सबसे पहली जो एक्सरसाइज है, पहली दो तीन, अगर पहली दूसरी एक्सरसाइज देखी जाए तो छोटी-छोटी एक्सरसाइज है, तीसरी चौथी और ये पांचवी एक्सरसाइज बड़ी-बड़ी एक्सरसाइज है, इनसे लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं। 9.1 में हमें अवकल समीकरण की कोटि और घात के बारे में जानना है, ऑर्डर एंड डिग्री के बारे में सीखेंगे। दूसरी एक्सरसाइज जो 9.2 है उसमें अवकल समीकरण का व्यापक और विशिष्ट हल देखेंगे, ठीक, जनरल सोल्यूशन के बारे में जानेंगे। तीसरे यहां से जो शुरू होता है, ये अगर तीन एक्सरसाइज की हम बात कर लें, ये 9.3, 4 और 5, ये अवकल समीकरण को हल करने की तीन अलग-अलग विधियां हैं, जिसमें पहली विधि है पृथक्करणीय चर विधि, दूसरी है समघातीय अवकल समीकरण, तीसरा है अवकल, रैखिक अवकल समीकरण विधि द्वारा। ठीक, मतलब तीन अलग-अलग विधियां हैं, मतलब तीन अलग-अलग विधियों के द्वारा अलग-अलग प्रकार के अवकल समीकरण सॉल्व किए जाते हैं। जहां पृथक्करण टाइप के अवकल समीकरण होंगे, एक्स वाई अलग-अलग हो जाएंगे आसानी से, समघाती होंगे, होमोजीनियस होंगे, मतलब समान घात के अवकल समीकरण होंगे, उनकी हम बात करेंगे, और रैखिक अवकल समीकरण होगा, इसमें भी हम यहां से लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं। इन दोनों से जो होता है सबसे लॉन्ग क्वेश्चन समघाती से ज्यादा बड़े क्वेश्चन बनते हैं और रैखिक अवकल समीकरण से भी लॉन्ग क्वेश्चन बनने के चांसेस रहते हैं। तो बेहद इंपॉर्टेंट है चैप्टर। जब आप मन से पूरा चैप्टर कंप्लीट कर लीजिए, आप डिटेल में पूरा लेक्चर कंप्लीट कर लीजिए, आपको सारी चीजें अच्छे से समझ में आ जाएंगी, ये मेरी गारंटी है। ठीक है, तो हम लोग बिना किसी देरी के स्टार्ट कर रहे हैं अपने चैप्टर को। सबसे पहले समझेंगे कि अवकल समीकरण होता क्या है। ठीक है, रेडी है सारे लोग? आगे होंगे, आशा करते हैं सारे लोग अच्छे से अपनी पढ़ाई जारी रखे होंगे, क्योंकि अब एग्जाम का टाइम अपने पास नजदीक है, अब ज्यादा टाइम हम लोगों के पास बचा नहीं है, तो हम लोगों को मन से पढ़ाई करनी है। एक डेढ़ महीने का जो ये टाइम बचा हुआ है, क्योंकि जो बिहार की डेट शीट है वो आई गई है, वो एक उनके लोगों के एक फरवरी से एग्जाम है। जो यूपी बोर्ड और राजस्थान और इधर एमपी बोर्ड के जो भी हैं इधर के, वो भी फरवरी के फर्स्ट वीक से, मान लो ये 10 फरवरी के आसपास से स्टार्ट ही हो जाएंगे, उसमें कोई शक नहीं है, क्योंकि अब जो होता है नया सेशन वो जल्दी ही स्टार्ट होता है, तो इस वजह से फरवरी में समझ लो सभी के ही एग्जाम स्टार्ट हो जाएंगे। कुल मिला के जनवरी का ही टाइम है, इधर दिसंबर का जो टाइम अपने पास बचा हुआ है, मतलब दिसंबर और जनवरी दो ही महीना है अपने पास, दो महीने भी वो भी पूरे नहीं है, तो दिसंबर में जो भी सिलेबस आपका रह गया है, किसी भी आप, मैं इस मैथ की ही बात, बात नहीं कर रहा हूं, आप चाहे फिजिक्स पढ़ रहे हो, आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हो, मैथ पढ़ रहे हैं, इंग्लिश हिंदी भी पढ़ते हैं, तो जो भी टॉपिक्स आपके रह गए वो सिलेबस आपका कंप्लीट हो जाना चाहिए इस मंथ तक। सभी लोग अब रिवीजन के मोड में आ जाने चाहिए, क्योंकि वन शॉट मतलब होता है रिवीजन। तो अब तक, अभी तक सभी का एक बार कम से कम डिटेल्ड में पूरा जो चैप्टर्स का है, जो भी चैप्टर का सिलेबस है वो कंप्लीट होना चाहिए। नहीं कंप्लीट है तो उसको जल्द से जल्द इस वीक डेढ़ वीक में कंप्लीट कर डालो पूरा। फिर उसके बाद आप रिवीजन के मोड में रहो एक डेढ़ महीने, केवल प्रॉपर रिवीजन करेंगे। बाकी लाइव क्लासेस आपको मिल ही रही है रेगुलर, एक कल इसकी लाइव क्लास होगी ही आपको, मतलब जो भी लाइव क्लासेस मंडे वेडनेसडे और फ्राइडे को हो रही है, तो लाइव क्लासेस में हम जो पीवाईक्यूज हैं, अलग अलग क्वेश्चन डिफरेंट टाइप के हैं, इन एनसीईआरटी के अलावा जो क्वेश्चन है वो वहां पर प्रैक्टिस करते हैं। हम पूरे वन शॉट में आपको एनसीईआरटी की प्रैक्टिस कराते हैं ताकि आप एनसीईआरटी एक बुक जो प्रॉपर है वो कम से कम करके जाओ। और बोर्ड गवर्नमेंट ने भी दो ही बुक है, वहां पे गवर्नमेंट अपनी साइट पे भी एनसीईआरटी डाल रखी है, मतलब एग्जाम के जो पैटर्न होगा वो एनसीईआरटी पर ही आधारित होगा, उससे बिल्कुल डरने की बात नहीं है। तो एनसीईआरटी तो हम लोग पूरी कंप्लीट ही कर लेंगे, मतलब डिटेल्ड में कंप्लीट कर लेंगे। उसके अलावा जो पीवाईक्यूज है पिछले आठ दस साल के, वो हम लोग बाकायदा कंप्लीट कर रहे हैं, जो भी लाइव क्लासेस हम लोग ले रहे हैं उसमें। तो आप डिटेल में उसकी तैयारी कर रहे हो, बस ऐसे ही विधिवत लगे रहो। इसी प्रकार से अगर हम लोग तैयारी एक डेढ़ महीने लग के कर लिए ना, तो आपको रिजल्ट दिखेगा। वो उसका रिजल्ट आपको जब एग्जाम दोगे तो आप उसको फील कर पाओगे कि नहीं उसमें मैंने मेहनत की थी, तो इस वजह से मैं इस लेवल पे हूँ, जो किसी भी क्वेश्चन में मुझे दिक्कत नहीं आ रही और ना आएगी। बस मन से ऐसे ही पढ़ाई करते रहो, ठीक है। हम लोग स्टार्ट करते हैं अपने आज के टॉपिक को, जहां पर हम अवकल समीकरण की बात करेंगे। हम लोग बेसिक समीकरण के बारे में जानते हैं, जैसे कोई समीकरण होता है, मान लो अगर हम केवल समीकरण की बात करें, नाइन टेंथ से ही हम समीकरण सीखना शुरू कर दिए थे और पहले से ही, तो समीकरण की अगर हम बात करें, जैसे कोई ये समीकरण लिखा, मान लो x square plus two x y बराबर जीरो, कोई एक समीकरण लिखा है, कैसा भी एक्स वाई के रूप में एक समीकरण लिखा है, ये एक नॉर्मल समीकरण है। एक्स, हमारे पास समीकरण में क्या क्या चीजें होती है, समीकरण एक प्रकार का बीजी व्यंजक होता है, अगर आप ध्यान से देखो तो एक बीजी व्यंजक होता है। मतलब क्या है, चर होगा, अचर होगा, और ये किसी जोड़ घटाने गुणा से जुड़े होते हैं आपस में। चर अचर का संयोग से ही क्या बनता है, एक बीजी व्यंजक बनता है। तो एक्स वाई एक प्रकार से चर है और दो ये लिखा जो है ये एक प्रकार से अचर है, कांस्टेंट है। इन्हीं से समीकरण का निर्माण होता है। इक्वल टू के साइन से हम समीकरण को पहचान लेते हैं, जिसमें भी बराबर का चिन्ह लगा है, सीधी भाषा में अगर समझे वो हमारा एक समीकरण होता है, ठीक। जैसे एक ये समीकरण है, मान लो एक ये भी ये समीकरण एक्स स्क्वायर ई की power x log x log x equal to sine x square, ये भी एक समीकरण है। ई की पावर एक्स लिखा है, एक्सपोनेंशियल का फंक्शन है, चरघातांकी एक फलन लिखा हुआ है, लॉगरिथमिक भी है, लॉग एक्स भी लिखा है, लॉग का भी फलन है, साइन एक्स लिखा है, त्रिकोणमिति का भी हमारे पास एक फलन दिया गया, ये भी एक समीकरण। तो अवकल समीकरण क्या होता है? अवकल समीकरण कुछ अलग नहीं है। जब इन्हीं समीकरण में कोई अवकलज का पद आ जाए, अवकलज मतलब कि dy by D x, अवकलज को सबसे पहचानने का आसान तरीका मतलब कि dy by D x. जब भी किसी समीकरण में कोई अवकलज का पद आ जाएगा वो अवकल समीकरण कहलाएगा बेसिक भाषा में। तो जैसे कि मैंने लिख दिया, मान लो dy by D x ठीक, का होल स्क्वायर प्लस ई की power x equal to sine x, ये एक आपका अवकल समीकरण है, कोई दिक्कत नहीं। एक्सपोनेंशियल का भी टर्म लिखा है, साइन एक्स भी लिखा है और dy by D x एक भी आ जाए पूरी समीकरण में कहीं भी एक जगह तुम्हें dy by D x मिल जाएगा, ये अवकल समीकरण कहलाएगा। फॉर एग्जाम्पल मान लो दूसरा मैं लिखता हूं, वो एक कोटि का भी हो सकता है, दो का कोटि अभी बात करेंगे। ये लिखा है मान लो एक्स स्क्वायर प्लस का three x equal to zero, ये भी एक अवकल समीकरण है। आपको दिख रहा है कि अवकल समीकरण यहाँ पर लिखा हुआ है। क्यों अवकल समीकरण है? क्योंकि सर यहाँ पर हमें दिख रहा है कि यहाँ पर एक अवकलज का पद आ गया, जहां पर भी अवकलज आ जाएगा, dy by D x आ जाएगा, वो बेसिक अवकल समीकरण कहलाएगा। ठीक, इसको ज्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए, आसान है, आपको पता है कि ये हमारे पास अवकल समीकरण ही है। जैसे ये लिख दिया एक और d three y by d x three का होल स्क्वायर प्लस का three y equal to zero, ये भी एक अवकल समीकरण दिख रहा है सभी को, क्या अवकल समीकरण है। जब भी बस इतनी बेसिक भाषा समझ लो, जब भी किसी समीकरण में अवकलज के तुम्हें पद दिख जाएंगे, एक हो, दो हो, तीन हो, पांच हो, दस हो, कितने भी हो, बस अवकलज का एक पद दिख जाएगा, वो अवकल समीकरण कहलाएगा। बस सीधी सी बात है। समीकरण अवकल समीकरण में बस यही अंतर है कि वहां पर अवकलज का पद और साथ में जुड़ जाएगा, मतलब चर अचर तो मिलेंगे, जैसे ये वाई चर है, अचर तीन है, ठीक। इसके अलावा अवकलज के भी जब ये पद मिल जाए तुम्हें, चर अचर और एक अवकलज का भी पद मिल जाए, तो वो अवकल समीकरण कहलाएगा। अवकलज का पद जरूरी है, चर अचर में कोई भी एक होगा चल जाएगा, केवल नहीं भी होगा तो भी चल जाएगा, लेकिन अवकलज का पद जरूरी है। ये भी तो एक हमारे पास अवकल समीकरण है, dy by d x equal to हमने जीरो लिख दिया, ये भी एक अवकल समीकरण है, dy by D x तो है इक्वल टू जीरो लिखा है, कोई दिक्कत नहीं। तो जब भी किसी समीकरण में अवकलज का पद तुम्हें मिल जाएगा वो अवकल समीकरण कहलाएगा। सीधी बात ये हो गई अवकल समीकरण, ठीक। अब इसमें हमें सिंपल सी पहली एक्सरसाइज में दो ही चीज पहुंचनी है, जहां से हमें एक नंबर अपना पूरा पक्का करना है, वो है अवकल समीकरण की कोटि और दूसरी चीज है घात। मतलब एक बार ऑर्डर सीखेंगे, एक बार इसकी घात निकालना सीखेंगे। एक क्वेश्चन कंफर्म है, पांच छह सेट बनते हैं, सभी सेट में तुम्हें एक क्वेश्चन पक्का ही मिलेगा, कंफर्म रहता है, मतलब 90% से ऊपर ही चांस रहते हैं कि जिसमें भी वन मार्क्स के क्वेश्चन बनते हैं, नहीं तो ऑब्जेक्टिव में नहीं होगा तो वन मार्क्स के जो उसके खंड का में खा में जो आते हैं वो क्वेश्चन उसमें मिल जाएगा। एक नंबर के क्वेश्चन यहीं से आना है, वो पक्का है, वो मिलेगा ही, उसमें कोई शक नहीं, तो उसको आज पक्का कर लेते हैं, उसमें कोई नहीं। देखते हैं, समझते हैं क्या होती है अवकल समीकरण की कोटि। कोटि की अगर हम बात करें, ऑर्डर की बात करें, कोटि को एकदम आसान भाषा में समझते हैं, परिभाषा पर ना जाते हुए, क्योंकि डिटेल में ज्यादा परिभाषा पे जाने की जरूरत है नहीं। परिभाषा पे ना जाओ तो कोटि ऑर्डर है क्या? अधिकतम अवकलज जो होता है, अधिकतम अवकलज, अधिकतम अवकलज जो होता है वही उस अवकल समीकरण की कोटि होती है। किसी अवकल समीकरण में जो अधिकतम अवकलज होगा, अधिकतम अवकलज का मतलब क्या है? जैसे कि फॉर एग्जांपल मैंने यहां पर एक अवकल समीकरण लिखा dy by dx ठीक, प्लस का two x d two y by d x two equal to zero. मैंने एक ये अवकल समीकरण लिखा सिंपल सा, ठीक। अब इसमें दो अवकलज के पद आपको दिख रहे हैं, एक सर ये dy by D x है, एक d two y by d x two है। तो जिस भी अवकल समीकरण में जो अधिकतम अवकलज है, अधिकतम अवकलज कौन सा है, ये तो प्रथम कोटि का, इसमें अगर अवकलन करना होगा तो एक बार अवकलन हो रहा है, यहां पर अवकलन कितने बार हो रहा है, द्वितीय कोटि का दो बार अवकलन हो रहा है। तो जितना भी सबसे अधिकतम तुम्हें अवकलज मिल जाएगा, तो यहां पर हमें दिख रहा है कि सर अधिकतम अवकलज जो है वो d two y by d x two, मतलब दो कोटि का है। तो यहां पर कोटि जो हो जाएगी वो कितनी हो जाएगी, सीधा दो हो जाएगी, सीधी सी बात है, कोटि कितनी हो जाएगी, दो। जब भी किसी अवकलज में जितनी भी सबसे अधिक अवकलज लिखा होगा, सबसे अधिक अवकलज का पद जो लिखा होगा वही उसकी कोटि होगी। किसी भी अवकल समीकरण में जितना भी सबसे अधिकतम कोटि का, मतलब सबसे अधिकतम का अवकलज होगा, मतलब जो जितने बार किया, जितना अधिक बार वो अवकलज किया जा रहा होगा, एक बार, दो बार, दस बार, पांच बार, वही उसकी कोटि होगी। बस सिंपल सी बात यह है। फॉर एग्जाम्पल जैसे पहला एग्जाम्पल हमने ये डिस्कस किया, दूसरा मान लो मैंने लिखा d three y by d x three की घात दो plus d four by d x, d four y by d x four plus का d y by d x की घात पाँच प्लस का three x square equal to zero. थोड़ा सा अच्छा क्वेश्चन। अब यहां पर देखो दूसरे वाले क्वेश्चन में मैंने तीन लिख दिए, तीन पद ऐसे लिखे जो dy by D x के पद है, पहला, दूसरा, तीसरा, तीन अवकल समीकरण अवकलन के पद है हमारे पास, अवकलज के पद है। अब इसमें हमारे पास कोटि क्या होगी, अगर इसमें हमें सर कोटि बतानी है तो सिंपल सी बात यह है, कोटि वो होती है जो सबसे अधिकतम बार अवकलज होता है। ये इस पे पावर पे नहीं जाना है अभी, कुछ नहीं, हमें सिंपल इसको देखना है कि कितनी कोटि का है। ये तीन कोटि का है, ये चार कोटि का है, ये प्रथम कोटि का है, पहली कोटि, इसमें dy by D, तो इसकी कोटि क्या हो गई सर, चार बार यहां हो रहा है, तो सिंपल इसकी कोटि जो होगी वो कितनी हो जाएगी, चार। जो जितना अधिकतम अवकलज लिखा होगा वही उसकी कोटि होगी, बस इसमें कोई डरने की बात नहीं है, कोई ऐसी रॉकेट साइंस नहीं, आराम से सारे लोग बता सकते हो, ठीक। फॉर एग्जाम्पल जैसे इस पीछे जो हमने एग्जाम्पल लिखे, इसकी अगर तुम्हें कोटि बतानी पहले वाली की, इसकी कोटि कितनी है, इसकी कोटि बताओ। इसकी कोटि अगर लिखोगे तो पता है कि एक ही पद है और इसकी जो हमारे पास वो है अधिकतम अवकलज है वो एक है, एक प्रथम कोटि का अवकलज है, तो सिंपल इसकी कोटि सर एक है, आपको दिख रहा है। इसमें कितनी है सर, इसमें भी एक ही अवकलज का पद है और दिख रहा है कि दो कोटि का अवकलज है, क्योंकि यहां पर दो बार इसका अवकलन किया जा रहा है तो इसकी कोटि दो है। इधर बताओ सर, इधर अगर हमने देखा यहां पर सर दो बार हो रहा है, यहां पर लेकिन तीन बार हो रहा है, तो यहां पर सर जो कोटि है वो कितनी है सर, कोटि तीन है। तो कोटि ही हमें वो देखनी है जो हमारे पास अधिकतम अवकलज है, बस अधिकतम अवकलज याद रखो, ज्यादा बिल्कुल उसमें लैंग्वेज में ना जाओ कि इस पद में इस पे, ऐसा कुछ नहीं, सिंपल आप देखो पूरी इक्वेशन के जहां तुम्हें अधिकतम अवकलज दिख रहा है, ये तीन सर तीन बार हो रहा है, यहाँ दो बार हो रहा है, कहीं चार बार हो रहा होगा तो चार कोटि हो जाएगी, सीधी बात। ये हमारे पास इसकी कोटि कितनी है, कोटि वन है।
आपको पता है प्रथम कोटि का है, कोटि किसकी है, वन है। तो बस यही हमारे पास क्या होती है, अवकलन की कोटि। ये सिंपल हमारे पास अवकलन की कोटि होती है, आराम से सारे लोग बता सकते हो। एक एग्जांपल और मैं लिखता हूं, लास्ट एग्जांपल, उसके बाद अवकलन की घात पे चलेंगे सीधा। D y by d x whole square e की power x d two y by d x two equal to log x. ठीक, अब इसकी हमें कोटि बतानी, क्या होगी कोटि, आसान है, आराम से बता सकते हो। सर कोटि वो होगी जो अधिकतम अवकलज होगा। अधिकतम अवकलज किसका हो रहा है सर, अधिकतम अवकलज देखो तो यहां पर हो रहा है, ये d two y by d x two, e की पावर एक्स एकदम अलग लिखा भी है, तो कोटि हमारे पास यहां पर कितना हो गया, कोटि यहां पर दो हो गई, सीधी सी बात। अधिकतम अवकलज मतलब की कोटि, अधिकतम अवकलज मतलब की कोटि, अधिकतम अवकलज मतलब की कोटि, जो जितने बार अधिक बार अवकलज हो रहा होगा वो उसकी कोटि हो जाएगी। चलते हैं घात की तरफ, घात में बात कर लेते हैं। कोटि के बाद जब घात पे बात आती है डिग्री पर, आपको जब भी घात भी निकालनी है तो पहले हमें कोटि तो पता ही होनी चाहिए। कोटि की जो हमारे पास जो अधिकतम अवकलज की कोटि, अधिकतम अवकलज होता है उसी की घात को ही हम क्या कहते हैं, अवकलज की घात कहते हैं। जो अधिकतम हमारे पास, जैसे अधिकतम अवकलज की यहां पर अगर हम देखें तो अधिकतम अवकलज यहां पर कितना था, चार, इसकी जो घात होगी, इसकी घात कितनी है, एक। तो इस अधिकतम अवकलज की जो घात होती है वही उस अवकल समीकरण की घात होती है। सीधी सी बात। यहां पर क्या लिखोगे घात में, सर मैं लिखता हूं पहले, घात में आप क्या लिखोगे, घात में आप लिखोगे अधिकतम अवकलज की घात, सीधे यही लिखो, अधिकतम अवकलज की घात। ये हमारे पास होती है अवकलन की कोटि, अवकल समीकरण की कोटि। जब भी अधिकतम अवकलज की आप घात निकालते हो वही उसकी क्या होती है, अधिकतम अवकलज की जो हमारे पास घात होती है वही अवकल समीकरण की घात होती है। जैसे फॉर एग्जांपल मैंने एक एग्जांपल लिखा, मान लो मैं लिखता हूं d two y by d x two plus का three y equal to zero. अब इसकी तुम्हें घात बतानी है। इसकी पहले घात बताने से पहले देखो दारोमदार सारा कोटि का है, कोटि निकाल ली, कोटि ही मेन है, कोटि की ही जो घात लगी होगी वही हमारे पास क्या होगी, वही उसकी घात होगी। हम सिर्फ पहले कोटि पर ही फोकस करते हैं, उसके बाद ही हम उसकी घात पर जाते हैं। तो इसकी कोटि क्या है सर, एक ही दिख रहा है, ये दो कोटि का हमारे पास अवकलज दिख रहा है, दो कोटि का अवकलज है और इसकी घात कितनी है, एक। मतलब इसकी सर कोटि जो है हमारे पास वो कितनी है, कोटि तो सर दो है, लेकिन घात क्या है सर, घात इसकी एक है, ये हमें दिख रहा है, क्योंकि अधिकतम अवकलज की जो घात होती है वही अवकल समीकरण की घात होती है, तो घात यहां पर एक है। दूसरा क्वेश्चन यहां पर आओ, d two y by d x two का whole square d three y by d x three प्लस का two y equal to nine. जैसे ये समीकरण लिखा है, अवकल समीकरण है, अवकलज के पद दिख रहे हैं, इसकी घात क्या होगी? तो सबसे पहले घात देखने से पहले तुम कोटि तो देखो ही, कोटि के बगैर तुम घात में नहीं पहुंच पाओगे। सर इसमें कोटि जो हमें दिख रही है अधिकतम कोटि, यहाँ पे D2 है, यहाँ पे D3 है, मतलब अधिकतम कोटि है। और अधिकतम कोटि की जो घात होती है, ये ना देख लेना कि सर यहाँ पर घात दो लगी है तो घात अधिकतम घात दो है, अधिकतम कोटि की जो घात होगी तो यहाँ पर जो घात है वो हमारे पास कितनी है, एक है। अतः यहाँ पर अधिकतम कोटि की जो घात है वो हमारे पास एक है। जो अधिकतम कोटि का अवकलज होगा उसकी जो घात होगी वही हमारे पास क्या होगी, अवकल समीकरण की घात होगी। तो यहां पर घात क्या होगी, वन। सबसे इंपॉर्टेंट बात, जैसे अब पीछे वाले क्वेश्चंस में और देख लेते हैं ना, इसमें और देख लेते हैं, थोड़ा सा और लिख आइडिया मिल जाएगा। अब इसमें घात कितनी है, अगर तुम इसमें घात लिखना चाहो, मैं इसमें घात लिखना चाह रहा हूं, जैसे इसमें घात लिखना चाहो पहले वाले में, तो आपको पता है कि अधिकतम कोटि यहां पर कितनी है, दो, और इसकी घात यहां पर कितनी लगी है, एक, मतलब कि यहां पर घात कितनी है, एक। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। इस पे आओ, इसमें तुम्हें अधिकतम कोटि का अवकलज कौन मिला था, ये चार। तुम्हें अब तुम्हें पता ही कि कोटि तुम निकाल चुके बाद उसी की घात देख लो, कोटि कौन वाला था, ये चार वाला, इसकी घात क्या है, एक, मतलब यहां पर ये घात है, ये अवकल समीकरण की घात है। ना दो पे जाओगे, ना पांच पे जाओगे, ना कहीं और जाओगे, सिर्फ अधिकतम कोटि की घात पर जाओगे कि उसकी कोटि है, उसकी जो घात है वही हमारे पास अवकल समीकरण की घात है। इसमें आओ, इसमें देखो घात दो है यहाँ पर, यहाँ पे कोटि कितनी थी, दो, और यहां पर आपको दिख रही है कि घात एक है, जो अधिकतम कोटि उसकी घात, तो घात यहां पर क्या है, एक। अब एक जगह समस्या क्रिएट होती है सिर्फ घात में, कोटि तो सभी अवकल समीकरण की निकाली जा सकती है, घात सभी अवकल समीकरण की नहीं निकाली जा सकती है। एक चीज यहां पर होती है, ये चीज हम पहले यहां पर लिख देते हैं, जो हमारे पास अवकलज होगा वो हमेशा बहुपद रूप में होना चाहिए। क्या होना चाहिए, अवकलज लिख देते हैं यहां पर, नोट डाल के लिख लेना, अवकलज बहुपद रूप में होना चाहिए, सिर्फ घात के लिए है। अभी समझ में आ जाएगा क्या मतलब है इसका, बहुपद रूप में होना चाहिए। इसका मतलब क्या है कि अवकलज बहुपद रूप में होना चाहिए, अभी क्लियर हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल मैंने एक एग्जाम्पल लिखा, मैंने यहां पर लिखा d two y by d x two plus sine d y by d x equal to e की पावर एक्स, ठीक, या ई की पावर एक्स ना लिख के कुछ भी लिख दो आप, कोई दिक्कत नहीं है वैसे, टू एक्स लिख दिया मान लो। अब इस अवकल समीकरण में तुम्हें कोटि और घात बतानी है। सर हम पहले कोटि लिखते हैं मान लो, तो कोटि आपको बिना सोचे समझे समझ में आ जाएगी। सर कोटि क्या है कि सर अधिकतम यहाँ पर तो कोटि जो है वो प्रथम कोटि का अवकलन हो रहा है, यहाँ पे द्वितीय कोटि का अवकलन हो रहा है, तो कोटि तो सर यहाँ पर दो है, क्योंकि हमारे पास अधिकतम कोटि, जो अधिकतम अवकलज है वो द्वितीय कोटि का है, इसलिए हमने दो कोटि लिख दी। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। क्या इसकी घात सर एक होगी? क्योंकि अधिकतम कोटि की जो घात होती है वही हमारे पास अवकल समीकरण की घात होती है। क्या इसकी घात एक होगी? नहीं, यहां पर घात एक नहीं होगी। क्यों घात एक नहीं होगी? हमने यहां लिखा जो अवकलज होता है वो बहुपद रूप में होना चाहिए, ये बहुपद रूप में नहीं। बहुपद रूप का मतलब क्या है कि कभी साइन कॉस ये जो लिखे हैं इनके अंदर जो हमारे पास फलन में कभी भी क्या होना चाहिए, अवकलज नहीं आना चाहिए। अवकलज बहुपद के रूप में होना चाहिए, अवकल समीकरण नहीं, अवकलज बहुपद के रूप में होना चाहिए। मतलब जो ये dy by D x है ये कभी साइन के अंदर नहीं आ सकता, वो कभी कॉस के अंदर मतलब ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन के अंदर नहीं आ सकता, या e की पावर x है जैसे चरघातांकी फलन है उनके ऊपर नहीं आ सकता। ऐसा नहीं लिख सकते कि e की power dy by D x, तो भी घात क्या हो जाएगी, यहां पर घात जो है वो हमारे पास क्या है, घात सर अपरिभाषित है। यहां पे लिखते हैं घात अपरिभाषित है। क्यों? क्योंकि सर अवकलज जो होता है वो हमेशा कैसा होना चाहिए, बहुपद के रूप में। बहुपद मतलब है कि साइन फलन के अंदर नहीं होना चाहिए, कॉस के अंदर मतलब ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के अंदर नहीं होना चाहिए, लॉग के अंदर नहीं होना चाहिए कि लॉग के अंदर dy by D x लिखा है या ई की घात में लिखा हुआ है। तो इन प्रकार के क्वेश्चंस में हम क्या करते हैं, हम सर घात अपरिभाषित लिखते हैं। कोटि तो निकाल सकते हैं, कोटि की कोई दिक्कत नहीं, लेकिन घात क्या हो जाएगी, अपरिभाषित। जैसे फॉर एग्जाम्पल एक क्वेश्चन और लिखते हैं, मानो मैंने लिखा dy by D x plus e की power d two y by, यहां से <laughs> dy by D x ही लिख देते हैं, d y by d x plus x square equal to log x. तो यहां पर अगर देखें तो सर यहां पर घात क्या होगी, सर यहां पर जो घात कोटि क्या होगी, पहले तो कोटि लिखो, कोटि क्या होगी सर, यहां पर जो कोटि होगी वो हमें पता है कि सर एक ही कोटि का है अवकलन, यहां पर भी एक ही कोटि का दिख रहा है तो कोटि एक हो जाएगी। घात क्या हो जाएगी, घात सर अधिकतम कोटि का जो अवकलज होता है, यहाँ पर कोटि तो एक है लेकिन e की पावर में dy by D x आ गया, मतलब जो अवकलज है वो बहुपद के रूप में नहीं है। जब भी अवकलज बहुपद के रूप में नहीं होगा उसकी घात हमारे पास अपरिभाषित हो जाएगी, घात हम नहीं निकाल सकते, घात क्या हो जाएगी, अपरिभाषित हो जाएगी। बात सबको समझ में आई? ये बेसिक क्वेश्चन जो हमारे पास अवकलन के बनेंगे वो इन्हीं पर तुम्हें मिलेंगे और एक्सरसाइज में इसी पर सारे क्वेश्चन तुम आराम से सारे सॉल्व कर सकते हो। अगर इस प्रकार के कोई क्वेश्चन दिया जाता है कि जब भी हमारे पास कोटि है वो आराम से निकाल लो कि कौन सा अधिकतम अवकलज है, और अधिकतम अवकलज की जो घात होती है वही कोटि हो जाती है नॉर्मल क्वेश्चन में। लेकिन बस थोड़ा ख्याल रखना कि साइन किसी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन के अंदर तो नहीं dy by D x लिखा है, ई की पावर एक्स में तो नहीं लिखा है, या लॉग फंक्शन के अंदर तो नहीं लिखा, तो वहां पर घात क्या होगी, अपरिभाषित हो जाएगी। ठीक है, जैसे मैं कुछ एग्जाम्पल लिखता हूं, कुछ अच्छे एग्जाम्पल और करते हैं। अब ये थोड़े अच्छे लेवल के एग्जाम्पल करते हैं। जैसे मैंने लिखा d two y by d x two plus sine d d y by d x plus e की power x equal to zero. मैं पहला लिख रहा हूं, इसमें कोटि और घात लिखनी है आप लोगों को, आप लिखना शुरू करो तब तक कमेंट में ही, कोई दिक्कत नहीं है। D two y by d x two plus, यहां पर लिखा मैंने Sine x d y by d x plus e की power x equal to zero. तीसरा मैंने लिखा log d y by d x plus d three y by d x three plus e की power x equal to zero. तीनों में घात और कोटि बताओ, इसमें घात, कोटि और घात लिखो, पहले कोटि बताओ फिर घात, कोटि then घात। क्या होगी पहले वाले की कोटि क्या होगी? पहले वाले की अगर हम कोटि की बात करें तो सर पहले वाले की जो कोटि होगी वो हमें पता है कि अधिकतम अवकलज होना चाहिए, ठीक। तो अधिकतम अवकलज कितना है सर? अधिकतम अवकलज दो है, दिख रहा है, तो इसकी कोटि तो सर दो हो गई। क्या इसकी घात परिभाषित है? नहीं परिभाषित है, क्योंकि साइन के अंदर dy by D x आ गया, किसी फंक्शन के अंदर dy by D x आ गया। अवकलज जब भी होना चाहिए वो बहुपद रूप में होना चाहिए, मतलब बिल्कुल फ्री होना चाहिए, ऐसा नहीं किसी के अंदर घुसा है। अब यहाँ पे dy by D x एकदम घुसा, तो इस वजह से इसकी घात क्या हो जाएगी? अपरिभाषित, कोई दिक्कत नहीं। इसकी, इसमें कोटि तो सर फिर से दो है, वही हमें दिख रहा है अधिकतम कोटि का कोटि दो है। इसकी घात अपरिभाषित है कि नहीं है? नहीं है, क्योंकि इसमें साइन एक्स जो होता था वो पूरा अलग है, साइन एक्स पूरा अलग फलन है और dy by D x बिल्कुल अलग लिखा है, मतलब साइन के अंदर dy by D x नहीं लिखा, साइन फंक्शन अलग है, इसके गुणे में ये dy by D x लिखा, ये संयुक्त रूप में था, तो यहाँ पर घात भी परिभाषित है। घात परिभाषित है तो अधिकतम कोटि की जो घात होगी वही घात हो जाएगी, तो अधिकतम कोटि की घात एक है तो घात इसकी एक हो जाएगी। इसमें आओ, इसमें फिर से नहीं, कोटि तो परिभाषित है, कोटि में दिख रहा है कि सबसे अधिकतम कोटि कितनी है? तीन। कोटि हर केस में परिभाषित होती है, कोटि तो तीन है, हाईएस्ट ऑर्डर का हमारे पास दिख रहा है डिफरेंशियल तीन ऑर्डर का है। लेकिन इसकी डिग्री की बात करें, अगर घात की बात करें तो नहीं परिभाषित है, क्योंकि लॉग फंक्शन के अंदर dy by D x आ गया, मतलब कि घात जो घात है वो परिभाषित नहीं। ये बात हो गई, यहां से हमारा एक नंबर पक्का होता है बिल्कुल विदाउट शक के। इतने क्वेश्चंस के बाद अब हम एक्सरसाइज के भी क्वेश्चन लगा लेंगे कि एक्सरसाइज में जो क्वेश्चन दिएगा तुरंत आंसर करोगे एक्सरसाइज में। उससे पहले दो अच्छे लेवल के क्वेश्चन कर लेते हैं। मान लो एग्जामिनर गलत फंस गया, पेपर सेट करने वाला गलत फंस गया कि सर पेपर बहुत टफ बनाया था, तो जब पेपर टफ बनाने की कोशिश करेगा तो इस प्रकार के क्वेश्चन देगा। किस प्रकार के, मैं लिखता हूं, इसी घात कोटि पर कोशिश करेगा ऐसे क्वेश्चन देने की। उसने लगाया वर्गमूल dy by D x का होल स्क्वायर प्लस का y equal to x square, ठीक। क्या करेगा, एक ऐसा क्वेश्चन हो सकता है। दूसरा मान लो मैं लिखता हूं d three y by d x three plus d three y by d x three की घात माइनस वन और कोई दिक्कत नहीं, प्लस का टू वाई लिख दिया। जब कुछ अच्छा क्वेश्चन बनाने की कोशिश करेगा तो इस प्रकार के क्वेश्चन रखेगा। मान लो गलत एग्जामिनर अपने बैच में आ गया तो क्या कर सकते हैं, कर सकता है। तो इस टाइप का क्वेश्चन और देख लेते हैं, दो क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे, इसी से क्लियर हो जाएगा, बस यही, इससे ज्यादा नहीं घुमाएगा बोर्ड लेवल पे अपने। जैसे वर्गमूल में लिखा है, मतलब कि करणी है, मतलब वर्गमूल है, या जो हमारे पास है भिन्न के रूप में, घात माइनस एक है, इसको नीचे लाएंगे तो ये भिन्न के रूप में आ जाएगा। जब करणी आ जाए या भिन्न आ जाए तो सबसे पहले तुम्हें उसे सॉल्व करना है। डायरेक्ट घात और कोटि नहीं लिख देनी कि ऐसे देख के बता दिया कि सर इसकी कोटि एक है और उसकी घात दो है तो सीधे आंसर एक और दो हो गया, नहीं, आप पहले इसे सॉल्व करोगे, हो सकता है वही आए लेकिन सॉल्व करोगे। जब सॉल्व करने के बाद जो आंसर होगा वही, जब करणी और घात तुम हटा लोगे, भिन्न को इसको एकदम बिल्कुल सिंपल फॉर्म में ले आओगे सॉल्व करके, तभी आप इसकी कोटि और घात लिखोगे। इस क्वेश्चन में क्या करोगे, जैसे वर्गमूल लगा है तो हमें दोनों पक्षों का वर्ग कर देते हैं, या आप वर्गमूल को उस साइड भेज दो, तो आप आराम से क्या करोगे, दोनों पक्षों का वर्ग करते हो तो ये हो जाएगा y इक्वल टू आ जाएगा x की पावर फोर हो जाएगा, जैसे ही दोनों पक्षों का वर्ग करोगे, ठीक। अब यहाँ पे आप लिखोगे कि इसकी जो हमारे पास कोटि है, कोटि में परिवर्तन नहीं आया, देखो कोटि वही है, कोटि हमारे पास क्या है, कोटि हमारे पास सर ए, ए, एक है और घात जो इसकी है वो हमारे पास दो है, ठीक। परिवर्तन नहीं आया, किसी केस में हो सकता है परिवर्तन आ जाए, कभी ऐसा हो जाए कि इधर भी मान लो d y by d x कुछ लिख दे d two y by d x two, ठीक। तो इस वजह से आप याद रखोगे कि कौन सी कोटि है और कौन सी घात होने वाली। मान लो यहाँ पर अगर यहाँ से हम d two y by d x two लिख दे, मान लो इस क्वेश्चन को मैं थोड़ा सा फ्रेम करता हूँ, मान लो यहाँ पर तो नहीं बदला, जैसे थोड़ा सा बदलने की कोशिश करता हूँ, ठीक। यहां से उसने लिख दिया d two y by d x two, ठीक, प्लस का वाई है, पूरा वाइट से लिखो, वाइट से लिख देते हैं, ठीक, प्लस का वाई, और यहां पर उसने लिखा d y by d x, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, ऐसा लिखा उसने कि यहाँ पर ये कोटि है और ये घात है, यहाँ पे मैं इसकी घात मान लो तीन लगा देता हूँ, ठीक, कोई दिक्कत, ये लिख दिया उसने, ठीक, ये हमारे पास इक्वेशन है। अब फिर से वही काम करना पड़ेगा, वर्ग तो करना ही पड़ेगा। तो आप ऐसे अगर देखते तो आपको भी यही दिख रहा था कि यहां से हो गया डी टू वाई, आप वर्ग करोगे d two y by d x two plus y, इसका भी वर्ग कर दोगे तो तीन दूना हो जाएगा छह, तो पावर कितनी हो जाएगी, छह हो जाएगी, ठीक। लेकिन कोटि और घात हमारे पास वही रहेगी, कोटि हमारे पास कितनी है सर, कोटि दो है और घात हमारे पास कितनी है, एक। तो इसी में हमें घुमाने की कोशिश करेगा, वर्गमूल लगा हो सकता है अगर वो भिन्न के रूप में, दूसरा केस और समझ लेते हैं, अगर वो भिन्न के रूप में है, मान लो ये तो कोट हमारे पास नॉर्मल हो गया, तो इसको नीचे लाना पड़ेगा, तो आप पहले इसको नीचे लाओगे, plus one upon d three y upon d x three, ठीक, इक्वल टू टू वाई। इसका एलसीएम ले लो, नीचे वन है, इसका इधर एलसीएम ले लिया तो ये आ गया d three y upon d x three का, इसका इसमें गुणा होगा होल स्क्वायर प्लस का वन और अपॉन में आ जाएगा d three y upon d x three equal to आ गया टू वाई। इसको उस साइड भेज दो तो यहाँ से बन जाएगा d three y upon d x three की घात दो प्लस का वन, इधर चला गया टू वाई और ये हो गया d three y upon d x three, ठीक, ये हमारे पास आ गया। अब यहाँ पर तुम्हें देखो तो कोटि कितनी है, कोटि दोनों जगह तीन है, यहाँ पर भी तीन है, यहाँ पर भी तीन है, तो कोटि तो सर तीन है, कोटि तो तीन है, घात इसकी परिभाषित भी है, कोई दिक्कत नहीं। अब इस कोटि दोनों बराबर है तो आप अधिकतम वाली लोगे तो घात इसकी क्या होगी, दो, घात एक ना ले लेना क्योंकि दोनों जब इक्वल है तो अधिकतम वाली घात लो, तो घात हमारे पास कितनी है, दो। तो इस टाइप का भी क्वेश्चन अगर बना दे तो कंफ्यूज ना होना, अगर वर्गमूल के अंदर लिखा है या वो भिन्न के रूप में लिखा है तो भी आप कोटि और घात इसी प्रकार से निकालोगे, बिल्कुल उसमें डरने की बात नहीं है। आप पहले उसको थोड़ा सॉल्व करोगे, कभी-कभी किसी केस में बदल सकती है, इस वजह से इसमें बदल गई तो बदल सकती है, ठीक, तो इस वजह से सॉल्व करना, रूट हटाने की कोशिश करना, उसके बाद ही आंसर लिखना, ठीक है। अब चलते हैं एक्सरसाइज की ओर, काफी टाइम दे दिया इसको कोटि और घात को, इसमें आराम से फिनिश हो गया, एक नंबर पक्का है तुम्हारा यार। अब आंसर करो डायरेक्ट, एक्सरसाइज के क्वेश्चन कर लेते हैं। ये अच्छा वाई ट्रिपल डैश, ये तो जानते हो ना, इसको मैंने बोला नहीं। जैसे वाई डैश का मतलब क्या है, एक बार अवकलन d y by d x, y double dash का मतलब क्या है, दो बार अवकलन d two y by d x two, y triple dash मतलब तीन बार अवकलन, तृतीय कोटि का अवकलन होगा। डैश को मतलब समझते हैं ना, ये तो यूज किया है खूब यार, उसमें भी था, एक्सरसाइज में भी क्वेश्चन थे। जैसे ये क्वेश्चन है, अब इसमें अगर तुम्हें कोटि लिखनी है तो कोटि क्या है सर, इसकी कोटि जो हमारे पास दिख रही चार है कोटि, कोई दिक्कत नहीं। क्या इसकी घात हमारे पास एक है, क्या इसकी घात एक है? नहीं है ना यार, ये साइन के अंदर लिखा है क्या, d three y upon d x three, sine के अंदर ये लिखा है, ये छुपा रखा है, घात अपरिभाषित है, ठीक है, छुपा बैठा है वो देख लेना ध्यान से। इसमें क्या है, इसमें सर कोटि अगर देखें तो सर कोटि एक है, d y by d x होगा, इसका मतलब कोटि एक है और इसकी घात भी एक हो जाएगी, दोनों एक है, ठीक, कोई समस्या तो नहीं। आगे चलो, इसमें देखो, इसमें सर कोटि कौन सी है ये, क्योंकि यहाँ पे सेकेंड ऑर्डर का दिया गया है, तो मतलब कि कोटि हमारे पास कौन सी होगी सर, कोटि तो ये होगी, क्योंकि सबसे अधिकतम अवकलज कौन सा है, ये एक बार हो रहा है, ये दो बार हो रहा है, तो ये कोटि है, और जो कोटि है उसी का बोलबाला है, बाकी किसी का बोलबाला नहीं, कोटि है उसी की घात मानी जाएगी, वही हेड है, बाकी कोई हेड नहीं है, तो इसी की घात एक है, ठीक है, तो इसकी घात कितनी हो जाएगी, एक। आगे चलो, ये क्वेश्चन ऑप्शन टाइप में है, देखो क्या कह रहा है, अवकल समीकरण की आपको क्या बतानी है, घात। यार घात परिभाषित ही नहीं है, देखो साइन के अंदर dy by D x आ गया, अब तो पहचानने का हम लोग बेस्ट हो गए, तो डी घात इसकी परिभाषित नहीं, अगर कोटि पूछता तो हम बता देते कि कोटि सर इसकी दो है, लेकिन घात तो यहाँ परिभाषित ही नहीं है सर, ठीक है। आगे आओ, बारहवां आओ, कह रहा है इस अवकल समीकरण की कोटि है, कोटि देखो परिभाषित है सब, कोटि वैसे भी परिभाषित होती है, दो है तो कोटि दो है, कोई दिक्कत नहीं। कोटि कितनी है? दो। सेकंड ऑर्डर का दिख रहा है सबसे बड़ा differential equation, आराम से कोटि तुम दो मार के आगे बढ़ जाओगे। क्लियर? घात और कोटि, पहली एक्सरसाइज फिनिश, काफी टाइम दे दिया, एक्सरसाइज अपनी पहली फिनिश हो गई। दूसरी भी छोटी एक्सरसाइज है, आसान है, वो भी हम लोग आराम से कर लेंगे, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं। चलते हैं बिना किसी देरी के अवकल समीकरण के व्यापक और विशिष्ट हल पर। व्यापक और विशिष्ट हल का मतलब क्या है? General and particular solution of a differential equation. General मतलब कि व्यापक और पर्टिकुलर मतलब होता है विशिष्ट। जनरल मतलब ये हो गया कि मतलब सभी को संतुष्ट करने वाला। जैसे व्यापक रूप हम नहीं लिखते थे, याद है ना, व्यापक रूप लिखते थे जब भी किसी समीकरण का भी व्यापक रूप लिखते थे, जैसे कि मतलब साइन एक्स जब हम लोग पढ़ते थे तो व्यापक हल उसका निकालते थे, व्यापक हल निकालते थे ना, जनरल सोल्यूशन निकालते जो सभी को सेटिस्फाइड करता था कि हमें पता है कि सर एवरी मतलब जीरो डिग्री पर हमारे, जैसे कि ये बेसिक भाषा में बात करते हैं, कोई इतना टफ जाना। देखो जैसे कि फॉर एग्जाम्पल मान लो हमने एक समीकरण लिखा, मान लो हमने लिखा y बराबर a cos x plus c, ये मैंने एक क्वेश्चन लिखा, y बराबर a cos x plus c, मैंने एक समीकरण लिया सिंपल सा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। तो एक बेसिक भाषा में दोनों में अंतर समझो तो व्यापक हल वो हल होता है जिसमें ये अचर मौजूद होते हैं, मतलब अचर राशियां होती हैं वहां पर, और विशिष्ट हल में क्या होता है, वहां से हम कांस्टेंट वाला टर्म हटा लेते हैं, मतलब किसी पर्टिकुलर मान पर। जैसे एक हमने लिखते थे कि एफ एक्स बराबर कोई फलन है, मान लो ये एक्स स्क्वायर प्लस टू है, ठीक, या एक्स स्क्वायर प्लस ए है, ठीक, ऐसा कुछ है, और फिर हम इस फलन में कोई x की जगह वैल्यू रख दें कि x बराबर टू पर फलन का मान क्या है, तो उसका एक प्रकार से इस वाले समीकरण का एक विशिष्ट हल निकाल लिया कि x बराबर एक पर्टिकुलर वैल्यू पर इस फलन का मान क्या है। तो एक प्रॉपर एक वैल्यू पर जब हम फलन का मान निकाल लेते तो उसका विशिष्ट हल होता है कि इस पॉइंट पर ही हमें फलन का मान चाहिए, इस x बराबर 10 पर ही मान का चाहिए, y बराबर 2 पर ही हमें इस फलन का मान चाहिए, तो उसको विशिष्ट हल कहते हैं बेसिक भाषा में ये मतलब है। जैसे इसका अब हमें हमें दिख रहा है कि यहाँ पर a और c दो हमारे पास अचर है, स्वच्छ अचर है, आर्बिट्रेरी कांस्टेंट है a और c। तो a और c का हम क्या दिख रहा है दो है, तो इसका हम क्या करेंगे, दो बार डिफ्रेंशिएट करेंगे। मान लो मैंने लिखा dy by D x, मैंने इसको एक बार डिफ्रेंशिएट किया तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा a cos x की जगह हो जाएगा cos का हो जाता है sin x plus c, ठीक, x plus सी का दोबारा करेंगे तो वही वन हो जाएगा, ठीक। इसका फिर से दोबारा तुमने डिफ्रेंशिएशन किया तो d two y by d x two यहाँ से कितना आ जाएगा, ये हो जाएगा माइनस का a, sign का हो जाएगा cos, यहाँ से आ गया x plus सी, और x plus सी का फिर से करेंगे तो वो वन हो जाएगा, ठीक है। अब जैसे a cos x plus c की जगह आप y लिख सकते हो, तो यहाँ पर आ जाएगा d two y upon d x two equal to minus का y, माइनस वाई को इस साइड ले आए तो d two y upon D x two plus का y equal to zero. मतलब एक हमने समीकरण से, इस समीकरण से इसका अवकल समीकरण रूप में बदल लिया, इस समीकरण को हमने अवकल समीकरण के रूप में बदल लिया। मतलब अगर आप देखना चाहो, अगर समझना चाहो, जैसे ये क्वेश्चन हमारे पास है कि कह रहा है कि सत्यापित कीजिए कि ये फलन जो है y बराबर e की पावर माइनस थ्री एक्स इस अवकल समीकरण का एक हल है। ऐसे ही जो ये अवकल समीकरण आया है, इस अवकल समीकरण का ये जो है ये एक हल है। क्या है? एक हल है। अवकल समीकरण का ये y बराबर a cos x plus c क्या है? एक हल है, क्योंकि इसी को हमने इस रूप में कन्वर्ट किया। कभी आप इसको इसमें कन्वर्ट करोगे, इस एक्सरसाइज में हमें यही करना है। आगे आप जब चलेंगे तो हमें अवकल समीकरण का जब हल निकालना है तो वहां पर हम यही करेंगे 9.345 में कि हमें अवकल समीकरण दिया जाएगा और उसको हम इसके व्यापक रूप में लाएंगे कि इसका व्यापक रूप क्या होगा, या विशिष्ट रूप में लाएंगे कि इसका विशिष्ट रूप क्या होता है। तो यहां से हमने क्या किया, इस समीकरण को differential equation में बदल लिया। दो बार अवकलन क्यों किया? क्योंकि दो बार इसमें हमें दिख रहा था दो कांस्टेंट मौजूद थे, इसलिए हमने दो बार इसको अवकलित कर दिया। तो इस अवकल समीकरण का यह एक हल है। अब इसी हल में हम क्या करें, जैसे ये हल जो है y बराबर a cos x plus c, तो ये हमारे पास क्या है, ये इसका एक व्यापक हल है। क्या है? व्यापक हल। क्या है? व्यापक हल। ठीक, अब इसी में आप क्या करो, इसी व्यापक हल में आपका मन है कि नहीं हम a बराबर दो और c बराबर तीन पर इस समीकरण का मान क्या होगा वो हम निकालना चाहते हैं। तो आप क्या करोगे, एक बराबर दो रख दो और c बराबर तीन। तो a बराबर तुमने जब दो रखा तो ये हो गया दो कॉस, यहां पे तीन रखा तो तीन प्लस एक्स, एक्स प्लस तीन, एक्स प्लस तीन। तो यहां से हमारे पास क्या हो जाएगा, इसका हमारे पास, ये हमारे पास क्या आ जाएगा, विशिष्ट हल आ जाएगा एक प्रकार से। विशिष्ट हल का मतलब क्या है कि जब आपने इसमें a और c के कुछ मान रख दिए, कुछ a का मान रख दिया, कुछ c का मान रख दिया। वैसे ये पूरे a और c का मान कुछ भी हो सकता था, अभी हमें नहीं पता था a और c का मान क्या है, कांस्टेंट है ये पता है, लेकिन a और c की वैल्यू नहीं पता। लेकिन आपने a और c की कुछ वैल्यू रख दी तो इससे हमें क्या मिल गया, एक हल मिला, उसे हम बोलते हैं विशिष्ट हल। विशिष्ट हल। बस यही दोनों में बेसिक अंतर है। सब अभी सवाल करेंगे तो सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, बिल्कुल कंफ्यूज ना होना कि सर क्या ही है, बिल्कुल कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं। ये हमारे पास एक समीकरण हमने लिया था, अपने मन से एग्जाम्पल के लिए लिया था, कहीं से आया नहीं है, अपने मन से लिया है, ठीक। इसके बाद इसको हमने डिफ्रेंशिएट किया, दो बार डिफ्रेंशिएट किया क्योंकि दो बार था, तो इसको differential equation में बदल लिया। इस differential equation को अगर हम देखें तो इस differential equation का ये एक हल है, और ये हल जो है ये व्यापक हल है। इसी व्यापक हल में जब कोई आप स्पेसिफिक वैल्यू रख देते हो, कोई मान रख देते हो ए और सी के कुछ कांस्टेंट के तुमने मान रख दिए, अभी निकालेंगे वो कांस्टेंट के मान, वो तुम्हें क्वेश्चन में गिवन होंगे। जैसे इस क्वेश्चन में बात करें तो कह रहा है कि y बराबर e की पावर माइनस थ्री एक्स, एक जो हमने समीकरण जैसे ये लिया था वैसे एक समीकरण हमें दिया गया, इस अवकल समीकरण का जो अवकल समीकरण हमने पीछे निकाला, ये इस अवकल समीकरण का हल है, ये हमें यहां पर सिद्ध करना है, ये हमें सत्यापित करके दिखाना है। वो कैसे दिखाएंगे अभी क्लियर करते हैं, और इसमें कुछ मान रख दोगे तो ये इसका विशिष्ट हल आ जाएगा। चलते हैं सीधे क्वेश्चन की ओर चलते हैं। जैसे दूसरा क्वेश्चन ये दिया गया, इसमें कह रहा है कि जो हमारे पास Y equal to e की पावर, y equal to e की पावर माइनस थ्री एक्स जो दिया गया है वो इस अवकल समीकरण का हल है। वैसे हमने बहुत क्वेश्चन किए जिसमें हमें हल दिखाना होता था, जैसे कोई समीकरण किसी, मान लो कोई हमारे पास जैसे ये समीकरण है, हम क्वेश्चन कैसे करते थे अभी तक, two x plus three y plus five equal to zero. Basic भाषा में समझना, एकदम जनरल एग्जाम्पल। आपके पास कोई ये सरल रेखा का समीकरण है, आपको पता है कि ये सरल रेखा का समीकरण है। सरल रेखा समीकरण क्या है, यही two x plus three y plus five equal to zero. इस सरल रेखा पर कोई एक बिंदु उपस्थित है, इस सरल रेखा पर एक बिंदु उपस्थित है, कौन, दो और दो कॉमा तीन, ऐसे अनंत बिंदु होंगे, उसी में कोई एक बिंदु दो कॉमा तीन उपस्थित है। तो आप क्या करते थे, अगर आपको ये पता है कि दो कॉमा तीन इस सरल रेखा पर उपस्थित है तो इस दो कॉमा तीन को इस पर संतुष्ट कराते थे। आप x की जगह पर दो रखते थे और y की जगह पर तीन रखते थे, फिर आप इसको संतुष्ट कराते थे। यही तो काम करते थे। सेम यही चीज यहां करनी है। आपको एक y बराबर एक यहाँ पे फलन दिया गया है और कह रहा है ये इसका हल है। हल है तो मतलब कि ये इसको संतुष्ट करेगा। अगर संतुष्ट करेगा तो आप y की जगह ये रखोगे। Y के अलावा यहाँ पर sir d two y by b d x two है और d y by b d x वो भी हम निकाल लेंगे, क्योंकि y तो है ही। दो बार अवकलन कर देंगे तो ये मिल जाएगा, एक बार अवकलन करेंगे तो ये मिल जाएगा। सभी की जगह वैल्यू रखो, इक्वल टू जीरो प्रूव कर दो, एलएचएस रख के आरएचएस निकाल दो, आरएचएस के बराबर अगर आ जाता है एलएचएस आरएचएस बराबर है। आखिरकार हमने प्रूव कर लिया कि ये दोनों समीकरण के क्या, ये समीकरण का हल है। हल वही होता है जो उसको संतुष्ट करता है, बराबर हो जाएगा एलएचएस। तो इसको संतुष्ट कर जाता था तो इक्वल टू जीरो होके हम इसको बोल देते थे कि ये इसका हल है। अब जैसे कि for example y equal to e की पावर माइनस थ्री एक्स है, तो आप पहले क्या करोगे, आप पहले dy by D x निकालोगे। dy by D x क्यों निकालें, क्योंकि y की वैल्यू तो हम डायरेक्ट यहां पे रख सकते हैं, लेकिन हमें dy by D x भी रखना है और d two y by d x two रखना है। जो जो रखना है वो सारी वैल्यू इससे निकाल लो y बराबर से। तो dy by D x कितना आ जाएगा, निकाला, इसका हो जाएगा माइनस ई की पावर माइनस थ्री एक्स। आसान है डिफरेंशिएशन, एकदम कोई दिक्कत नहीं, ई की पावर एक्स का ई की पावर एक्स होता है। D two y by d x two क्या आ जाएगा, दोबारा अवकलन कर दो, माइनस तीन फिर आएगा तो तीन तिरका नौ, लेकिन माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ई की पावर माइनस का थ्री एक्स। ठीक, आपको पता है कि हमने यहां से क्या किया, <laughs> ये माइनस तीन है, देखो मैंने क्या किया, यहां पर लिख देता हूं एक बार ताकि कंफ्यूज ना हो। देखो e की पावर माइनस थ्री एक्स का तो e की पावर माइनस थ्री एक्स होगा, ठीक। फिर dy by D x जब तुम माइनस थ्री एक्स का करोगे तो इसका माइनस थ्री बाहर आ जाएगा, इसलिए हमने लिख दिया सिंपल डायरेक्टली, ये तो बात पता ही है। तो ये क्या आ जाएगा, माइनस थ्री ई की पावर माइनस थ्री एक्स, ठीक। इसका जब हम करेंगे माइनस थ्री तो रहेगा, ई की पावर माइनस थ्री एक्स का फिर से ई की पावर माइनस थ्री, जब माइनस थ्री का फिर से करेंगे तो माइनस थ्री आएगा, तो तीन त्रिका हो जाएगा नौ, तो नाइन ई की पावर माइनस का थ्री एक्स। डायरेक्टली लिख रहे हैं, अब ये पीछे यार करके आए इतना डिफरेंशिएशन इतना इंटीग्रेशन, अब वो नहीं दोबारा से सिंपल में वे में बताएंगे, नहीं तो लेट हो जाएगा। फिर ये आ गया, y आ गया, ये आ गया, ये आ गया, उठाओ उसका एलएचएस, मैं एलएचएस उठाता हूं। एलएचएस क्या है देखो, d two y by d x two plus d y by d x minus का सिक्स वाई। बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, यहाँ पे रखो d two y d x two की वैल्यू क्या है, नाइन ई की power minus three x. D y by d x कितना है, माइनस का, तो माइनस है तो इसी प्लस को माइनस कर देते हैं, माइनस ई की power minus three x minus का सिक्स वाई क्या है हमारे पास, ई की पावर माइनस थ्री एक्स, ठीक। तो ये कितना आ गया, नाइन ई की power minus three x minus three e की पावर माइनस थ्री एक्स, छः तो माइनस का छः ई की पावर माइनस थ्री एक्स, छः और तीन ये भी नौ हो जाएगा, तो नौ ई की power minus three x minus नौ ई की पावर माइनस थ्री एक्स कट के जीरो आ गया। L H S R H S के बराबर आ गया, ये जीरो है, आर एच एस भी जीरो के बराबर है, आपको दिख रहा है L H S equal to आ गया आर एच एस, अतः y बराबर e की पावर माइनस थ्री एक्स अवकल समीकरण का हल है, जो अवकल समीकरण दिया गया है उसका हल है। क्लियर? ऐसे क्वेश्चन दिए गए, फर्जी क्वेश्चन है, एकदम आसान से क्वेश्चन है, आराम से सारे लोग कर लोगे। जो 9.2 एक्सरसाइज स्टार्ट होती है, एग्जाम्पल का क्वेश्चन था ये। ऐसे ही आपको एक y बराबर एक फलन दिया जाएगा और आगे कोई differential equation लिख देगा और कहेगा ये इसका हल है, दो ही चीजें दी जाएंगी, आप इसको हल करोगे। इसमें हल क्या करोगे, जो जो यहाँ पे लिखा होगा, अगर यहाँ पे d three y by d x three होता तो हम d three y by d x three भी निकालते, उसकी वैल्यू भी रखते। जो जो निकालने को इसके अनुसार कह रहा होगा वो निकालना, उसमें पुट करना, आंसर आ जाएगा, बस और कुछ नहीं करना। क्लियर सभी को? कोई डाउट तो नहीं, कोई समस्या तो नहीं? जो जो कहेगा वो हम निकालेंगे। इसने कहा था कि हमें y चाहिए, dy by D x चाहिए, d two y by d x two, हमने तीनों चीजें निकाली, तीनों पुट करी, वैल्यू आ गई, इक्वल टू जीरो प्रूफ कर दिया। अगला चलते हैं। अब एक्सरसाइज का क्वेश्चन है, कह रहा है सत्यापित कीजिए कि दिया गया फलन स्पष्ट अथवा अस्पष्ट, मतलब कोई भी हो सकता है, स्पष्ट फलन भी हो सकता है, अस्पष्ट भी हो सकता है। फलन पढ़े अस्पष्ट अस्पष्ट खूब हम लोगों ने एक्स वाई मिक्स रूप में लिखे होते थे, वही स्पष्ट अस्पष्ट फलन की बात कर रहा है। संगत अवकल समीकरण का हल है, ये हमारे पास y बराबर फलन दिया गया है, ये संगत अवकल समीकरण है। अरे अवकल समीकरण तो पहचान लोगे, y डैश लगा है मतलब dy by D x है, dy by D x है मतलब कि अवकल समीकरण है, तो ये इसका कह रहा है इसका ये एक हल है। निकालते हैं, प्रूफ करते हैं कैसे है हल, देखते हैं। आपको दिख रहा है ये क्या है, ये यहां से x है और ये y डैश है, मतलब हमें केवल y डैश निकालना पड़ेगा इससे और कुछ नहीं, केवल बाकी तो सारे हैं ही। देखो यहाँ पे y है, यहाँ y है, यहाँ x है, x है, x है, ये y डैश है, मतलब एक बार अवकलन निकालना है इसका y का, तो निकाल लो, y डैश निकालते हैं, y डैश गुणा में लिखे हैं x और sin x, दोनों गुणा में लिखे हैं, गुणा रूल लगेगा, x को छोड़ा sin x का किया cos x plus sin x को छोड़ा x का किया one, clear. X cos x plus sin x क्या हो जाएगा इसका y डैश। सीधे हम उठा रहे हैं LHS, ठीक, LHS क्या है ये x y dash, LHS लिया मैंने, LHS है हमारे पास x y डैश, x की जगह x रहने दिया, y डैश की वैल्यू रख दी, क्या है x cos x प्लस का sin x।
प्लस का साइन एक्स, ठीक, x का अंदर गुणा करो, ये आ जाएगा x square cos x plus x sine x, that's your LHS आ गया। Now we have to find RHS। अब हम लोग आरएचएस निकालेंगे, ठीक, एलएचएस आ गया, आरएचएस निकालते हैं। राइट हैंड साइड जब निकालोगे, राइट हैंड साइड में हमें क्या क्या चाहिए, y plus x under root के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस का वाई स्क्वायर। इस फर्जी की चीज पे नहीं जाना, कोई दिक्कत नहीं, आराम से काम हो जाएगा, उसके लिए ना परेशान होना। Y की जगह रखो, y वैल्यू क्या है, x sin x, y की जगह x sin x रखा, यहां पर x है, x की जगह x रहने दो, x को नहीं छेड़ना, सिर्फ y की जरूरत है ना, y बराबर फलन दिया गया, x को x रहने दो, उसको ना छेड़ना बिल्कुल, कि x की जगह भी सर हम यहाँ पे y के पदों में कुछ रख देना, ना ना, x x रहने देना। X square minus y square, y square हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर और साइन स्क्वायर एक्स, ठीक, क्योंकि x sin x है, इसका स्क्वायर कर दिया। क्या होगा देखो यहां से सबसे इंपॉर्टेंट चीज, x sine x, x sine x plus x, वर्गमूल के अंदर जो लिखा है इसमें से एक्स स्क्वायर कॉमन आ सकता है, तो ये हो जाएगा one minus sine square x, ठीक। एक्स स्क्वायर को बाहर ले लेते हैं, जब आप एक्स स्क्वायर को वर्गमूल के बाहर लोगे तो एक्स आएगा और बाहर वाले एक्स के साथ स्क्वायर हो जाएगा, one minus sine square x हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर एक्स, तो ये हो गया x sine x plus x square, और कॉस स्क्वायर से रूट हट जाएगा, कॉस एक्स आ जाएगा। क्या आरएचएस के बराबर नहीं आया? ये जो एलएचएस है वही तो आरएचएस के बराबर है। अरे एक्स साइन एक्स पहले लिखा है, वो कॉस बाद में लिखा है, दोनों प्लस के हैं, क्लियर है ना। एलएचएस आरएचएस के बराबर है, अतः ये हल है। सत्यापित करना था, सत्यापित होता था, प्रूव है, सत्यापित मतलब कि prove, we have to prove LHS equal to RHS, that's prove. Clear? कुछ नहीं करना है, यही सारे क्वेश्चंस में करोगे तुम। आपको जो दिया गया है फलन, आपको जो जो निकालने को बोला, यहाँ पे तो एक ही बार सिर्फ अवकलन करना था, केवल वाई डैश एक चाहिए तो वाई डैश हमने यहाँ से निकाला, उसकी वैल्यू उठा के वहां रखी एलएचएस में इक्वल टू आरएचएस में, आप बराबर प्रूव कर दो, आराम से आपका आंसर है। ठीक है, ये हो गया हमारे पास क्या है, ये व्यापक हल पर आधारित एक प्रकार से क्वेश्चन चल रहे हैं कि हमारे पास इसका ये व्यापक हल दिया गया है और उसी को हमने सेटिस्फाइड करा रहे हैं एक प्रकार से, वही है। ठीक है, अब आगे जो क्वेश्चन बनते हैं इसकी बात करने, इसी में जो आगे के क्वेश्चन है, कह रहा है चार कोटि वाले किसी अवकल से, इसमें दो अच्छा वो दिए गए एग्जाम्पल, ये देखो बात सुनो, अच्छा क्वेश्चन है ये, दोनों एग्जाम्पल। कह रहा है चार कोटि वाले अवकल समीकरण के व्यापक हल में स्वच्छ चर उपस्थित होंगे।
अरे जब चार कोटि का होगा, सीधी बात समझो, जो जैसे मैंने ये एग्जांपल लिया था, जब दो कोटि, दो हमारे पास स्वच्छ अचर थे तो दो कोटि का अवकल समीकरण प्राप्त हुआ था, दो ही बार अवकलन करोगे तो दो, दो कोटि का अवकलन हो जाएगा। जितने स्वच्छ अचर होते हैं उतने बार हम अवकलन करते हैं, तो यहाँ पर दो हैं तो दो बार हमने अवकलन किया, दो कोटि का हो गया। अब यहाँ पर कितने हैं, चार, तो चार बार जब स्वच्छ अचर है और ये व्यापक हल की बात कर रहा है, और ये हमारे पास व्यापक हल ही था, देखो ये व्यापक हल है, व्यापक हल की बात कर रहा है, तो व्यापक हल में हमें पता है कि चार हमारे पास है तो चार बार हम करेंगे, इसके अकॉर्डिंग हमारे पास इसका आंसर चार हो जाएगा। लेकिन सेकंड क्वेश्चन में देखो कह रहा तीन कोटि वाले अवकल समीकरण के विशिष्ट हल की बात कर रहा है, और विशिष्ट हल में हम क्या करते हैं, उन चरों के मान रख देते हैं, ए और बी जैसे जो चर थे उनके मान हम रख देते हैं कि इस पर्टिकुलर वैल्यू पर वहां पर कोई भी चर हमें नहीं मिलता है, ठीक, कोई भी अचर नहीं मिलता, अचर की बात कर रहे हैं, ठीक, कोई भी हमें कांस्टेंट आर्बिट्रेरी नहीं मिलेगा, तो उस केस में क्या हो जाता है, स्वच्छ अचरों की संख्या कितनी हो जाती है, जीरो। तो जब भी विशिष्ट हल की बात आएगी वहां पर जो स्वच्छ अचर होते हैं, जो अचर होते हैं वो कोई नहीं होते, अचर नहीं होना चाहिए, स्वच्छ में अचर नहीं है, इसमें विशिष्ट हल में स्वच्छ अचर नहीं होते हैं, जबकि जो हमारे पास व्यापक हल होता है उतने अचर होते हैं, जितने अचर होंगे उतने बार हम उसका क्या करते हैं, अवकलन करते हैं। सीधी बात ये, जब भी जैसे चार कोटि का है तो चार बार, मतलब हम अगर हमारे पास चार स्वच्छ अचर हैं तो चार कोटि का अवकलन प्राप्त होगा, चार बार अवकलन करेंगे, लेकिन यहाँ पर कोई भी स्वच्छ अचर नहीं होता है, इस वजह से इसकी कोटि क्या होगी, मतलब इसकी जो हमारे पास अचरों की संख्या होती है वो कितनी होती है, जीरो होती है, चाहे तीन कोटि का हो चाहे चार कोटि का हो। क्लियर ये बात? विशिष्ट हल में याद रखना हमेशा जो स्वच्छ अचरों की संख्या होती है वो जीरो होती है। व्यापक हल में उसके कांस्टेंट पे डिपेंड करता है, उसकी कोटि पर डिपेंड करता है। अगर तुम्हें कांस्टेंट पता है तो तुम आराम से लिख सकते हो कि हमारे पास <coughs> सॉरी कि हमारे पास अगर कांस्टेंट तुम्हें पता है कि तो कोटि तुम लिख सकते हो, कोटि तुम्हें पता है तुम कांस्टेंट बता सकते हो। ठीक है, चलें आगे, दोनों बातें क्लियर। अब चलते हैं अगले टॉपिक पर, जहां पर हमें क्या करना है, प्रथम कोटि और प्रथम घात के अवकल समीकरण के हल ज्ञात करने। सिंपल सी बात है, किसी प्रथम कोटि, और अब हमारे पास यहां से 9.3 स्टार्ट होती है, आराम से आप निकालोगे, बिल्कुल सब चीजें क्लियर हो जाएंगी यहीं से। कह रहा है कि प्रथम कोटि और प्रथम घात के अवकल समीकरणों की तुम्हें क्या ज्ञात करनी है, हल करने की विधियां। तो इसमें हमारे पास बेसिकली हमारे पास कितनी विधियां हैं, अगर हम इसकी बात करें तो एक ही विधि आपको दी गई है, जो हमारे पास अगली विधि है पृथक्करणी चर वाले अवकल समीकरण, वेरिएबल सेपरेबल के द्वारा जो हम differential equation सॉल्व करते हैं। इसका मतलब क्या है वेरिएबल सेपरेबल का? देखो जैसे प्रथम कोटि का मतलब होगा हमारे पास एक कोटि होगी और एक घात वाले हमारे पास अवकल समीकरण होंगे। जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं लिखता हूं एक घाती और एक कोटि के अवकल समीकरण होंगे। जैसे मैंने मान लो लिखो लिखा x d y equal to y, या ऐसे लिख देते हैं ना, dy by d x plus का three y equal to two, कोई दिक्कत नहीं, मतलब इसमें कोटि भी एक होगी और हमारे पास घात भी एक होगी। ऐसे अवकल समीकरण का पहले हम हल ज्ञात करना सीखते हैं, कैसे निकाला जाता है, सीधे क्वेश्चन पे चलते हैं तब चीजें अच्छे से क्लियर होंगी। जैसे कि पृथक्करणी विधि का मतलब क्या है? पृथक्करणी विधि का मतलब यह है कि आपके पास कोई अवकल समीकरण दिया गया है और उसमें क्या है, x और y के पद हैं और उनको आप क्या करना है, प्रथम जब हमारे पास पृथक्करणी विधि का उपयोग करते हैं, एक मिनट रुकना, लाइट का थोड़ा इशू लग रहा है, ठीक है, हाँ। अब पृथक्करणी चर वाले विधि की अगर हम बात करें वेरिएबल सेपरेबल में, तो हम क्या करेंगे इसमें, इसमें बेसिक चीज जो होगी कि एक जो आसान सी ट्रिक ये है कि जो x वाले पद होंगे उनको एक साथ करेंगे, y वाले पद एक साथ करेंगे, और वहीं पर होगा जहां पर ये वेरिएबल सेपरेबल वहीं पे पॉसिबल होगा जहां पे x और y के जो हमारे पास पद हैं वो आसानी से अलग-अलग हो सकते हैं। जब आसानी से अलग-अलग हो सकते हैं तो x वाले पद हम एक साथ रखेंगे x dx के साथ, y वाले पद हम एक साथ रखेंगे dy के साथ, फिर हम उनका समाकलन कर देंगे। क्योंकि जब differential equation से देखो विपरीत प्रक्रिया है अवकल और समाकलन, जैसे अवकलन का कोई पद दिया गया है, अगर हमें उसको क्या करना है, उसको एक व्यापक पद में लाना है तो हम उसका क्या करते हैं, समाकलन। और समाकलन से हम अगर हम उसको समाकलन कर देंगे तो आपको क्या मिल जाएगा, वो हमारे पास उसका व्यापक रूप मिल जाएगा, कोई दिक्कत की बात नहीं। ठीक, कैसे मिलेगा अभी बात क्लियर हो जाएगी। जैसे कि फॉर एग्जाम्पल हमारे पास क्या है, मान लो हमारे पास एक क्वेश्चन दिया गया है, बात समझो, एक अवकल समीकरण है x dx, यहां से या x dx ना लिख के ये दिया गया है, हाँ, x बटे y dy बटे dx equal to one. ये हमारे पास कोई अवकल समीकरण दिया गया है, क्या दिया गया है, y x बटे y dy बटे dx equal to one. अब यहाँ पर सबसे पहला काम तुम्हारा क्या होगा, जब भी तुम्हें पृथक्करणी विधि द्वारा अवकल समीकरण हल करने हैं, आप क्या करोगे, x वाले पद एक तरफ, y वाले एक तरफ, और x वालों के साथ dx रहेगा तभी आप कर पाओगे। और जो dx और dy है ये हमेशा कहाँ होंगे, अंश में होंगे, कभी हर में नहीं होगा। ऐसा नहीं होगा कि वन अपॉन डी एक्स लिखा है या d आ, कुछ भी वन अपॉन डी वाई लिखा है, ये हमेशा कहाँ होंगे, हमेशा अंश में होंगे, ये याद रखना। ठीक, तो आप इनको कैसे पृथक कर सकते हो, कैसे अलग अलग कर सकते हो, इसको हम कैसे अलग कर सकते हैं, सर हम y को उधर भेज देते हैं तो ये हमारे पास हो जाएगा। यहां से हमने क्या किया, ये मान लो x dy यहां रहने दिया और y को हमने उधर भेजा और dx भी भेज दिया, y dx। ठीक, अब यहां पर दिक्कत एक है कि x dy है और y के साथ dx है, ऐसे तो हो नहीं सकता, x के साथ यहां पर x चाहिए, y के साथ वाला y वाला पद चाहिए, तो y को इधर भेज दो, तो यहां से हो गया dy बटे y और x को इधर भेज दो तो dx upon x।
तो इस रूप में तुम्हें मतलब मिश्रित रूप में एक्स वाई के रूप में दिया जाएगा एक अवकल समीकरण, उसको तुम अलग अलग करके इस रूप में लाओगे कि x वाला तुम्हें x के साथ मिले, y वाला y के साथ मिले, फिर आप इसका क्या कर दो, समाकलन कर दो, आराम से आपका आंसर आ जाएगा। अब इसका दोनों पक्षों का तुम जैसे ही समाकलन करोगे तो वन अपॉन वाई किसका होता है सर, ये लॉग वाई होता है। वन अपॉन एक्स किसका होता है, लॉग एक्स होता है। और आप कांस्टेंट लगाते हो, इसका भी एक कांस्टेंट लगना चाहिए इसका, तो दोनों का एक ही मिश्रित लगा लेते हैं, वो हमने मान लो सी लगा लिया। लेकिन यहाँ पर क्या होता है, एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, ऐसा क्वेश्चन आते भी हैं क्वेश्चन कि जैसे लॉग है, इधर भी लॉग है और कांस्टेंट कोई बन रहा है, तो इस सी को तुम क्या, कांस्टेंट कुछ भी हो सकता है, सी की वैल्यू में नहीं पता, वो कुछ भी कांस्टेंट हो सकती है, तो इस सी को हम क्या लिखते हैं, इस सी को हम लिख लेते हैं लॉग सी। क्यों ऐसा करते हैं, इस वजह से क्योंकि लॉग का यहाँ पर फार्मूला लग जाएगा आसानी से कि यहाँ पे log m plus log n लगा देंगे तो थोड़ा सिंप्लीफाई वे में आंसर आ जाएगा, थोड़ा सिंप्लीफाई हो जाएगा और कोई इसका बेस्ट यूज नहीं है। अगर हम सी छोड़कर चले आएंगे तो गलत नहीं करेगा एग्जामिनर, लेकिन अगर हम पूरा करके आएंगे, लॉग सी लिखकर आगे क्वेश्चन सॉल्व करके आएंगे तो उसका गलत अल, अलग ही इंपैक्ट जाएगा उस पर कि बच्चे को अच्छे से समझ में आता है, चीजें पता है कि कहां पर क्या होता है। तो यहां पर हमें पता है कि लॉग एम इंटू एन लग जाएगा तो लॉग एक्स वाई हो जाता है, ठीक, तो लॉग एम इंटू एन हो जाता है तो एक्स सी। अब लॉग से लॉग हट जाएगा दोनों साइड से, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, y बराबर एक्स सी आ जाएगा आराम से, कोई दिक्कत की बात नहीं। बस यही यहां पर इंपॉर्टेंट बात है कि जब भी आपको इस प्रकार का जो पृथक्करणीय विधि है, इसमें करना ही यही है कि आप एक्स वाई आराम से एक्स वालों के साथ, बस बेसिक बात जो है, सब बातें छोड़ के बेसिक बात जो है कि आप एक्स वाला एक्स के साथ कैसे भी लाओगे, वाई वाला वाई के साथ लाओगे और फिर उनका समाकलन कर दोगे अगर वो पृथक्करण हो रहे हैं, क्योंकि सारे क्वेश्चन में नहीं होंगे, उसके लिए अलग अलग विधियां, फिर हमें होमोजीनियस भी पढ़ना है, हमें रैखिक विधि भी पढ़ना है। जिस केस में आराम से आप अलग अलग वेरिएबल सेपरेबल मेथड लगा लोगे कि वेरिएबल्स को सेपरेट कर सको, अलग अलग कर सको, एक्स वालों को एक्स वालों के साथ फेंक दो, वाई वालों को वाई वालों के साथ फेंक दो, समाकलन कर दो, आंसर आ जाएगा। बस यही करना है। क्वेश्चन प्रैक्टिस से इसको क्लियर करते हैं, जैसे कि एक्सरसाइज के मैंने क्वेश्चन लिए हैं कुछ, इन इससे इसको क्लियर करते हैं। जैसे पांचवा क्वेश्चन लिखा है, e की पावर x प्लस e की power minus x d y minus e की पावर x माइनस ई की power minus x d x equal to zero. हमें पता है कि सारे टर्म तुम्हें कैसे दिख रहे हैं, सब e की पावर x में सारे x वाले पद है, तो x वाले एक तरफ रखो, y वाला एक तरफ, y वाला कुछ भी नहीं है तो dy को उस साइड ले जाएंगे। कैसे ले जाएंगे देखो, बात समझो, पहले माइनस वाले को उस साइड ले गए तो ये हमारे पास हो गया e की पावर x e की power minus x d y, minus वाले को उस साइड ले गए तो ये प्लस का हो गया e की पावर x माइनस ई की पावर माइनस एक्स, ठीक, dx। अब क्या करोगे, इसको इधर भेज दो, dy इधर रहने दो, केवल x वालों को सब एक साथ लो, e की power minus x upon e की पावर x प्लस e की पावर माइनस एक्स, और ये dx हो गया।
अब तुम्हें पता है dx वाले सब एक साथ, dx के साथ पूरा x वाले टर्म y वाला एक साथ। अब समाकलन कर दो, जैसे ही समाकलन करोगे ये हो जाएगा dy, ये हमारे पास हो जाएगा समाकलन e की पावर x माइनस e की पावर माइनस x, e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x, दोनों का यूज है यहाँ पर समाकलन अवकलन का। अब ये क्वेश्चन तुम कर लोगे ना समाकलन के, इतने सारे क्वेश्चन समाकलन के लगा चुके हैं, इनमें तो डाउट नहीं रहेगा ना कि ये सर डाउट करेंगे। इसमें क्या करोगे, नीचे वाले को t मान लो, e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x को t मानो, देखो अभी आता है, माना क्या माना, e की पावर x प्लस e की पावर माइनस x को तुमने t माना, डिफ्रेंशिएट कर दो, e की पावर x, e की पावर माइनस x का माइनस e की पावर माइनस x हो जाएगा, dx बराबर आ जाएगा dt। क्या हो गया, ये तो हमारे पास y हो गया, इसको लिख दो, dy का हमारे पास अवकलन समाकलन क्या हो गया y, अरे ये y हो गया, इसका हमें पता है क्या हो जाएगा यहाँ पर, यहाँ पर हो जाएगा, देखो ये इस पूरी की जगह dt हो गया, पूरे की जगह ऊपर अंश में जो लिखा है इसके साथ वो dt हो गया, नीचे हमारे पास t आ गया, ठीक, तो y बराबर कितना आ गया सर log t, ठीक, और प्लस का c, t की जगह वैल्यू रख दो, t की जगह क्या आ जाएगा, वो आ जाएगा e की पावर x माइनस e की पावर माइनस x प्लस का c, that's your answer, ठीक। अब यहां पर लॉग लगाने की इतनी कोई आवश्यकता नहीं कि यहां पर सर लॉग c ले लें, उससे कोई आवश्यकता नहीं, क्योंकि इधर भी अगर लॉग होता तो लॉग से लॉग हमने इस केस में हटा लिया था, फिर हमारा y बराबर xc एकदम आ गया था, एकदम बिल्कुल राइट आंसर हो गया था। अब यहां पर कोई आवश्यकता नहीं तो कोई जरूरी नहीं, ठीक है, कर लेंगे ना ऐसे क्वेश्चन। आप कुछ नहीं करोगे, सिंपल यही करना है, x वाले पद x वाले के साथ, y वाले पद y वाले के साथ, यहां पर तो केवल x वाले पद थे, तुमने x वालों पद को एक साथ किया और अवकलन कर दिया, समाकलन कर दिया, ठीक है। अब यहां पर आओ, अब इसमें देखो y वाले भी पद है, x वाले तो हैं ही, साथ में y वाले भी पद है। देखो यहां पर क्या है, e की power x tan y dx है, यहाँ y भी घुसा है, x भी घुसा है, dx भी है, और dy के साथ ये x और y दोनों के पद खुले हैं। कैसे कैसे अलग करना है, बस अलग करना ही हमें सीखना है। मान लो हमने क्या किया, यहाँ पे देखो e की power x tan y dx लिखा है, ये प्लस वाला पहले उस साइड ले जाओ, पहले समझो कि एक बराबर में दिखे dx और एक तरफ दिखे dy, फिर देखो कि कहाँ क्या हो सकता है। पहले उस तरफ ले ही जाया करो हमेशा, वन माइनस ई की power x sec square y d y, ठीक, इसको इस साइड ले आए। अब क्या हो सकता है, dx है तो इसके साथ ये नीचे आएगा, लेकिन पहले माइनस से गुणा कर लेते हैं। देखो टेन वाई डी एक्स, इसमें माइनस से अंदर गुणा कर देते हैं तो e की पावर x ये माइनस का वन हो जाएगा, ठीक है ना, ये माइनस प्लस ये माइनस का हो गया, इसको आगे लिख लिया, और ये है फिर sec square y d y. अब एक काम करो, dx है इधर, e की पावर x है, इसको और इधर ले आओ, यही है e की पावर x वाला टर्म, क्या है e की पावर x माइनस का वन, इसको एक साथ ले लिया, इधर dx रखा और टेन वाई उस साइड ले गए, ऊपर सेक स्क्वायर वाई है, उससे हमें यह भी दिख रहा है कि कुछ मानने से कुछ बनेगा, ये हमारे पास dy बचा इधर, क्लियर। अब तुम्हें दोनों तरफ लेट करना है, केवल मानना है दोनों तरफ। क्या मानोगे, इधर की तरफ माना, मान लिया कि e की power x minus one equal to t है, इधर तुम मान लोगे टेन वाई बराबर कुछ दूसरा मान लो, यू है मान लिया, ठीक है, यू मान लो, कुछ भी मान लो, कोई दिक्कत नहीं। इधर आपको पता है कि इसको जैसे ही टी मानेंगे तो e की पावर x dx बराबर dt हो जाएगा। इधर तुम्हें पता है टेन वाई को टी मानोगे तो ये हो जाएगा sec square y d y बराबर डी यू. दोनों की जगह वैल्यू पुट कर दो, दोनों की जगह वैल्यू पुट कर दो। देखो यहां पर हो जाएगा, समाकलन तो लगाए नहीं, समाकलन लगा देना चाहिए था यार, लगा दो, चलो यहीं से लगा देते, ठीक है। यहाँ पे समाकलन कर रहे हैं, इसको इधर रहा है, इसको इधर रहा है, समाकलन डायरेक्ट लिख दिया। अब यहाँ पर क्या हुआ, रख दो, यहां से हो गया समाकलन e की पावर x dx बराबर dt, ये dt हो गया, नीचे e की पावर x minus T हमारे पास t हो गया, और इक्वल टू समाकलन टेन वाई, ये तो u हो जाएगा, ऊपर du हो जाएगा, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब लॉग टी हो जाएगा इसका, इसका सर लॉग टी हो गया और इक्वल टू इसका सर लॉग यू हो गया और प्लस का सी बन गया। अब सी की जगह लॉग लिखना इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहां पर भी लॉग है, यहां पर भी लॉग है, यहां लॉग ले लेंगे तो फार्मूला बन जाएगा। लॉग सी कांस्टेंट वैल्यू कुछ भी हो सकती है यार, सी कांस्टेंट वैल्यू कोई भी अचर मान हो सकता है, तो सी ले लो, तुम्हारा मन है साइन ए ले लो, तुम्हारा मन है कॉस ए ले लो, तुम्हारा टेन ए मन है, क्योंकि वो भी कांस्टेंट मान में लिए जाते हैं, एक्स ना लेना बस साथ में एक्स वाई। तो आप यहां पर क्या ले लोगे, आपने यहां पे लॉग सी लिख लिया। अब ये आपको पता है क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा log t, log m plus log n, log m into n, log u t, ठीक। तो ये हमारे पास क्या हो जाएगा, टी बराबर you see होगा ना, you C, T बराबर you see. अब टी की वैल्यू रख दो, टी बराबर क्या है, e की power x minus one, u की वैल्यू क्या है टेन वाई, सी लगा लो आगे, यही आंसर है, ठीक है। e की पावर x minus one, ये हमारे पास हो गया सी टेन वाई। क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं भाई, कोई समस्या तो नहीं लग रही यहाँ तक, किसी को कुछ भी ये तो नहीं लग रहा सर क्या ही चल रहा है, यहाँ तक बात क्लियर होगी मुझे लगता है सभी को। फिर चले आगे, ठीक है। इस तरीके से वेरिएबल सेपरेबल के क्वेश्चन करने हैं। आप एक्स वाई के पद एक साथ करो, अलग अलग करो, जहां एक्स वाला एक्स को ले जाओ, वाई वालों को वाई के साथ ले जाओ और समाकलन कर दो, कुछ नहीं करना है। जैसे ये क्वेश्चन है एक, यहाँ पर विशिष्ट हल की बात आ गई। जब भी देखो विशिष्ट हल का क्वेश्चन आएगा, एक्स वाई के कुछ मान दिए जाएंगे कि इस पर्टिकुलर वैल्यू पर ही तुम फलन का मान निकालो, कि एक्स वाई की ये मान है और एक्स वाई के मान से सी की वैल्यू आएगी और फिर सी की वैल्यू रख के हम विशिष्ट हल निकालेंगे। देखो कैसे करना होता है। जैसे ये क्वेश्चन दिया गया, एक अवकल समीकरण dy by D x बराबर minus four x y square, ये हमारे पास क्वेश्चन है। dy by D x बराबर हमें दिया गया है माइनस का फोर एक्स वाई स्क्वायर।
अब हमें इसमें विशिष्ट हल ज्ञात करना, विशिष्ट हल ज्ञात करना कुछ अलग नहीं है, कुछ अलग रॉकेट साइंस नहीं है, जो अभी तक कर रहे थे वही करना है, वैसे ही स्टार्ट करो। कैसे सर? हमें पता है कि x वाले एक साथ, y वाले एक साथ, x वाले को एक साथ ले जाओ, y को हल तो करना ही है differential equation, वो वैसे ही हल करेंगे, पृथक्करण विधि लगाते, x को एक साथ y को एक साथ। तो ऐसा करते हैं y square नीचे ले आते हैं, तो ये हो जाएगा dy तो अंश में रहना ही है, तो y square को इसको ना कभी नीचे ले जाना, देखो वन अपॉन डी वाई नहीं हो सकता, एक्स वाई को इधर उधर लाओ, dy D x जहां लिखे उनको लिखा रहने देना, वो अंश में ही रहेंगे, ठीक है। ये dy upon Y square हो गया, यहाँ पे हो गया dx को उधर ले गए तो ये हो गया माइनस का फोर एक्स डी एक्स, ठीक। देखो ये वाई स्क्वायर इधर आ गया, डी एक्स उधर ले गए तो माइनस का फोर डी एक्स हो गया, क्लियर। अब समाकलन कर दो दोनों पक्षों का, जैसे ही समाकलन करोगे तो, तो क्या हो जाएगा सर, वाई स्क्वायर का क्या हो जाएगा, ऊपर ले जाना पड़ेगा, y की power minus two D Y, यहाँ माइनस फोर कॉन्स्टेंट है, यहाँ पे ये एक्स डी एक्स हो जाएगा। माइनस वाई का क्या हो जाएगा, y की घात minus two plus one upon minus two plus one और इक्वल टू हमारे पास हो जाएगा यहाँ से माइनस फोर और ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर बटे टू प्लस का सी लगा लेना, ठीक, कांस्टेंट दोनों तरफ लगाने के नहीं, ये कांस्टेंट लगा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। अब क्या हो जाएगा, देखो y की minus two plus one, y की घात माइनस वन, यहाँ से माइनस वन आएगा तो वन अपॉन माइनस वाई आ जाएगा, ठीक, इक्वल टू दो दूना चार माइनस का टू एक्स स्क्वायर प्लस का सी। ये वैल्यू आ गई, क्या वैल्यू आ गई, माइनस का one upon y equal to minus का टू एक्स स्क्वायर और प्लस का हमारे पास क्या आ जाएगा, प्लस का सी आ जाएगा। अब देखो आगे क्या करना, काम वही किया अभी तक। अब अभी हम अगर व्यापक हल निकाले होते तो बस यहीं पे छोड़ देते कि ये हमारे पास आंसर है, बस यहीं पे छोड़ देते। विशिष्ट हल में बस इसके आगे थोड़ा सा काम ये बढ़ा कि आपको कुछ वैल्यू दी जाएगी, वो दी जाएगी, वो तुम्हें सोचनी भी नहीं है कि क्या सर वैल्यू रखना है, वो तुम्हें क्वेश्चन में ही गिवन होगी कि x बराबर जीरो और y बराबर वन पर। आप कुछ ना करो, इसी differential equation में रख दो। Y बराबर वन रखा तो माइनस का one upon one equal to x की जगह जीरो रखा तो जीरो प्लस सी, मतलब c की वैल्यू यहां से आ गई माइनस का वन। क्या आ गई c की वैल्यू माइनस वन। बस आप इसी c की वैल्यू को इस differential equation में रख दो, वही आपका आंसर है। क्योंकि आपको पता है कि जब भी विशिष्ट हल निकालते हैं तो कांस्टेंट नहीं रहता। जैसे व्यापक हल निकाल रहे थे देखो इसमें कांस्टेंट c है, हर जगह कुछ ना कुछ कांस्टेंट आएगा, हर जगह लॉग c मतलब c कुछ ना कुछ कांस्टेंट बनेगा, लेकिन विशिष्ट हल में कोई भी कांस्टेंट नहीं होता है। उसकी वैल्यू निकालने के लिए कुछ ना कुछ दिया जाता है कांस्टेंट की, और कांस्टेंट की वैल्यू वहां पुट कर देते हैं। यहाँ पुट कर दो, माइनस का one upon y equal to minus का टू एक्स स्क्वायर और माइनस का वन, माइनस पूरे से कॉमन लेके कैंसिल हो गया तो one upon y equal to two x square plus का वन, that's your answer. बस यहीं पे छोड़ देना, ये आपके पास विशिष्ट हल हो गया। बस यही अंतर है व्यापक हल और विशिष्ट हल में, और कुछ नहीं। आप व्यापक हल में आराम से पूरा बस हल निकाल के वहीं पे छोड़ देते हैं, जहां तक एलओ से हमने लिखा है, व्हाइट से जो लिख दिया आगे वो विशिष्ट हल में हो गया कि एक्स वाई की कुछ वैल्यू दे देगा, ताकि आप क्या कर सको, आप आराम से वहां पर वो कांस्टेंट की वैल्यू निकाल सको, ताकि उस पर्टिकुलर वैल्यू पर फलन का मान निकाल सके। क्लियर? चले आगे।
ये हो गया हमारे पास छठा एग्जाम्पल। अब इसके बाद एक क्वेश्चन और, ये आठवां एग्जाम्पल थोड़ा, अब यहां से भाषा संबंधी क्वेश्चन शुरू होते हैं, जैसे आठवां क्वेश्चन है, फिर उन्नीसवां है, इक्कीसवां है, ये अच्छे सारे क्वेश्चन मैं कराऊंगा, फर्जी कुछ भी नहीं चलेगा कि सर आए थे और पता नहीं क्या बोल के चले गए। पढ़ रहे हैं तो डिटेल में पढ़ेंगे और अच्छे से पढ़ेंगे, ठीक है। उसका मतलब नहीं है कि हम कुछ भी पढ़ लें फिर ये हो गया कि वन शॉट नाम का था और कुछ मजा नहीं आया, ठीक है। मैंने सारे वन शॉट जो दिए हैं वो पर्टिकुलरली डिजाइन है उसी प्रकार से, जिस हिसाब से एनसीईआरटी में क्वेश्चन दिए गए हैं और वो पूरा एनसीईआरटी कवर हो जाए, इस हिसाब से डिजाइन ही किए गए हैं कि कोई क्वेश्चन छूटे ना, कोई टॉपिक छूटे ना आपका। तो सारे लोग उसको मन से कंप्लीट करो, जो भी रह गए हैं, जिस बच्चों ने नहीं वो वन शॉट लिए वो सारे अवेलेबल हैं, आप सारे वन शॉट ऐसे ही मन से कंप्लीट करो, आपको पूरे चैप्टर रिवीजन हो जाएंगे। मैं दिसंबर एंड तक पूरे वन शॉट दे दूंगा, उसके लिए नहीं परेशान होना कि सर ऐसे संडे संडे आए तो सर एक जनवरी के बाद तक आ रहे, नहीं, दिसंबर तक, दिसंबर एंड तक, थर्टी फर्स्ट दिसंबर तक आपको सारे चैप्टर्स के आपके पास वन शॉट होंगे, परेशान ना होना, वो मेरी गारंटी है, ठीक है। आपके एग्जाम से पहले, आप एग्जाम तो मान लो फरवरी में है, उससे लगभग तुम्हारे पास बीस पच्चीस दिन पहले ही सारे वन शॉट होंगे, ताकि आप बस उनका रिवीजन कर सको, समझ सको कि कहाँ पर क्या दिक्कत आ रही है, और जो लाइव क्लासेस होंगी वहां पर आप अपने डाउट्स पूछ सको कि सर कि ये दिक्कत आ रही है, ये समस्या आ रही है। अब इस क्वेश्चन में कह रहा है कि बिंदु माइनस दो कॉमा तीन से गुजरने वाले ऐसे वक्र का समीकरण ज्ञात करना है जिसकी किसी बिंदु एक्स वाई पर स्पर्श रेखा की प्रवणता two x y square equal to zero. अच्छा, हम लोगों ने स्पर्श रेखा की प्रवणता के बारे में खूब चीजें जानी थी कि किसी स्पर्श रेखा की प्रवणता किसी कर्व में अगर हम बात करें, किस कोई कर्व है, कोई वक्र है, मान लो ये वक्र है, इसमें हमें स्पर्श रेखा की जो प्रवणता होती है, यहाँ पर अगर हमें कोई स्पर्श रेखा खींचे, ठीक, ये स्पर्श रेखा मान लो हमने खींची, बेसिक सी बात बता देते हैं। तो स्पर्श रेखा की प्रवणता कैसे निकालते थे सर? प्रवणता होती थी वो एक्स अक्ष के साथ जो इसका झुकाव होता है, एक्स अक्ष के साथ जो इसका झुकाव होता है उसका टेन ले लेते हैं, टेन थीटा बराबर टेन थीटा प्रवणता होती है, और टेन थीटा कुछ नहीं, वही हमारे पास d y by d x होती है। प्रवणता कुछ नहीं, जो टेन थीटा प्रवणता होती है, एम जो होता है, ये हमारे पास क्या होती है, यही dy by D x होती है, वही अवकलन होता है, dy by D x ही हमारे पास उसकी प्रवणता होती है। तो इनडायरेक्टली इसने क्वेश्चन में क्या गिवन है, इनडायरेक्टली इसने क्वेश्चन में किसी स्पर्श रेखा की प्रवणता दी है, मतलब dy by D x हमें दिया हुआ है क्या, two x upon y square, बस ये दिया है। अब इसको हल करना है, हल करना है तो हल करना तुम जानते हो, वेरिएबल सेपरेबल लगाना है, वाई स्क्वायर इधर हम ला ही सकते हैं तो ले आओ, और टू एक्स के साथ डी एक्स हम ले जा ही सकते हैं। वाई स्क्वायर का हम समाकलन कर देंगे, इधर टू एक्स का कर देंगे, वाई स्क्वायर का हो जाएगा y cube by three equal to हो जाएगा ये टू एक्स स्क्वायर बटे टू और प्लस का सी, तो टू से टू कट गया, आ गया वाई स्क्वायर बटे three equal to x square plus three. ये क्या आ गया, अच्छा ये क्या आ गया, ये इसका व्यापक हल आ गया। इस वाली, इस रेखा की जो प्रवणता की जो इक्वेशन दी गई थी, जो अवकल समीकरण के रूप में थी, इसका व्यापक हल आ गया। इस अवकल समीकरण का एक हल आ गया जो कि व्यापक हल है, लेकिन इसने एक कंडीशन दे दी कि बिंदु माइनस दो कॉमा तीन से गुजरता हो, एक्स वाई के मान दे दिए। अरे जब दो कॉमा तीन वो स्पर्श रेखा की प्रवणता जो थी उस पर उस रेखा पर स्थित दो बिंदु दे दिए तो उस पर संतुष्ट कराओगे, संतुष्ट कराओगे मतलब एक्स वाई के मान रखोगे, एक्स वाई के मान रखोगे कोई कांस्टेंट की वैल्यू आएगी, मतलब वो विशिष्ट हल में परिवर्तित हो जाएगी। ये व्यापक हल से अब हमें विशिष्ट हल निकालने को कह रहा है कि आपको जब एक्स और वाई की वैल्यू दे दे कि एक्स बराबर हमें पता है कि ये बिंदु दिया है X comma y जो दिया है वो हमारे पास क्या दिया हुआ है, x comma y जो दिया है वो हमारे पास माइनस टू कॉमा थ्री है। तो x की जगह माइनस टू, वाई की जगह थ्री रख दो, संतुष्ट करा दो। Y की जगह जब थ्री रखोगे तो ये हो जाएगा three square upon three equal to x square मतलब माइनस टू का स्क्वायर प्लस का सी। तो यहां से बचा तीन इक्वल टू चार बराबर सी, अरे प्लस का सी, तो सी बराबर आ गया माइनस का वन। सी की वैल्यू उठा के यहाँ पे रख दो, वो हमारे पास क्या हो जाएगा, वो इस वक्र का समीकरण हो जाएगा, वाई स्क्वायर बटे तीन equal to x square minus का वन। That's your वक्र का समीकरण, यही वक्र का समीकरण है, समझ गए। That's your वक्र का समीकरण। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये हमारा वक्र का समीकरण हो जाएगा। बात सबको यहां तक क्लियर है? तो ये बेसिक क्वेश्चन है जो वेरिएबल सेपरेबल के डायरेक्ट क्वेश्चन होते हैं, जो इस प्रकार के दिए जाएंगे जिनको आराम से सेपरेट करो। कुछ भाषा संबंधी क्वेश्चन होते हैं जैसे कि ये है। अब आगे जो क्वेश्चंस हैं ये सारे भाषा संबंधी ही क्वेश्चन है। तो इसी प्रकार हम ये भाषा संबंधी पहले क्वेश्चंस लगाएंगे, फिर हम सब घाती पे चलेंगे और फिर हम धीरे धीरे उस पे चलेंगे। तो थोड़ा सा अभी आगे लॉन्ग क्वेश्चन भी बनने वाले हैं, अभी तो साठ वाला पार्ट कंप्लीट हुआ है लगभग। अब यहाँ से क्वेश्चन थोड़े थोड़े बड़े होते चले जाएंगे, अच्छे क्वेश्चन होते जाएंगे। बस ऐसे ही मन से देखते रहो, सारी चीजें आपको क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन कौन सा है, उन्नीस नंबर हमें क्वेश्चन दिया गया है, ठीक है। अब इस क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो इसमें कह रहा है कि एक गोलाकार गुब्बारे का आयतन जिसे हवा भरकर फुलाया जा रहा है स्थिर गति से बदल रहा है। यदि आरंभ में इस गुब्बारे की त्रिज्या तीन इकाई है और तीन सेकंड बाद छह इकाई है तो एक सेकंड बाद उस गुब्बारे की त्रिज्या ज्ञात कीजिए, ठीक है। अब ये भाषा संबंधी जो क्वेश्चंस होते हैं, अच्छे क्वेश्चंस होते हैं, इसमें सबसे इंपॉर्टेंट बात है क्वेश्चन को एक से दो बार और तीन बार कम से कम पढ़ने की कोशिश करो। स्टार्टिंग में कह रहा है कि एक गोलेकार गुब्बारे के आयतन की बात हो रही है। गोलेकार गुब्बारा के आयतन की बात करें तो गोलाकार है तो गोले का आयतन हम v बराबर जानते हैं कि चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, उसका उपयोग कहीं ना कहीं आएगा। ये हम इस टाइप के क्वेश्चन हम लोगों ने वहां भी किए थे जब हमने अवकलज के अनुप्रयोग किए थे, तो राशियों में परिवर्तन की दर पर भी एक गोला का बहुत अच्छा क्वेश्चन बनता है वहां पर भी। अब इसे हवा भरकर फुलाया जा रहा, कोई दिक्कत नहीं। आगे कह रहा आरंभ में, आरंभ में जो लिखा, जैसे आप फिजिक्स में भी क्वेश्चन सॉल्व करते होंगे कि आरंभ में व्यक्ति की जो चाल थी वो तीन मीटर पर सेकेंड थी, दस सेकेंड बाद इतनी हो गई, तो आरंभ में जब लेते हैं तो क्या लेते हैं, टी बराबर जीरो। यही कंडीशंस हमें निकालनी है इस क्वेश्चन में। देखो कैसे निकालेंगे। इस क्वेश्चन में आरंभ में बात कर रहा है, मतलब कि टी बराबर जीरो पर इस गुब्बारे की त्रिज्या जो थी आर बराबर वो कितनी थी, तीन इकाई की थी, ठीक। इसके बाद इसने कहा तीन सेकंड बाद, मतलब टी बराबर जब तीन सेकंड बाद की बात कर रहा है तो आर जो हमारे पास था वो हमारे पास कितना हो गया, वो हमारे पास छह इकाई हो गया। तो कह रहा है टी सेकंड बाद, मतलब जब टी बराबर टी सेकंड बाद, मतलब जब ये जो हमारे पास समय जो चल रहा है ये अगर टी सेकेंड बाद, टी बराबर टी के बाद आर कितना होगा, इस गुब्बारे की त्रिज्या कितनी होगी, वो हमसे यहां से निकालने को कह रहा है। अच्छा प्रश्न है यहां पर, ठीक। सबसे समझने की इंपॉर्टेंट बात यह है कि कह रहा है इसका आयतन जो है वो स्थिर गति से बदल रहा है। स्थिर गति से बदलने का मतलब यह है कि मान लो इनिशियल में कह रहा था त्रिज्या इसकी तीन सेंटीमीटर की थी, पहले तीन सेंटीमीटर की थी, ठीक। फिर जब टी बराबर तीन हुआ तो छह सेंटीमीटर हो गई, तीन बार जब तीन से, तीन सेकंड और बीत गए तो ये छह सेंटीमीटर हो गए। मतलब यहां से तीन सेंटीमीटर का था, अगले तीन अगले तीन सेकंड में तीन सेकंड का तीन मीटर का और परिवर्तन आ गया कि स्टार्टिंग में जीरो पर ये तीन सेंटीमीटर की थी, बाद में ये छह की हो गई, मतलब तीन सेंटीमीटर का एक प्रकार से परिवर्तन आ गया अगर सेंटीमीटर में त्रिज्या ले लें। मतलब अगले स्थिर है, अगले तीन सेकंड बाद फिर से तीन सेंटीमीटर का परिवर्तन आएगा, अगले तीन सेकंड बाद फिर से तीन सेंटीमीटर का परिवर्तन आएगा। मतलब जो त्रिज्या ये बढ़ रही है ना, एक कांस्टेंट वे में बढ़ रही है कि हर तीन सेकंड बाद तीन सेकंड का ही, तीन सेंटीमीटर का ही आगे का परिवर्तन आ रहा है, जो भी परिवर्तन आ रहा है एक स्थिर में। ऐसा नहीं है कि एक सेकंड अगर तीन सेकंड बाद अगली तीन सेकंड में मान लो तीन सेकंड में तीन सेंटीमीटर बढ़ी थी और अगले तीन सेंटीमीटर में फिर दस सेंटीमीटर बढ़ जाए, फिर अगले में पंद्रह बढ़ जाए, कुछ भी ऐसा अनियमित रूप में नहीं चल रहा है। कह रहा है स्थिर गति से बदल रहा है, मतलब एक कांस्टेंट रूप में क्या हो रहा है, इसमें परिवर्तन हो रहा है। हमेशा यही बात हमें याद रखनी, क्वेश्चन को पढ़ते टाइम यही ध्यान रखना है कि क्वेश्चन में दिया क्या है। अब इसके अकॉर्डिंग हम लिख सकते हैं कि जो आयतन में परिवर्तन हो रहा है, आयतन में जो परिवर्तन हो रहा है वो समय के सापेक्ष हो रहा है, तो डीवी बटे dt लिखेंगे। डीवी बटे dt क्यों? क्योंकि आयतन में जो परिवर्तन ले रहे हैं वो समय के सापेक्ष ले रहे हैं, तो आयतन में परिवर्तन जो हो रहा है वो हमारे पास समय के सापेक्ष कांस्टेंट है। के जो है ये हमारे पास क्या है, स्थिर है। स्थिर मतलब स्थिरांक जो लेते हो, नियतांक जो लेते हो, मतलब कांस्टेंट है। इसको मैं के सिर्फ लिख रहा हूं तो यहां पर के ही लिखना इंपॉर्टेंट है कि के लिख दो, के कोई भी कांस्टेंट हो सकता है, वहां से के से कोई लेना देना नहीं, के एक कांस्टेंट वैल्यू। बस यही क्वेश्चन में गिवन था कि यहां से स्थिर गति से ये बदल रहा है, तो आयतन में जब परिवर्तन हो रहा है समय के सापेक्ष तो ये के के बराबर है, एक कांस्टेंट के मान के बराबर है। हमेशा मान जो होगा, जो इस, जो ये बदलेगा, परिवर्तन जो होगा आयतन में, वो एक फिक्स रूप में, अनियमित रूप से नहीं, हर तीन सेकंड में इतना ही परिवर्तन हो रहा है, तो इसलिए हमने इसको के लगा लिया कांस्टेंट। अब क्या करो, आगे काम स्टार्ट करते हैं अपना। मान लो मैं यहां से क्या करता हूं, डीवी बटे dt equal to के हो गया। वी की वैल्यू आपको पता है कि आयतन जो होता है गोले का, v बराबर वो चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, पता है ना। V की वैल्यू रख दो यहां पर, तो d बटे dt, v की हमने वैल्यू रखी चार बटे तीन पाई आर क्यूब बराबर हो गया k के। इसका हम यहां से डिफ्रेंसिएशन अगर कर दें तो चार बटे तीन पाई तो कांस्टेंट है, आर क्यूब का टी के सापेक्ष कर रहे हैं तो ये हो गया थ्री आर स्क्वायर और d r by d t आ गया, बराबर में हमारे पास क्या चल रहा है, के चल रहा है। ठीक, कोई दिक्कत तो नहीं आता। अब आगे चलते हैं। अब यहां से अगर देखें ध्यान से देखना, चार बटे तीन पाई था, तीन से तीन तो ये कट जाएगा, कोई दिक्कत नहीं। तो बचा क्या इधर, चार पाई आर स्क्वायर बचा। dt को उस साइड ले चलते हैं, इधर लिख लिया चार पाई आर स्क्वायर और dr इधर रहने दिया, dt को उस साइड ले गया, तो ये हो गया k dt। दोनों पक्षों का समाकलन कर दो, समाकलन कर देते हैं, यहां से समाकलन, यहां से समाकलन। Four pi r square constant है, बाहर आ गया। dr का आपको पता है कि केवल डी, अगर हम यहां से आर स्क्वायर क्यों बाहर ले लिया, फोर पाई कांस्टेंट है तो फोर पाई हमने बाहर ले लिया। आर स्क्वायर का आपको पता है कि ये हो जाएगा आर क्यूब बाई थ्री, ठीक, इक्वल टू के का हमारे पास क्या हो जाएगा, के कांस्टेंट है, के बाहर आ जाएगा, dt का हो जाएगा टी, ठीक, और प्लस में एक सी कांस्टेंट लगा लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। तो ये हमारे पास आ गया four pi r cube upon three equal to K T plus C. इसको मैंने समीकरण एक दे दिया, ध्यान से समझना आप। ये एक प्रकार से इस जो इस ये कंडीशन जो दी गई थी इसका व्यापक हल निकल आया। अब अलग अलग में हमें मान दिए गए, मतलब कि एक प्रकार से अब विशिष्ट हल की तरफ हम चल रहे हैं कि एक प्रकार से हमें t की कुछ स्पेसिफिक वैल्यू दी गई, उस पर r का मान कुछ अलग है, t की कुछ वैल्यू के लिए r का मान कुछ अलग है, और t के लिए हमें यहां पर r का मान निकालना है। एक प्रकार से यहां पर जब ये t है, t के लिए हमें r का कुछ मान निकालना है कि t second पर r का मान क्या होगा, वो हमें कंडीशन बतानी है। पहली कंडीशन हम यूज करते हैं, t बराबर जीरो पर r का मान तीन है, यहां पे रखते हैं t बराबर जीरो r बराबर तीन रखो पहली इक्वेशन में, यहां से लिखते हैं t बराबर जीरो पर r बराबर तीन, वैल्यू रखते हैं। देखना t बराबर r बराबर कितना है, तीन रख दो, तो फोर पाई ये हो जाएगा तीन का क्यूब बटे तीन इक्वल टू टी की वैल्यू तो जीरो है तो k zero हो जाएगा और प्लस का c। यहां से एक तीन तो कैंसिल हो जाएगा, मतलब बचेगा तीन त्रिका नौ, नौ चौको छत्तीस पाई, तो यहां से छत्तीस पाई बराबर कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा, ये तो जीरो हो गया, c, c की वैल्यू आ गई छत्तीस पाई। अब इस c की वैल्यू को समीकरण एक में रख दो, c की वैल्यू को समीकरण एक में रख देते हैं, ठीक ठीक, c की वैल्यू उठाओ इस समीकरण एक में रखो, ये हो जाएगा four pi r cube upon three equal to K T plus का छत्तीस पाई। अब दूसरी कंडीशन का उपयोग करेंगे, ये आ गया हमारे पास c की वैल्यू हमने वहां पर पुट कर दी, जो कांस्टेंट जहां c हमने लगाया था उसकी वैल्यू तो निकाल ली। अभी भी हमें k का मान नहीं पता, k की वैल्यू और हमें चाहिए, तो k की वैल्यू के लिए क्या करो, सेकंड कंडीशन का यूज करो, t बराबर तीन r बराबर छह। अगर हम t बराबर तीन रखेंगे और r बराबर छह रखेंगे तो यहां से हम k की वैल्यू निकाल पाएंगे। देखो रखते हैं, अब हम रखते हैं सेकेंड कंडीशन में t बराबर तीन पर r बराबर कितना है छह, रखो, यहां से आ जाएगा t बराबर तीन रखेंगे r बराबर छह, तो छह का क्यूब हो जाएगा बटे में तीन, k की वैल्यू तो निकालनी है, t की जगह तीन रख दो, थ्री के हो गया, ये छत्तीस पाई तो चल ही रहा है।
ये कितना हो जाएगा, छह चरंग छत्तीस, छह का दो सौ सोलह, ये हो गया दो सौ सोलह बटे तीन बराबर थ्री के प्लस का छत्तीस पाई। तीन से इसको काटो कटेगा, तीन सत्ते इक्कीस, तीन दूना छः, चार दूना आठ, चार सत्ते अट्ठाईस, तो दो सौ अट्ठासी पाई हो गया ये बराबर थ्री के प्लस का छत्तीस पाई। तो के की वैल्यू यहां से निकाल लेते हैं, छत्तीस पाई से और कम कर दो तो दो सौ अट्ठासी पाई माइनस छत्तीस पाई बराबर थ्री के, कितना आ जाएगा, आठ से छः चले गए तो ये सर दो आ जाएगा, आठ से तीन चले गए तो पाँच आ जाएगा, मतलब दो सौ बावन पाई आ जाएगा। दो सौ बावन पाई बराबर थ्री के। तो यहाँ से अगर के की वैल्यू निकालना चाहें तो दो सौ बावन पाई बटे का तीन, दिख रहा है ना नीचे इतना, कोई दिक्कत नहीं, दिख रहा होगा। अब के की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी, तिरवठ चौबीस और एक बचेगा, तीन चौको बारह, चौरासी पाई आ जाएगी। तो के की वैल्यू हमारे पास कितनी आ गई, चौरासी पाई। अब इस के की वैल्यू को फिर से समीकरण कहाँ रख दोगे, इस समीकरण जो दूसरा समीकरण बना था अपना, दूसरा समीकरण कहाँ जब लिखा था, ये समीकरण दो, इसको समीकरण दो दे दो। के की वैल्यू आप समीकरण में दो में रख दो, आपको आंसर मिल जाएगा आराम से, देखना। अब के की वैल्यू हम रखते हैं यहाँ पर four pi r cube upon three, यहां से हो जाएगा four pi r cube upon three equal to K T. K की जगह क्या रखोगे आप, चौरासी पाई, चौरासी पाई ए टी, हाँ के की जगह बराबर टी इंटू टी और प्लस का छत्तीस पाई। यहां से टी की वैल्यू तुम्हें निकालनी है, अब टी की वैल्यू यहां से आराम से निकल आएगी, सारी वैल्यू तुमने रख दी, आपने के की वैल्यू जो निकाली वो यहां पर समीकरण दो में पुट कर दी। यहां पे लिख देते हैं समीकरण दो से, क्योंकि हमें वैल्यू किसकी चाहिए, हमें टी पर वैल्यू चाहिए, टी सेकेंड पर आर की वैल्यू चाहिए। अच्छा यहां से आर की वैल्यू निकालनी है, टी का तो टी सेकेंड तो हम रखे ही है, टी सेकेंड पे हमें आर का मान चाहिए, तो अब आर की वैल्यू यहां से निकल आएगी। एक काम करो, जो कॉमन मिल रहा है वो कॉमन ले लो, फोर पाई पाई इधर से कैंसिल हो जाएगा, ऐसा करो इधर से फोर पाई फिर उसे कॉमन ले लो, इधर से हमने क्या किया फोर पाई कॉमन निकाल लिया, तो कितना हो जाएगा ये चार दूना आठ, चार एकम चार, ठीक, ये टी बचेगा और ये बचेगा चार नौ या छत्तीस। फोर पाई से फोर पाई का काम खत्म कर दो, तो आर क्यूब बराबर कितना आ जाएगा, तीन से गुणा कर दो तो इक्कीस तिया तिरसठ टी और नौ को नौ नौ अठारह नौ तिया सत्ताईस, सत्ताईस हो जाएगा, तो आर बराबर क्या आ जाएगा तिरसठ टी प्लस का सत्ताईस की घात एक बटे तीन। That's your answer, बस यही आंसर है। टी सेकेंड पर आर क्या होगी, त्रिज्या क्या होगी, वो निकल आएगा। अब यहाँ पे टी का मान तुम बदलते रहो, सब मान आपको मिलते रहेंगे। आप टी बराबर जीरो रखोगे, आर का मान तुम्हें तीन मिल जाएगा। देखो टी बराबर जीरो रखोगे, देखो यहाँ पे देखो ये लिखा है टी बराबर जीरो पर आर का मान तीन है। आप टी बराबर यहाँ पे जीरो रखो, सत्ताईस की घात एक बटे तीन, तीन ही तो आएगा, तो तीन तीन का नौ तीन सत्ताईस होता है, तो तीन आ जाएगा। आप टी की वैल्यू तीन रखोगे, आर की वैल्यू छह आ जाएगी। अब किसी भी सबके लिए ये मान सेटिस्फाइड हो गया। अब टी की वैल्यू परिवर्तित करते रहो, तुम्हें त्रिज्या मिलती जाएगी कि अगले सेकंड में कितना परिवर्तन आ रहा है उस गुब्बारे में हवा भरने से, तो परिवर्तन तुम्हें यहां से मिलता रहेगा। That's your answer.
अच्छा क्वेश्चन था, मैं एक बार रिपीट कर देता हूं। इस पैटर्न पर काफी क्वेश्चंस हैं, एक दो क्वेश्चन अभी और हम लोग करेंगे, क्योंकि ऐसा क्वेश्चन है इसमें कि आपको सिर्फ कंडीशन बनानी है। कंडीशन यहाँ पे क्वेश्चन में गिवन होगी, आप क्वेश्चन पढ़ो, कंडीशन बनाओ। कह रहा होगा कि गुब्बारे में तीन इकाई की त्रिज्या है प्रारंभ में, तो प्रारंभ में जीरो पर तीन थी, तीन सेकेंड बाद छह हो गए, तीन सेकेंड बाद छह हो गए, तो कह रहा टी सेकेंड बाद कितनी होगी वो हमें बतानी थी। इसने एक बात जो ये लिखी है बहुत इंपॉर्टेंट बात थी कि स्थिर गति से बदल रहा है ये। स्थिर गति से बदलने का मतलब ही यही है कि इसकी आयतन में परिवर्तन की जो रेट है, अगर हम देखें इसके वॉल्यूम में जो चेंज आ रहा है, रेट ऑफ चेंज है, वो कांस्टेंट है। डीवी बाई डी टी जो है ये हमारे पास क्या है, कांस्टेंट है, ये हमारे पास कांस्टेंट है, ठीक, ये हमारे पास कांस्टेंट है, और उसी के अकॉर्डिंग पूरा क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा तुम्हारा। बस उसी का यूज किया, ये एक इक्वेशन बनाई, फिर ये अलग अलग कंडीशन पे सारी वैल्यू दी गई, क्योंकि अननोन देखो तुम्हारे पास कितने हैं, हमें टी भी निकालना पड़ेगा एक बार जहां पे यूज हो रहा है, आर भी निकाला है, आर निकालना ही है, फिर उसके बाद उसी के अकॉर्डिंग हमने सारी वैल्यू सॉल्व, क्योंकि सी भी निकालना पड़ेगा और के भी निकालना पड़ेगा। सी भी कांस्टेंट है और के तो एक हमने स्थिरांक लिया था, तो सी के निकालने के लिए हमें ये वैल्यू दी गई थी। एक बार हमने एक जगह सी निकाला पहली इक्वेशन में, यहां पर एक बार के निकाला, सी और के की वैल्यू जब वहां पे रख दोगे आंसर आ जाएगा। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। सेम इसी पैटर्न का अगला क्वेश्चन है। देखो अगला क्वेश्चन देखो क्या कह रहा है, कह रहा है कि किसी बैंक में मूलधन में की वृद्धि जो है वो पांच प्रतिशत वार्षिक दर से होती है। आगे लिखा है इस बैंक में एक हजार रुपए जमा कराए जाए जाते हैं, ज्ञात कीजिए कि दस वर्ष बाद राशि कितनी होगी। ई की पावर की कुछ वैल्यू दी गई है जो यूज आने वाली है इस क्वेश्चन में। ऐसा क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक्सरसाइज में भी है, शायद एक उदाहरण में भी दिया गया है ऐसा क्वेश्चन। देखो कैसे करना है इस क्वेश्चन। कह रहा है किसी बैंक में मूलधन की जो वृद्धि है वो पांच प्रतिशत वार्षिक है। मतलब मूलधन जब आप जमा करते हैं, प्रिंसिपल अमाउंट जो जमा करते हैं, मान लेते हैं यहाँ पे लिखते हैं माना मूलधन बराबर, मूलधन को कुछ मान लेते हैं, मूलधन बराबर पी मान लेते हैं, प्रिंसिपल अमाउंट होता है, तो हमने यहाँ पे पी मान लिया। कह रहा है कि मूलधन में जो परिवर्तन की दर है, वार्षिक परिवर्तन की दर, मतलब कि डीपी बटे डीटी, ठीक, वार्षिक परिवर्तन की दर, समय के सापेक्ष परिवर्तन की दर देखना है, वार्षिक मतलब मूलधन में वो कितनी है, पांच प्रतिशत की है। पांच प्रतिशत की है मतलब कि एक प्रकार से पी का पांच प्रतिशत, तो पी का पांच प्रतिशत मतलब पी पांच गुणे गुणे पांच बटे सौ, यही तो होगा, क्योंकि देखो मूलधन हमारे पास पी है और इसमें पांच प्रतिशत की वृद्धि होगी। अगर मान लो तुम ऐसे सोचो, अगर मान लो तुमने सौ रुपए जमा किए, सीधी सी बात ये, और एक साल बाद तुम्हें इसका पांच प्रतिशत मिलता है, मतलब पांच प्रतिशत की इसमें वृद्धि होती है, तो सौ का पांच प्रतिशत मतलब इसी मूलधन पे ही वृद्धि होती है ना, जितना जमा किया उसका पांच प्रतिशत मिलता है ना, तो यहां से तुमने जमा किया, इस हिसाब से तुम्हें पांच रुपए अगले साल ज्यादा मिलेंगे, तो इसमें पांच रुपए जोड़ देंगे तो कितने मिलेंगे, एक सौ पांच। सीधी सी बात यह है कि मतलब तुमने बैंक में सौ रुपए जमा किए, और सौ रुपए जमा करिए तो बेसिक मतलब आप सीखे हैं नाइन टेंथ में एट्थ शायद पढ़ाया जाता था। जब आपने सौ रुपए जमा किए उस पर पांच प्रतिशत का वार्षिक ब्याज में मिल रहा है तुम्हें। वार्षिक ब्याज मिलने का मतलब यह है कि एक साल में उसमें पांच प्रतिशत रुपए और ऐड होके मिलेंगे, तो सौ जितना अमाउंट जमा करोगे उतना मिलेगा, उतने का मिलेगा। तो जमा जो किया है वो मूलधन है, तो सौ रुपए मान लो जमा किया तो सौ का पांच प्रतिशत वो कितना हो गया, पांच रुपए। तो पांच रुपए इसमें जुड़कर पहले सौ जमा किए थे, पांच और जुड़कर एक सौ पांच रुपए तुम्हें अगले साल मिल जाएंगे। तो वही हमने लिखा कि जो मूलधन में परिवर्तन की दर है वो मूलधन में कितना हो रहा है, पांच प्रतिशत वृद्धि हो रही है, तो इस मूलधन में हमने पांच प्रतिशत की वृद्धि कर दी, पी इंटू पांच बटे सौ हो गया। ठीक, ये बात क्लियर है ना सभी को, कोई डाउट तो नहीं यहां से। अब अगर हम बात करें, ये हो गई, अरे भाई ये हो गई बीस, मतलब कि यहां से आ गया डीपी बटे dt बराबर पी बटे बीस। ठीक, कोई दिक्कत नहीं। मान लो हम बीस को इधर ले आए, देखो अब बीस को इधर ले आए या पी को इधर ले आओ, बीस को उधर ही रहने दो, हम इसका वो करते हैं। तो यहां से पी को तुम इधर ले आए तो डीपी, पी को हमने नीचे ले आए, ये हमारे पास हो गया एक बटे बीस, dt उस साइड चला गया। दोनों पक्षों का हमने फिर समाकलन किया, बीस को हमने यहीं रखा, पी को इधर ले आया तो डीपी अपॉन पी जो हो जाएगा ये लॉग पी हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, इक्वल टू ये हमारे पास कितना हो जाएगा वन अपॉन ट्वेंटी तो कांस्टेंट है, ये सर हो जाएगा टी, ठीक, क्योंकि dt का क्या हो जाएगा टी, कोई दिक्कत नहीं। या बीस को भी इधर ही ले लेते, क्या करना है, देखो एक काम करो बीस को भी इधर ही लिख लो तो आसान रहेगा, क्या करना उधर लिख के, बीस को भी इधर ही ले लो। यहां से हमने बीस को इधर ले लिया, पी को भी इधर ले लिया, तो बीस डीपी अपॉन पी, सिर्फ dt को उस साइड ले गए तो ये dt हो गया। अब दोनों पक्षों का तुमने समाकलन कर दिया, बीस कांस्टेंट है बाहर ले लो, ये हो गया लॉग पी बराबर हो गया ये हमारे पास टी और कांस्टेंट आ गया सी। ये हमारे पास फिर से एक व्यापक समीकरण हमने बना लिया, जैसे हमने पिछली बार बनाया था जब आयतन हमारा कांस्टेंट था, उस प्रकार की एक कंडीशन बनाई थी, ये हमने कंडीशन बना ली थी वहां पर, ये ऐसे हमने एक कंडीशन यहां पर बना ली, इसको समीकरण एक दे दो। आगे देखो क्या क्या कंडीशन है तुम्हें दी गई है, जो केसेस दिए गए हैं, क्योंकि हमें कांस्टेंट के मान निकालने पड़ेंगे, सी का मान निकालना ही पड़ेगा, कैसे निकलेगा उसके लिए तुम्हें कंडीशन दी गई। सेम इसी पैटर्न का क्वेश्चन है, कह रहा है कि एक बैंक में जब एक हजार रुपए जमा कराए, जमा कराने वाला अमाउंट क्या होता है, जो हमारे पास प्रिंसिपल अमाउंट होता है, जमा करने वाला अमाउंट जो होता है वो प्रिंसिपल अमाउंट होता है सर। तो प्रिंसिपल अमाउंट तुमने कितना जमा किया सर, जब हमने P बराबर एक हजार रुपए जमा किए, ठीक, कितना इस बैंक में एक हजार रुपए जमा किए, मतलब प्रारंभ में जमा किए, तो T बराबर जीरो पर तुमने एक हजार रुपए जमा किए, ठीक, सीधी सी बात है। आरंभ में, अरे जब स्टार्टिंग में तो समय थोड़ा कुछ बीता था, स्टार्टिंग में जमा कर दिए, तो T बराबर जीरो पर एक हजार। फिर कह रहा है दस वर्ष पश्चात, तो कह रहा है T बराबर जब दस वर्ष हो गए तो यह कितनी राशि हो जाएगी, ये P का अमाउंट कितना हो जाएगा, ये हमसे पूछ रहा है। सीधी सी बात है, जब T बराबर दस साल बीत जाएंगे तो अमाउंट कितना हो जाएगा पूछ रहा है। इनिशियली जो उसने था आरंभ में उसने एक हजार रुपए जमा किए थे, वही कंडीशन फॉलो करते हैं। पहली कंडीशन लिखते हैं क्या, कि T बराबर जीरो पर P बराबर हमारे पास एक हजार रुपए हमने जमा किए थे बैंक में। रखो इसमें वैल्यू समीकरण एक से, समीकरण एक में रखो, P की जगह एक हजार और T की जगह जीरो, C की वैल्यू आराम से आ जाएगी बीस लॉग P की जगह तुमने रखा है एक हजार, T की वैल्यू जीरो, C की वैल्यू आ गई, तो C बराबर क्या आ गया ट्वेंटी लॉग वन थाउजेंड। यहीं पे छोड़ दो, कोई दिक्कत नहीं, C की वैल्यू आ गई ट्वेंटी लॉग वन थाउजेंड। C की वैल्यू समीकरण एक में उठा के रख दो, समीकरण एक से रख दो, C की वैल्यू रखोगे तो क्या हो जाएगा twenty log P equal to T plus twenty log one thousand, ठीक, ये यहां से आ जाएगा। अब एक काम करते हैं, T की वैल्यू यहां से निकाल लेते हैं, क्या दिक्कत है, इसको इधर लाना पड़ेगा, लाते हैं तो ये हो जाएगा ट्वेंटी लॉग पी माइनस, इसको इधर ले आओ ट्वेंटी लॉग वन थाउजेंड और इक्वल टू हमारे पास बचेगा टी। ये हमें पता है एम ये ट्वेंटी कॉमन हो जाएगा और ये फिर बचेगा log m minus log n, तो ट्वेंटी लॉग ये हो जाएगा पी बटे वन थाउजेंड, ठीक, इक्वल टू हमारे पास क्या बचा, इक्वल टू हमारे पास टी बचा। अब एक काम करो, सिंपल सी बात ये है, अब तुम्हारे पास देखो c की वैल्यू भी है, t की वैल्यू भी है, c की वैल्यू भी रख दो और t की वैल्यू भी रख दो, आराम से तुम्हारे पास p का मान निकल आएगा। अब c और t दोनों वैल्यू आपके पास आ गई, ठीक, क्योंकि हमें पता है। अब t बराबर दस पे निकालना है तो t बराबर दस रख देते हैं, ऐसा करते हैं पहले t बराबर दस रख देते हैं, क्योंकि t बराबर भी तो दस रखना है। अब t बराबर दस पे वैल्यू निकालनी है तो ये हो जाएगा ट्वेंटी लॉग p बटे वन थाउजेंड और इक्वल टू यहाँ पर है टेन, ठीक। तो यहाँ से ऐसा करो, पहले यहीं से आ जाएगी यार p की वैल्यू, p upon one thousand, ये हो गया दस, बीस को इधर ले आए बटे बीस, जीरो से जीरो कट गया, तो ये आ गया लॉग p upon one thousand, ये एक बटे दो हो गया जीरो दशमलव पाँच। अब एक प्रॉपर्टी तुम्हें लॉग की यूज करनी, लॉग की प्रॉपर्टी कौन सी लगने वाली है यहाँ पर, यहाँ पे ये समझो, जब क्या होता है, मैं यहाँ पे लिख देता हूं पहले कि लॉग ए बेस बी बराबर मान लो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर पी है। तो अगर हमें लॉग को उस साइड भेजना है या लॉग को हटाना है तो हम इसको लिख सकते हैं, यहाँ से आप डायरेक्टली लिख सकते हो ए बराबर बी की पावर पी, जो इसके बेस में होता है उसकी पावर में चढ़ जाता है इधर वाला, मतलब इसके बेस में यहाँ पर क्या है, क्योंकि लॉग नेचुरल है तो इसके बेस में ई, तो ई की पावर आ जाएगा जीरो दशमलव पांच और ये नीचे आ जाएगा पी बटे एक हजार। तो लॉग पी बटे यहाँ से लॉग हटाओगे तो क्या हो जाएगा, ई की ई उधर जाएगा तो ई की पावर में ये आ जाएगा, जैसे बी यहाँ से था बी इधर आ गया, इसकी पावर में चढ़ गया जो इधर साइड लिखा था, तो बी की पावर पी और यहाँ पर ए। तो ये प्रॉपर्टी एक जगह लिख लेना, फिर इसके अकॉर्डिंग ही ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। मैं इसको ऊपर लिख देता, वैसे कर दूं शॉर्ट में क्या, मान लो यहाँ पे लिख लो तुम भाई साइड में अगर लिखना चाहो तो याद रखना, ठीक है। ये प्रॉपर्टी है, इसको डिफरेंट उससे कर देते हैं, ठीक है। ये इधर लिखिए, ब्लू से लिखिए, दिख रही होगी साइड में उसी के। अब देखो यहाँ पे क्या करो, ये हो गया हमारे पास p बटे वन थाउजेंड इक्वल टू ई की पावर जीरो दशमलव पाँच, ये इधर चला गया, ई की पावर जीरो दशमलव पाँच की वैल्यू तुम्हें दी गई है, तो p बटे वन थाउजेंड इक्वल टू एक दशमलव छः चार आठ, p की वैल्यू आ गई, एक हज़ार से गुणा हो जाएगा तो सोलह अड़तालीस आ जाएगी, तीन जीरो बाद दशमलव लगा तो सोलह अड़तालीस रुपये आ जाएगी, रुपये लगा लेना, दैट्स योर आंसर. मैं इसको एक बार रिपीट कर देता हूँ, थोड़ा सा कंफ्यूजन हुआ था बीच में। देखो इसमें क्वेश्चन में मैंने क्या किया, काम वही हुआ है एकदम आसान सा। इस बार मूलधन हमने पी माना और उसने एक चीज बोली कि पांच प्रतिशत वार्षिक दर से इसमें क्या होती है, वार्षिक दर से होती है, इसमें जो मूलधन में वृद्धि होती है वो पांच परसेंट वार्षिक दर से होती है। तो मूलधन में जो दर थी वो वार्षिक दर थी, वृद्धि थी वो पांच परसेंट थी, तो पांच बटे सौ लिख गुणा कर दिया तो पी बटे बीस आ गई, यहाँ से एक कंडीशन मिल गई। और इस समय में परिवर्तन हो रहा मूलधन के सापेक्ष, अरे मूलधन में समय के सापेक्ष, तो हमने डी टी उस साइड भेज दिया, बीस इधर आ गया, पी इधर आ गया, इसका हमने डिफरेंस समाकलन कर दिया, ये एक हमें यहाँ से समीकरण प्राप्त हो गई। जब ये तुम्हें समीकरण मिल गई, इस समीकरण में तुम्हें क्या चाहिए, सबसे पहले तो हमें सी चाहिए। जब सी की वैल्यू रखेंगे तभी हम सी हम रखेंगे और टी जब रखेंगे तब हमें पी की वैल्यू मिलेगी। सी, टी और पी तीन अननोन, हमें निकालना पी है, हमें निकालना पी, हमें दिया गया टी बराबर जीरो पर एक हजार है और टी बराबर दस पर निकालना है, टी बराबर दस पे वैल्यू निकालनी है। तो हमने सी की वैल्यू निकालने के लिए पहली कंडीशन का यूज किया, हमने टी बराबर जीरो रखा और पी बराबर एक हजार रखा, तो पी बराबर एक हजार और टी बराबर जीरो रखने पर सी की वैल्यू मिल गई। अब सी की वैल्यू उठा के फिर से हमने यहाँ रख दी। अब टी बराबर टेन पर हमें पी का मान चाहिए, ये वैल्यू आई, हमने इसको इधर लाया, इसको सॉल्व किया। अब टी बराबर यहाँ पे आ गया ये, अब टी बराबर वैल्यू हमें सेकेंड कंडीशन से देखो तो टी बराबर यहाँ पे दिया गया, यहाँ पे लिख देते हैं टी बराबर टेन पर, टी बराबर जब हमने टेन यहाँ पर रखा तो हमने इसको सॉल्व किया कि बीस को इधर ले गए तो एक बटे बीस हो गया, मतलब कि एक बटे दस बटे बीस, जीरो दशमलव पाँच, ये पावर चेंज कर ली, ई की पावर जीरो दशमलव पाँच की वैल्यू क्वेश्चन में गिवन थी, ये हमने रख दिया, आंसर आ गया, दैट्स योर आंसर. अच्छा क्वेश्चन है, तो ये क्वेश्चन है भाषा संबंधी जो कि इंपॉर्टेंट है यार, बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखना, क्योंकि इसी वजह से ये क्वेश्चंस पे मैं थोड़ा ज़्यादा फोकस कर रहा हूँ। ये भी किया, ये भी किया, एक और मैं इसका क्वेश्चन करूंगा, है तो पाँच छः क्वेश्चन, लेकिन एक और कर दूंगा तो उससे आप सारे कॉन्फिडेंस और थोड़ा अच्छा सा बिल्ड हो जाएगा और आप जो भी क्वेश्चंस होंगे आराम से कर लोगे, ठीक है। जैसे ये क्वेश्चन और दिया गया है बाईस नंबर, क्या कह रहा है, थोड़ा स्पीड में ही चलेंगे। कह रहा है किसी जीवाणु समय में जीवाणुओं की संख्या जो है वो एक लाख है और दो घंटे में इसकी संख्या दस प्रतिशत की वृद्धि होती है, ठीक।
हम्म, ठीक है। कितने घंटे बाद जीवाणुओं की संख्या दो लाख हो जाएगी यदि जीवाणुओं की वृद्धि की दर उसमें उपस्थित संख्या के समानुपाती है। मान लेते हैं जीवाणुओं की संख्या हमने माना, पहले लिखते हैं, लिख लेते हैं, माना जीवाणुओं की संख्या कितनी है, x है। हमने मान लिया कि जीवाणुओं की जो संख्या है वो x है। ठीक, कंडीशन ये दी गई है कि आरंभ में इसमें एक लाख थे, मतलब कि वही आरंभ में, मतलब कि स्टार्टिंग में एक लाख थे, टी बराबर जीरो पर जो जीवाणुओं की संख्या थी वो हमारे पास एक लाख थी। ठीक, तीन दो पांच हो गए। अगले दो सेकंड में, ए, दो घंटे में टी बराबर जब दो घंटे बीत गए तो इसमें कितने हो गए, दस प्रतिशत की वृद्धि हो गई। दस प्रतिशत की वृद्धि मतलब एक लाख तो थे, ठीक, इसमें दस प्रतिशत की वृद्धि दस बटे सौ, ये दो जीरो कट गए, मतलब कि आ गया, यहां से आ गया तीन एक चार, दस हजार बढ़ गए। पहले एक लाख थे, उसमें दस प्रतिशत की वृद्धि हुई, मतलब दस हजार और बढ़ गए, तो आगे कितने हो जाएंगे, अब एक लाख में दस हजार जोड़ दो, सीधी सी बात ये, तीन दो पांच हो गए। अब इसमें तुमने दस हजार जोड़ दिए तो ये कितने आ जाएंगे, एक लाख दस हजार हो जाएंगे। सीधी सी बात ये है कि अगले ही दो घंटे में ये एक लाख दस हजार हो जाएंगे। ये बात तो क्लियर हुई, क्योंकि दस प्रतिशत की वृद्धि हुई है अगले दो घंटे में, दस प्रतिशत की वृद्धि मतलब दस हजार बढ़े, दस हजार आपने इसमें जोड़े तो एक लाख दस हजार हो गए। ठीक, तो टोटल अब कितने हो गए, एक लाख दस हजार। अब एक लाख दस हजार जब हो गए तो कह रहा है कि कितने घंटे बाद, टी कितने के बाद, कितने घंटों के बाद जो एक्स है, जीवाणुओं की जो संख्या है वो दो लाख हो जाएगी। ये आपसे पूछ रहा है कि ये दो लाख हो जाएगी। वही काम करना है। कंडीशन यहां से कैसे बनेगी, जैसे हर जगह कंडीशन बनाई है कि मूलधन पांच प्रतिशत दिया गया था, वहां पे स्थिर गति से वो वॉल्यूम बढ़ रहा था। यहां पर कंडीशन सबसे लास्ट लाइन में क्या दी गई है, देखो कंडीशन ये दी गई है कि यदि जीवाणुओं की वृद्धि की दर, जीवाणुओं में वृद्धि की दर क्या है, जीवाणुओं की संख्या x, उसमें वृद्धि की दर मतलब समय के सापेक्ष परिवर्तन हो रहा है जीवाणुओं की संख्या में, तो dx upon dt जो है उन वृद्धि की दर उनके उपस्थित संख्या के समानुपाती है। उपस्थित संख्या कितनी, जीवाणुओं की संख्या वो है x, इसके समानुपाती है, मतलब कि प्रोपोर्शनल है x के। ये बात हमें क्वेश्चन में गिवन है कि dx upon dt जो है वो x के प्रोपोर्शनल है, कि x के समानुपाती है, उसमें उपस्थित संख्याओं के जो जीवाणुओं की संख्या है उसके समानुपाती है, तो dx upon dt x। अब x proportional sign हटाओगे तो कोई कांस्टेंट लगाते हैं, ये तो हम लोग पढ़ते ही चले आ रहे हैं, तो dx upon dt equal to हो जाएगा kx। अब ये हमारे पास एक क्या बन गई, यहां से एक समीकरण, अवकल समीकरण बन गई। फिर से वही काम करोगे आप, क्या करोगे, यहां से मैं क्या करता हूं, x को नीचे लाया, t को उस साइड ले गया dt को, तो ये हो जाएगा dx upon x equal to हो गया k into D T. समाकलन कर दो, ये हो जाएगा log x ये हो जाएगा के टी और प्लस का सी। फिर से हमारे पास एक अवकल समीकरण हमें प्राप्त है, मतलब एक अवकल समीकरण से हमने एक समीकरण प्राप्त कर ली, log x plus k t plus c, ये हमारे पास एक समीकरण आ गया। आगे काम फिर से तुम्हारा वही शुरू हुआ, क्या, ये कंडीशन यूज करने का कि t बराबर जीरो रखो तब c की वैल्यू निकालो, x value तुम्हारे पास है तो तुम्हारे पास जब log x की वैल्यू तुमने एक लाख रखी, रख दें यहाँ पर, लिख दें पहले, लिख देते हैं भाई कंफ्यूज ना हो तुम लोग, कि x बराबर t बराबर जीरो पर x बराबर कितना है, x बराबर एक लाख, ठीक। अब यहाँ पे लिखो t की वैल्यू रखोगे log की, तो यहाँ पे log x की जगह हो गया एक लाख इक्वल टू के, t की वैल्यू तो है जीरो प्लस का c, तो यहाँ से c की वैल्यू तुम्हारे पास आ गई log एक लाख, ठीक, c की वैल्यू आ गई। दूसरी कंडीशन का उपयोग करेंगे अब। अब यह c की वैल्यू पहले रख देते हैं ना, c की वैल्यू यहाँ पर रख देते हैं आके समीकरण एक में, समीकरण एक भाई डाला है इसको, नहीं डाला है तो समीकरण एक डालो, समीकरण एक में यहाँ से रख देते हैं वैल्यू, समीकरण एक से, समीकरण एक में मैंने c की वैल्यू रखी तो क्या आ गया log x बराबर के टी प्लस सी आ गया log एक लाख, ठीक, तीन दो पाँच जीरो हो गए। अब अगली कंडीशन का उपयोग होएगा, कह रहा है t बराबर दो पर ये एक लाख दस हजार है, ठीक है। अब दूसरी कंडीशन का यूज करते हैं कि t बराबर दो पर x बराबर कितना है हमारे पास एक लाख दस हजार, यहां से k की वैल्यू निकलेगी, इकाई दहाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, ठीक रखो t बराबर दो रखोगे तो x की वैल्यू कितनी रखनी है एक लाख दस हजार, एक दो तीन चार जीरो इक्वल टू के, t की वैल्यू टू है तो टू के टू टी हो जाएगा यहाँ से, और प्लस का लॉग ये हो जाएगा पाँच जीरो एक दो तीन चार पाँच जीरो, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब एक काम करना पड़ेगा, इसको इस साइड लाना पड़ेगा, तो मान लो टू टी बराबर, इसको मान लो या ऐसे मान लो, कुछ भी मान लो, तो लॉग एक लाख दस हजार माइनस इसको इस साइड ले आए थे तो ये हो गया लॉग एक लाख, ठीक, हाँ ठीक। अब यहां से log m minus log n लगा लेते हैं, थोड़ा सिंप्लीफाई तो हो जाए, क्वेश्चन हमें लग रहा है गंदा सा आंसर आएगा, चलो कोई नहीं। टू टी बराबर हो गया लॉग m एक लाख दस हजार चार जीरो, नीचे एक दो तीन चार पाँच जीरो, चार जीरो से चार जीरो का काम खत्म हो जाएगा, ठीक। तो ये बचा टू टी बराबर लॉग ग्यारह बटे दस, ठीक, यही तो बचा। तो t बराबर अगर यहां से निकाल लें यार t की वैल्यू तो दी गई थी ना, t की जगह हमने k, k की जगह क्यों रखा, k की वैल्यू निकलेगी यार, क्या कर रहे हो भाई, यहाँ तो टू के होगा ना यार, t की वैल्यू तुम टू रखोगे तो टू के होगा ना, हम कह रहे हैं t की वैल्यू क्यों आ रही है, ये टू के है, टू के, टू के, ये टू के हो गया, ये भी टू के हो गया, तो k की वैल्यू यहां से आ गई वन अपॉन टू लॉग ग्यारह बटे दस, k की वैल्यू आ गई भाई। अब k की वैल्यू भी उठा के रख दो इस समीकरण में जहां c की वैल्यू रखी थी, ये यहाँ पर k की वैल्यू रख दो और x की वैल्यू तुम्हें पता है यहाँ पे दो लाख रखनी, तब t का मान क्या होगा निकालना पड़ेगा, अगले पेज पे चलना पड़ेगा, है पेज है भाई। अब चलते हैं, इसको समीकरण दो दे दो, इसको समीकरण दो दिया, समीकरण दो में k का मान रखते हैं, समीकरण दो से देखना, समीकरण दो से आंसर आने वाला है लास्ट स्टेप, वही क्वेश्चन फॉर्मेट सेम है यार, कर मैं वही रहा हूं जो अभी तक किया है, बस कैलकुलेशन थोड़ा लॉग वॉग में चलेगी तो थोड़ा देखने में भले अजीब सा लग सकता है, बाकी करना वही है, कुछ वैसा नहीं है। आप रखो, यहाँ पे हो गया लॉग x, तो x की वैल्यू अब पता है तुम्हारे पास कितनी रखनी है, x की वैल्यू तुम्हें पता है कितनी रखनी है, वाइट से लॉग x की वैल्यू कितनी रखनी है अब दो लाख पे, तो x की वैल्यू जो तुमने दो लाख रखी, दो दो चार एक पांच, तब तुम्हें क्या मिलेगा, तब तुम्हें मिलेगा k, k हमारे पास कितना आया है, k हमने रख देते हैं वन अपॉन टू लॉग ग्यारह बटे दस, ठीक, और फिर क्या है हमारे पास इंटू टी, टी की वैल्यू तो हमें निकालनी है, k इंटू टी प्लस का लॉग एक लाख तीन चार एक पांच, ठीक। अब यहां से टी की वैल्यू चाहिए, सॉल्व कर लो, कोई दिक्कत नहीं, इसको नीचे ले आएंगे अब टी, तो लॉग एम अपॉन एन लगेगा जो, वो जब ये इधर आएगा माइनस का हो जाएगा ना, तो इसमें लॉग एम अपॉन एन लगा देते हैं, डायरेक्टली लिख रहे हैं सीधे एक लाख और equal to one upon two log ग्यारह बटे दस इंटू में तो टी चल ही रहा है, ठीक। तो पाँच जीरो से पांचों जीरो कट गए, ये हमारे पास बचा लॉग टू इक्वल टू हो गया वन अपॉन टू लॉग ग्यारह बटे दस टी, टी की वैल्यू हमें चाहिए तो टी बराबर आ जाएगा, इसको नीचे ले आएंगे तो हो गया लॉग टू अपॉन, ये पूरा नीचे आ जाएगा तो वन अपॉन टू लॉग ग्यारह बटे दस, बस यही आंसर है, ये बेस दोनों में ई है, बस यही आंसर है, फर्जी आ रहा है आंसर, कोई दिक्कत नहीं, इसमें और कुछ नहीं सॉल्व हो सकता। लॉग टू की वैल्यू हमें देखो याद नहीं है, वन पॉइंट फोर वन फोर होती है जो भी है, वो तो रूट टू की वैल्यू होती है, तो लॉग टू वैल्यू याद नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आराम से ऐसे ही छोड़ दो, यहीं तक आपका आंसर, दैट्स योर आंसर. गंदा सा आया है लेकिन आंसर यही है।
ठीक है, काम वही किया है यार, इक्वेशन बनाओ, जो इक्वेशन यूज करनी है। तो हमारे पास अननोन यहाँ पर कौन हो गए, सी और के दो हो गए, तो एक बार पहले इनिशियल से सी की वैल्यू निकाली, दूसरी कंडीशन से के की वैल्यू निकाली, सी और के की वैल्यू फिर से इस समीकरण में रख दो, क्योंकि सी रख चुके हैं, के भी रख दो, या फिर आप समीकरण एक में जाओगे तो सी भी रख दो और के भी रख दो, और फिर वहां से टी की वैल्यू निकाल लो, एक्स वाली लास्ट वाली कंडीशन यूज करके। बस वही काम किया है। कैलकुलेशन थोड़ा देख लेना अपने हिसाब से, बाकी यही है और कुछ होना नहीं है, बस यही क्वेश्चन है। तो ये हमारे पास थे पृथक्करण वाले जो चर थे, उसमें जो क्वेश्चंस बनते थे थोड़ा भाषा संबंधी वाले, वो भी क्वेश्चन हमने फिनिश कर लिए। इस प्रकार से ये क्वेश्चंस जो हमारे पास 9.4 एक्सरसाइज है या 9.3 हुई ना, हाँ 9.3 हुई, 9.3 खत्म होती है, आगे शुरू होता है अपने पास समघातीय अवकल समीकरण। 9.4 बची है, 9.5 बची है, दो एक्सरसाइज है, दोनों से लॉन्ग क्वेश्चन बनते हैं। इससे लॉन्ग क्वेश्चन भाषा संबंधी वाले से बनते हैं, जो पृथक्करणी वाले विधि है, जो हमने अभी देखे क्वेश्चन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अच्छे से प्रैक्टिस कर लेना, समझ में आ जाएगा, ऐसा कुछ भी उसमें रॉकेट साइंस नहीं है। समघातीय अवकल समीकरण की बात करें तो समघातीय अवकल समीकरण जैसे होमोजीनियस इक्वेशन जो है हमारे पास, नाम से स्पष्ट है कि इसमें जो अवकल समीकरण की घात होगी वो एक्चुअल में समान होगी। कैसी समान होगी बात समझ में आ जाएगी। जैसे ये क्वेश्चन लिखा हुआ है, जैसे पृथक्करणी विधि हम कहां उपयोग में लाते हैं, जब x और y को हम पृथक कर सके, x को x के साथ रख सकें, dx को y को dy के साथ रख सके, सबको अलग अलग कर सके। जब x y और हम अलग अलग कर पाएंगे तभी हम पृथक्करणी विधि उपयोग करेंगे, लेकिन सारी differential equation में तो नहीं कर पाएंगे। अब इस अवकल समीकरण को अगर देखो तो इसमें तुम x और y को अलग कर ही नहीं सकते हो। कैसे x y को अलग करोगे? यहाँ पे x y गुणा में है, यहाँ पे x square plus y square है, dx इसके साथ लगा है, तुम कोशिश कर लो, तुम x और y को अलग कर ही नहीं सकते हो। तो ऐसी स्थिति में हम उपयोग करते हैं समघातीय अवकल समीकरण, इन्हें बोलते हैं, जिनमें अलग नहीं कर सकते और इसमें कुछ घातें जो होती हैं एक्स वाई की वो इक्वल होती है। जैसे यहाँ पे तुम्हें दिख रहा है कि एक्स की घात दो है, यहाँ पर भी एक्स वाई एक एक घात जोड़ दो तो ये भी घात दो ही है, ये भी घात दो है, ये भी मतलब ये लगभग इक्वल घात होती है, ऐसा ही कंडीशन होती है। अभी हम बताएंगे कैसे चेक करना है उसे। तो समघातीय अवकल समीकरण तुम पहचानोगे कैसे कि समघातीय अवकल समीकरण है, तो सबसे पहले मैं सीधे क्वेश्चंस पे ही चलूंगा, सीधे मुद्दे की बात करने वाले हैं, कुछ भी फर्जी बातें नहीं करेंगे, डिटेल में ज्यादा नहीं जाते हुए सिर्फ इंपॉर्टेंट बात समझेंगे कि जिससे क्वेश्चन अपना अच्छे से सॉल्व हो जाए विद कॉन्सेप्ट के साथ। देखो कैसे, आप सबसे पहले क्या करोगे, x को रिप्लेस करोगे पूरी इक्वेशन में लैम्डा x से और y को रिप्लेस करोगे लैम्डा y से। दो चीजें पहली कंडीशन में करोगे कि x को रिप्लेस करोगे लैम्डा x से और y को रिप्लेस करोगे लैम्डा y से। जब ये तुम रखोगे तो हमारे पास जो dy by D x है वो कुछ f x comma y के रूप में बन जाएगा। जो dy by D x होगा एक्चुअल में वो हमारे पास वो क्या हो जाएगा, x कॉमा वाई के रूप में एक differential equation बन जाएगी। और यहां से क्या होगा, हमेशा ये होगा कि कुछ लैम्डा की पावर n कुछ कॉमन निकल के आएगा, लैम्डा की पावर n जो होगा वो कॉमन निकल के आएगा, मतलब जो होगा अभी समझ में आ जाएगा मैं जो क्वेश्चन करूंगा, कॉमन निकल के आएगा।
और जो n का मान होगा वही उस अवकल समीकरण के एक प्रकार से तुम्हें दिख जाएगा कि समा, हर जगह वही घात हो रही होगी। एक्चुअल मुद्दा यह है कि जैसे ही आप लैम्डा एक्स और लैम्डा एन रखोगे क्वेश्चन में, किसी भी differential equation में जो दी गई होगी, तो वही मान एकदम क्या होगा, ये लैम्डा की पावर कुछ मान बाहर निकल के आएगा। जब ये तुम कॉमन बाहर ले लोगे तो जो अंदर बचेगा वो एक्चुअल में वही बचेगा, एफ एक्स कॉमा वाई, जो differential equation पहले लिखी थी d y by d x, वही बचेगा। क्या करना है देखो क्वेश्चन से समझते हैं तो अच्छे से और क्लियर होगा कि कहना क्या चाहते हो सर, क्या बातें बता रहे हो, है मीम नहीं चलता है। अब आगे चलते हैं। देखो ये क्वेश्चन है कि पहला question x square plus x y d y equal to x square plus y square d x, ये क्वेश्चन हमें दिया गया है। देखो बात समझो, आप सबसे पहला काम क्या करोगे, सबसे पहले आप इसको d y by d x के रूप में लिखोगे। क्या लिखोगे, d y by d x के रूप में, ठीक। सबसे पहले आप क्या करोगे, इसको d y by d x के रूप में लिखोगे। आप देखो लिखते हैं कैसे लिखोगे, देखो यहां पर इधर तो है x square plus x y d y, ठीक, इधर हमारे पास क्या है, x square plus y square d x, ठीक। डी एक्स को इस साइड ले आओ, इसको इधर भेज दो, तो ये हो गया d y by d x equal to x square plus y square बटे एक्स स्क्वायर प्लस का एक्स वाई। सबसे पहला काम तुम्हें यही करना है, इसको हम इक्वेशन वन दे देते हैं। समीकरण एक तुम्हें ऐसे ही बनानी है, आप इसको dy by D x के रूप में लिखोगे, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, लिख लिया तुमने। अगला काम तुम क्या करोगे, इस क्वेश्चन में तुम्हें क्या करना है, ये क्वेश्चन जो दिया गया है एक्सरसाइज का पहला क्वेश्चन है हमारे पास, जो 9.4 एक्सरसाइज थ्री है, हाँ फोर एक्सरसाइज है शायद, नहीं थ्री है, उसी फोर में 9.4 में ये पहला क्वेश्चन है। 9.4 की अगर देखोगे उसमें पहला क्वेश्चन यही दिया गया है कि इस दर्शाइए कि यह अवकल समीकरण जो है वो समघातीय अवकल समीकरण है। ये पहले ये दर्शाना है कि समघातीय अवकल समीकरण है, फिर इसका हल भी ज्ञात करना है। कभी कभी ऐसा होगा डायरेक्टली हल पूछ देगा कि इसका हल ज्ञात करो, तो हमें पहचानना होगा कि समघाती है या नहीं। और किसी किसी क्वेश्चन में पूछता है कि ये समघाती अवकल समीकरण है, जैसे एक क्वेश्चन ये लिखा भी है मैंने कि दर्शाइए कि इस अवकल समीकरण यह समघाती है और x बराबर जीरो y बराबर दिया हो तो इस समीकरण का विशिष्ट हल भी ज्ञात करो। मतलब कि हल भी ज्ञात करना होगा आपको और एक प्रकार से इसको दिखाना भी होगा। मैं दोनों दोनों चीजें दिखा दूंगा कि दिखाना कैसे है और कैसे हल करना है, दोनों चीजें समझ लेंगे। किसी क्वेश्चन में अगर दे दे केवल इसमें यही दे दे कि समघाती दिखाओ तो समघाती दिखा देना, किसी में कह दे कि इसको हल करो समघाती नहीं दिखाना तो समघाती नहीं दिखाना, बस अपने समझ लेना कि ये समघाती ऐसे हम पहचान पाए और फिर उसके बाद उसका हल दिखा देना डायरेक्टली, ठीक है। कैसे समघाती दिखाते हैं, आप पहले क्या करोगे, यहां से मैं लिखता हूं, ये तो लिख लिया, ये पहली क्वेश्चन तक तो चलो गई, फिर हमने लिखा माना क्या माना, ये dy by D x जो है वो हमने इसको एफ एक्स कॉमा वाई मान लिया कि ये एक्स वाई का एक फलन है हमारे पास, एक्स भी है वाई के भी पद है, दिख रहा है एक्स भी है वाई भी, दोनों के मिक्स पद है, तो इसको एफ एक्स कॉमा वाई लिखने का मतलब यही है। ऐसे एफ एक्स हम लिख लेते हैं तो हमें पता होता है कि केवल एक्स का फलन है इधर। अब यहाँ पर तुम्हें दिख रहा है कि एक्स भी है वाई भी है, तो एक्स कॉमा वाई लिख लिया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है, ये x square x square plus y square upon x square plus x. पहला काम क्या करोगे, आपने x की जगह लैम्डा x, y की जगह लैम्डा y रखना है, रखो लैम्डा x रखा, y की जगह लैम्डा y रखा, पूरी इक्वेशन में रख दो, तो ये हो जाएगा lambda square x square lambda square y square, नीचे क्या हो जाएगा लैम्डा स्क्वायर एक्स स्क्वायर, और यहां से हो गया ये lambda x lambda y, x की जगह लैम्डा एक्स वाई की जगह लैम्डा वाई रख दिया, ठीक। अब देखो यहां से हुआ ये कि ये हो गया लैम्डा एक्स लैम्डा वाई, ऊपर से लैम्डा स्क्वायर कॉमन आ रहा है, कॉमन निकाल लिया, ये आ गया एक्स स्क्वायर प्लस का वाई स्क्वायर। यहां से भी लैम्डा स्क्वायर, ये लैम्डा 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 स्क्वायर हो जाएगा, तो लैम्डा स्क्वायर यहां से भी कॉमन आ गया, तो ये हो गया x square plus x y. Lambda square से लैम्डा स्क्वायर कट जाएगा। एक प्रकार से अगर देखो स्क्वायर कटने का मतलब ये है कि लैम्डा की घात जीरो, वन बचेगा, मतलब वन को हम लैम्डा की घात जीरो बोल ही सकते हैं। तो यहां से ये आ गया F lambda x lambda y equal to lambda की घात जीरो, और ये हमारे पास हो गया x square plus y square, मतलब x square plus x y. हर केस में ऐसा ही होगा जब भी समघाती समीकरण दिया जाएगा अवकल समीकरण, हर कंडीशन में ऐसा होगा कि लैम्डा की घात n पूरा कॉमन निकल आएगा और जो ये बचेगा वो एक्चुअल में वही होगा एफ एक्स कॉमा वाई। तो आप पहचान पाओगे कि ये समघाती अवकल समीकरण है। समघाती अवकल समीकरण दिखाने का यही सबसे अच्छा तरीका और आसान तरीका है कि आप x की जगह लैम्डा x, y की जगह लैम्डा y रखो और इसको सॉल्व करो। जो कॉमन निकल रहा उसको कॉमन निकालो, लैम्डा की घात वो कॉमन निकलेगी, जैसे ही कॉमन निकालोगे उसको तुम देखोगे यहाँ पर बच सकता है कुछ भी, ऊपर लैम्डा की घात वन टू थ्री कुछ भी बच भी सकती है। जैसे यहाँ लैम्डा की घात जीरो आ रही, कभी हो सकता है वन आ जाए, कभी टू आ जाए, कभी थ्री आ जाए, लेकिन अंदर जब तुम ये लैम्डा कॉमन ले लोगे तो ये जो बचेगा वो एक्चुअल में वही बचेगा जो एफ एक्स कॉमा वाई तुमने माना था। तो ये इससे तुम दिखाते हो कि यह एक समघातीय अवकल समीकरण। बस ये हमारे पास कहां तक की कंडीशन हो गई, जो पहला पार्ट था क्वेश्चन का वो पूरा हो गया कि अतः यहां से हम लिख सकते हैं कि अतः यह एक समघातीय अवकल समीकरण है। यहां से आप लिख सकते हो कि अतः यह एक समघाती अवकल समीकरण है।
अब इनको हल कैसे करना उसकी मुद्दे की बात करते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान से सुनो, मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि जब यहां पर dy by D x होगा, दो कंडीशन यहां पर बनती है, कभी कभी dy by D x होगा, कभी कभी dx upon dy भी हो सकता है। ये कैसे बोल रहा हूं देखो, अभी तक आपने जो भी क्वेश्चन करे हैं सिर्फ ये किए कि x के सापेक्ष y का अवकलन, यही तो करते थे। Y बराबर कोई फलन दिया जाता था x के पदों में, तो आप y का फलन का y फलन का अवकलन करते थे x के सापेक्ष। लेकिन अगर किसी कंडीशन में dx अपान dy है, जैसे कि यहां पर आओ, ये क्वेश्चन मैंने ये लिया है, ये वाला क्वेश्चन, इसमें देखो x अपान y दिखा है। X अपान y लिखने का मतलब ये है कि अगर इसमें हम अवकलन स्टार्ट करते हैं तो ये dx अपान dy होगा। तो dx अपान dy क्या दिखा रहा है कि x फलन है और y के सापेक्ष हम अवकलन कर रहे हैं। तो जब ऐसी दो कंडीशन हो सकती हैं, एक कंडीशन ये कि dy by dx, एक हो सकता है dx by dy। तो जब y का फलन है, x के सापेक्ष हम अवकलन कर रहे हैं, मतलब कि y बराबर कोई फलन है x के पदों में, x के सापेक्ष अवकलन कर रहे हो, तो आप यहां पर जैसे यहां पे y अपान x है, तो आप यहां पर क्या करोगे, y upon x equal to v मानोगे, v की जगह कुछ भी मान सकते हो, v book ने भी दिया है इसलिए स्टैंडर्ड मानते हुए v हम मान लेते हैं। तो y upon x equal to आप v मानोगे। अगर कंडीशन ऐसी है कि x बटे y दिया गया तो आप क्या करोगे, x बटे y को v मानोगे, फिर आप y के सापेक्ष अवकलन करोगे, सारे फार्मूले y के लिए वैलिड होंगे और x तुम्हारा जैसे y काम करता था वैसे y x काम करने लगेगा, जैसे y काम जैसे x काम करता था वैसे y कर रहा होगा। ठीक, अभी बेसिक जो है वो क्लियर हो जाएगा। अभी जो इस क्वेश्चन में पहले उसकी बात कर लेते हैं, फिर आगे चलेंगे उसकी बात कर लेंगे, परेशान नहीं होना अभी। अभी इसी क्वेश्चन पे रहो। यहाँ पे क्या दिख रहा है, dy upon D x जो यहाँ पे लिखा है, तो y ऊपर है x नीचे। यहाँ पे क्या लिखोगे आगे, अगली कंडीशन तुम्हारी यही होगी कि माना y बटे x equal to v, x को उस साइड भेजा, x into we, इसको अवकलित कर दो, पता है u y u v rule लगेगा, x के सापेक्ष अवकलित कर दो, तो ये हो गया हमारे पास, x को वन, v को छोड़ दिया, v को छोड़ा, x, ए, x को छोड़ा, v का अवकलन कर दिया, तो dv by D x. ठीक, फर्स्ट एंड सेकंड लगा दिया, कुछ नहीं किया। अब आप क्या करोगे, ये dy by D x की जो वैल्यू है इस समीकरण एक में रखोगे, समीकरण एक से, समीकरण एक से सारे क्वेश्चन में सेम पैटर्न है, ऐसे ही सॉल्व करना, सारे सॉल्व हो जाएंगे। dy by D x की जगह तुम ये रखोगे v plus x dv upon d x equal to x square plus y square, x square रहने दो, y square की जगह तुम वैल्यू रख दो, क्या y square की जगह वैल्यू रख दो, एक्स स्क्वायर हो जाएगा we square. ठीक, अरे x के सापेक्ष अवकलन कर रहे हो, पूरा फलन x के पदों में बना लो, अरे जो नीचे है उसके पदों में पूरा फलन बना लो, क्योंकि उसी के सापेक्ष अवकलन करोगे, उसी के फार्मूले लगाओगे। नीचे देखो x square और y की जगह तुम क्या रख दोगे, एक्स we, तो यहाँ से हो जाएगा एक्स स्क्वायर we. ठीक, नीचे हमारे पास क्या था, एक्स वाई था, एक्स रखा और y की जगह एक्स we रखा जब, तो ये एक्स स्क्वायर we हो गया। क्लियर यहाँ तक कोई डाउट तो नहीं? अब क्या करोगे, क्या हो सकता है, देखो इसमें देखो अगर तो एक्स स्क्वायर ऊपर से भी नीचे से कॉमन आ रहा है, कैंसिल कर दो, v बराबर, प्रोसेस सेम है, क्वेश्चन ज्यादा टफ नहीं होगा, आसान होगा, बिल्कुल परेशान ना होना। एक्स स्क्वायर ऊपर से भी कॉमन लिया, लिख देते हैं, अच्छा एक्स स्क्वायर नीचे से भी कॉमन लिया, बचा ऊपर वन प्लस वी स्क्वायर, नीचे बचा वन प्लस वी, ठीक, यही तो बचा। हम्म, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, यहाँ पे ये प्लस है भाई, इक्वल इक्वल ना लगाओ, ठीक, v को उस साइड ले चलते हैं, इधर ही अभी कर लेते हैं, जगह है अपने पास। हाँ, v को उस साइड ले चलते हैं, तो यहाँ से बचा x dv upon d x बराबर one plus v square upon one plus v, v को उस साइड ले गए तो ये माइनस का v हो गया, एलसीएम ले लो, तो x dv upon d x equal to one plus v, तुमने एलसीएम ले लिया, <laughs> नीचे वन प्लस we, ठीक है कोई नहीं, देखते हैं, वन प्लस वी स्क्वायर, यहाँ से हो गया माइनस का v और प्लस का वी स्क्वायर, ठीक, यही आ जाएगा। यहाँ तक कोई समस्या तो नहीं, किसी को कोई डाउट तो नहीं, कोई दिक्कत तो नहीं लग रही, ठीक है ना। नीचे हमारे पास क्या था, नीचे हमारे पास था एक्स स्क्वायर था, एक्स की जगह हमने एक्स we रखा तो एक्स स्क्वायर we हो गया, एक्स स्क्वायर हमने कॉमन ले लिया, एक्स स्क्वायर जब आपने कॉमन ले लिया तो आपके पास वन प्लस वी स्क्वायर ऊपर बचा, नीचे बचा वन प्लस वी बचा, वी उस साइड ले गया, वी हमने एलसीएम ले लिया, ठीक है। आगे देखो, यहाँ से हो गया x d v upon d x equal to v square v square two v हो जाएगा, तो टू वी स्क्वायर हो जाएगा, माइनस का we plus का वन अपॉन में हो जाएगा वन प्लस वी, ठीक। मुझे कहीं मिस्टेक क्यों लग रही, कहीं मिस्टेक हुई है क्या? X d v upon d x, हाँ हाँ हाँ, ये जब माइनस का अंदर गुणा होगा तो ये माइनस वी स्क्वायर आएगा, ठीक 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 ठीक, वही मैं वी स्क्वायर कैंसिल होगा लग रहा। देखो देखो एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, देखो यहाँ से क्या होगा, वन प्लस we square, ये माइनस we और वी का इसमें गुणा होगा तो ये माइनस का we square आएगा, ठीक है ना। अरे ये माइनस का इसमें गुणा होगा, फिर माइनस का ही इसमें गुणा होगा ना, तो माइनस का we square आएगा, तो one plus v, v square से we square cut जाएगा, ठीक है। अब ऊपर देखो क्या बचा, ऊपर बचा x d v upon d x, ऊपर बचा one minus v upon one plus v, ठीक, ये बचा। अब एक काम करो, वन प्लस we इधर आ जाएगा, वन माइनस we नीचे आ जाएगा, डी एक्स उधर आएगा, वन अपॉन एक्स इसे आ जाएगा, तो ये आ जाएगा one plus v upon one minus v, ये हमारे पास हो जाएगा डी वी, ठीक, और इक्वल टू इधर चला जाएगा ये, तो ये हमारे पास कितना हो जाएगा डी एक्स अपॉन एक्स, ठीक। अब इधर बचा one plus v upon one minus v. अच्छा बन गया यार ये क्वेश्चन। देखो एक चीज हमने पढ़ी थी, याद आ गई, कि one plus v upon one minus v है। पार्शियल फ्रैक्शन जब हमने पढ़ा था, हमने बताया था कि एक केस ये बनता है कि जब घात ऊपर वाली बड़ी हो या इक्वल हो तो आपको पहले डिवाइड करना पड़ेगा। तो one plus v one minus v वो आप कैसे सॉल्व करोगे, मैं इसका इंटीग्रेशन आपको सॉल्व करके दिखाता हूँ, क्योंकि अब हमें यहाँ से इंटीग्रेट करना है। अब इसको दोनों पक्षों को तुम्हें कुछ नहीं करना है, आपने हमने यहाँ से समघाती से चले थे, वेरिएबल सेपरेबल पे आ गए कि अब हम v को अलग कर पाए, x को अलग कर पाए, अब आराम से समाकलन करना है। तो वन प्लस we और वन माइनस we का तुम कैसे करोगे, ये सबसे इंपॉर्टेंट बात है। तो आप क्या करोगे, वन माइनस we का ऊपर भाग दोगे, कोई और कोई तरीका नहीं है। यही तरीका है कि आप आराम से इसको पार्शियल फ्रैक्शन से सॉल्व करो। अगर हमारे पास नीचे घात ज्यादा होती ऊपर कम होती तो हम इसको फिर आगे हम पार्शियल फ्रैक्शन ए अपॉन वाले सॉल्व कर लेते, लेकिन यहाँ पर इक्वल जब घात है या ऊपर वाली बड़ी होती तो हम पहले भाग करते हैं। तो भाग करो, अब यहाँ से भाग करते हैं, यहाँ से हमने किया वन माइनस we, तो इसमें अगर माइनस कॉमन ले लें, देखो वन माइनस we में माइनस कॉमन ले लो तो ये हो जाएगा माइन या माइनस we plus one लिख लो, ऐसे माइनस we plus one लिख लेते हैं, और फिर इसका भाग दे रहे हैं वन प्लस we में, मतलब we plus one में। तो भाग दे रहे हैं तो ऐसा करो माइनस वन से गुणा कर दो, तो माइनस वन से गुणा करोगे तो ये प्लस का वी हो जाएगा और ये हमारे पास क्या हो जाएगा माइनस का वन, ठीक, यही तो हो जाएगा, ये माइनस we और प्लस का वन, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब आपने क्या किया, मान लो इन दोनों को घटाने पे कर देते हैं माइनस प्लस, तो ये कट गया, ये हमारे पास आ गया टू। तो इसको हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं सर, यहाँ से हम लिख सकते हैं, यहाँ से हो जाएगा, ये तो हमारे पास आ गया शेषफल में, ये हमारे पास भाग है, ये हमारे पास, इससे हमने क्या किया था, इससे हमने यहाँ से भाग दिया था, तो यहाँ से आ गया माइनस का वन प्लस का टू अपॉन माइनस का we plus one, ये तो लिख सकते हैं, ये लिख सकते हैं ना आराम से, यही तो लिखते हैं ना कि हमारे पास जो हमारे पास हमने जिससे भाग दिया है उसको हम क्या करते हैं, जिससे हमने भाग दिया है उसको हमने क्या किया, उसको हमने यहाँ पर नीचे लिख लिया, ठीक, कि जिससे हमने भाग दिया था उसको हमने डायरेक्टली यहाँ पर उसको नीचे लिख लिया, और जो दो था शेषफल उसको ऊपर और माइनस का वन, ठीक। यहां तक बात सभी को क्लियर है ना, यहां तक कोई डाउट तो नहीं। अब इसी को यहां पर हम लिख देते हैं, यहां से आगे इंटीग्रेशन, इसको हम लिख देते हैं माइनस का वन प्लस का टू अपान माइनस का we plus one, और यहां से हो जाएगा क्या है dv, तो dv और ये हमारे पास हो गया इक्वल टू, इधर वाले का तो हो ही जाएगा one upon x d x है। अब इसका इंटीग्रेशन आराम से कर सकते हो, तो कोई यहाँ से हो जाएगा माइनस वन का हमारे पास डी एक्स का हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस का एक्स, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, प्लस ए डी वी है ना यार, यहाँ पे मैं पहले अलग अलग लिख देता हूँ ताकि कंफ्यूजन ना रहे। ये हो गया हमारे पास डी वी प्लस का टू हमारे पास बाहर ले लो, तो वन अपान यहाँ से ये हो जाएगा वन माइनस we, ठीक, और ये हो जाएगा d v equal to one upon x d x. ये हमारे पास हो गया v plus का टू, ये हो जाएगा लॉग वन माइनस we, ठीक, इक्वल टू ये हो जाएगा हमारे पास वन अपॉन एक्स का लॉग एक्स, और ये हमारे पास हो जाएगा प्लस का सी, एक कांस्टेंट लगा लेंगे, ठीक। तो यहां से हमारे पास क्या था, वेरिएबल सेपरेबल पे भाई हम लोग आ गए, ये हमने इसका इंटीग्रेशन कर लिया। ये आप समझ गए ना इसकी बात, हमने क्या किया, घातें जब इक्वल थी तो हमने इसको डिवाइड कर लिया, और डिवाइड करने के बाद आप क्या करते हो, यहाँ से ये जो भागफल प्लस, अरे ऐसे ही तो लिखते हो जब शेषफल मान लो तुम ये लगाते हो, अरे जैसे तुमने नौ का भाग दिया इसमें, किसमें मान लो तुमने दिया दस में दिया, तो नौ एकम नौ, बचा कितना एक, तो इसको आप सही बटे में कैसे लिखते हो, एक प्लस, ये हमारे पास क्या था एक्चुअली में, ये हमारे पास दस बटे नौ था, ठीक, दस बटे नौ था, तो यहाँ से तुम क्या लिखते हो एक प्लस एक बटे नौ, यही तो लिखोगे, ये एक फिर शेष वाला एक और नौ हमारे पास क्या आ जाता है भाग में, तो नौ एकम नौ, एक दस बटे नौ ही हो जाता है, ठीक, एक प्रकार से सही बटे में जब लिखते हैं वही चीज वहां पे लिखी है, बेसिक चीज। अब क्या करोगे, v की वैल्यू रख दो बस, v की वैल्यू कहाँ है, v की वैल्यू है y upon x, यहां पर रख दो, माइनस का y upon x plus का टू लॉग, यहां से हो गया one minus y upon x equal to log x plus का c, ठीक। जो सॉल्व हो सकता है वो सॉल्व कर लो, यहाँ पे जैसे एलसीएम ले सकते हो, तो माइनस का y upon x, या इसको आगे लिख लेते हैं, काहे को उस साइड लिखो, इसको भी इधर ही लिख लेंगे, ये आ गया two log x minus y upon x, ये आ गया माइनस का लॉग x, ठीक, ये हमारे पास हो गया माइनस का y upon x और हमारे पास इक्वल टू सी उस साइड है। That's your answer, बस यहीं पे छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं।
ठीक, दो ही लॉग हैं, कुछ होना है नहीं, या बस यहाँ पे अंश अपान हर लगा भी सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, यहीं पे छोड़ दो, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो इस प्रकार से हमें ये क्वेश्चंस करने हैं जो हमारे पास होमोजीनियस इक्वेशन के हैं। जो हमारे पास होमोजीनियस इक्वेशन होती है उसको फिर हम वेरिएबल सेपरेबल में चेंज करते हैं, ऐसे मानकर कि आप y अपान एक्स को v माना, y अपान एक्स को ही v क्यों माना, क्योंकि y अपान एक्स यहाँ पे था इसलिए v माना। थोड़ा समाकलन ट्रिकी बन गया था, मुझे लगा नहीं था, ये उसी उम्मीद नहीं थी कि यहाँ पर जाके ऐसा बन जाएगा, तो थोड़ा इसी वजह से थोड़ा कंफ्यूजन हुआ कि one plus v upon one minus v का किया कैसे जाए। मतलब जैसे एक क्वेश्चन है हमारे पास कि अच्छा क्वेश्चन भी बन गया कि ऐसा क्वेश्चन आ भी सकता है एग्जाम में भी, one minus x one upon one plus x d x, इसका तुम्हें समाकलन करना है, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है ना एग्जाम में। तो एक प्रकार से हमने एक समाकलन भी क्वेश्चन सॉल्व कर लिया यहाँ से कि इसको जब करना है तो आप इसको डिवाइड करोगे, पहले डिवाइड करोगे क्योंकि यहाँ पर भी हमारे पास जो घात एक्चुअल में वन है, यहाँ पर भी घात एक्चुअल में वन है, तो जब घातें बराबर है तो इसको पार्शियल फ्रैक्शन ऐसे नहीं हो सकते, आप पहले डिवाइड करो फिर इस रूप में परिवर्तित करो, फिर आप यहाँ से आराम से कर सकते हो समाकलन। ठीक है, इस प्रकार से ऐसे करना है, समझ गए ना इस क्वेश्चन को। तो इससे एक समाकलन का भी हमने अच्छा क्वेश्चन सॉल्व कर लिया। अब चलते हैं आगे, अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें, उसी पैटर्न पर एक और छठा क्वेश्चन मैंने लिया है। देखो इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। पहले कंडीशन वही है, अब आसान तरीका आपको समझ में आ गया क्या स्टार्ट करना है। पहली कंडीशन वही है कि dx dy एक तरफ करो, पहले dy upon dx के रूप में बनाओ, इधर dx है इधर भी dx है, इसको भी इस साइड ले जाओ, तो यहाँ हो गया x dy बराबर अंडर रूट के अंदर x square plus y square dx, इसको भी इस साइड ले आए तो प्लस का y dx, dx common निकाल लो इधर, x dy बराबर हो गया dx, common निकाल लिया तो ये बचा अंडर रूट के अंदर x square plus y square plus का y। ठीक, dx को नीचे ले आए तो ये हो गया dy upon D x. ठीक, x को इधर ले गए, सीधी सी बात x को ही ले जाना पड़ेगा और कोई चारा है नहीं। यहां से हो गया x square plus y square plus का y plus का y, यहां से हमारे पास हो गया x। ठीक, ये हमारे पास आ गया, इसको समीकरण एक दे दो। हमने dy upon D x के रूप में इसे परिवर्तित कर लिया, कोई दिक्कत नहीं। ठीक, पहली स्थिति तुम्हें यही करनी है, आप dy by D x बनाओ, आपने बना लिया, फिर आप फिर समघाती चेक करते हैं। समघाती कैसे चेक करना है, वही लिखते हैं, माना क्या मानोगे, इसको f x comma y मान लेते हैं, बराबर जो हमारे पास दिया गया वो हम लिख देते हैं x square plus y square और प्लस का y और अपॉन में x। दूसरी कंडीशन, x की जगह लैम्डा x, y की जगह लैम्डा y, लैम्डा x और लैम्डा y रखो पूरी क्वेश्चन में। यहां पर रखेंगे तो अंडर रूट के अंदर यहां पर lambda square x square plus lambda square y square, ये हो जाएगा लैम्डा y बटे में लैम्डा x।
F x comma y, f x lambda x lambda y, देखो लैम्डा स्क्वायर लैम्डा स्क्वायर दोनों बाहर रूट के कॉमन आएंगे तो लैम्डा, तो ये बचेगा केवल लैम्डा, यहां से हो गया x square plus y square plus का लैम्डा वाई और बटे में लैम्डा एक्स। लैम्डा ऊपर अंश से पूरे से कॉमन आ जाएगा, पूरे से कॉमन ले लो, पूरे से लैम्डा मैंने कॉमन ले लिया तो यहां से आ गया f lambda x lambda y. पूरे से तुमने लैम्डा जब कॉमन लिया तो ब्रैकेट में बचा x square plus y square plus का वाई और बटे में हमारे पास क्या बचा लैम्डा एक्स। ठीक, लैम्डा से लैम्डा का काम खत्म। अब यहां से क्या काम खत्म, तो यहां से आ गया f lambda x lambda y बराबर लैम्डा की घात जीरो अंडर रूट के अंदर x square plus y square plus y upon x बन गया। समघाती है, दिख रहा है अंदर जो बना वो वही है जो हमने इक्वेशन लिया था एफ एक्स कॉमा वाई। अतः ये समघाती है, यहां से तुम लिख सकते हो। ये भी क्वेश्चन का एक पार्ट है तो इसके भी कुछ मार्क्स हैं, तो इसको अलग से दिखाओगे कि अतः ये समघाती अवकल समीकरण है, ये तुम लिख लोगे। फिर वही से स्टार्ट करते हैं, अब इसको हल करना स्टार्ट करो। समघाती तो तुमने दिखा दिया कि इस प्रकार से ये समघाती है, सिंपल ये समघाती की ट्रिक है। अगर क्वेश्चन में केवल सॉल्व करने को देगा, जैसे सॉल्व करने को देता है इसमें समघाती को ना बोलता, तो यहां तक करते उसके बाद यहां से आ जाते कि यहां से देखते वाई अपान एक्स, इसको वी मानते स्टार्ट कर देते, ये क्वेश्चन सॉल्व कर लेते, फिर ये लिखने की कोई जरूरत नहीं। लेकिन उसने कहा है समघाती दिखा दो, उसके कुछ मार्क्स होंगे तो आप दिखाओ, दिखा दो, उसके बाद स्टार्ट करो। आप फिर से समीकरण एक से स्टार्ट करो, फिर से वाई अपान एक्स है इधर, तो वाई अपान एक्स को वी मानो, माना क्या माना कि y upon x equal to v। फिर वही काम स्टार्ट करते हैं, y बराबर x v, first and second d y by d x बराबर x का अवकलन किया, v का छोड़ा, v को छोड़ा, x का अवकलन वन हो गया, x को छोड़ा, v का अवकलन किया, d v upon d x हो गया। ठीक, इसकी वैल्यू उठा के समीकरण एक में रख दो, समीकरण एक से वैल्यू रखो dy by D x की क्या रख दोगे, v plus x d v upon d x equal to under root के अंदर x square plus y square. देखो y की जगह फिर से वैल्यू रख दो एक्स we, क्योंकि हम यहां से dx के सापेक्ष अवकलन करेंगे तो यहां से एक्स we रख दो, तो एक्स we रखोगे तो एक्स स्क्वायर और we square हो जाएगा प्लस का y की जगह फिर से यहाँ पे x और v रख दो, और बटे में हमारे पास क्या है, बटे में तो x है ही, कोई दिक्कत नहीं। यहां से मैं थोड़ा सा और सॉल्व करने की कोशिश करता हूँ। अब इसको वेरिएबल सेपरेबल के रूप में बनाना है, बनेगा, देखना कैसे बनता है। एक्स स्क्वायर पूरे से कॉमन आ जाएगा तो एक्स बाहर कॉमन आ जाएगा, अंदर क्या बचेगा वन प्लस अंडर रूट के अंदर we square और ये बचा एक्स we upon में एक्स। एक्स पूरे से अंश से कॉमन हो जाएगा। ठीक, एक्स स्क्वायर पहले रूट से बाहर लिया, अब एक्स पूरे से कॉमन हो जाएगा भाई, v plus x d v upon d x x पूरे से जब कॉमन हो जाएगा तो कैंसिल हो जाएगा, x इससे यहां से कॉमन होके कैंसिल हो जाएगा, क्या बचेगा, बचेगा अंडर रूट के अंदर one plus v square plus का v। ठीक, v से v का काम भी खत्म करो, ये खत्म समझ गए ना, x पूरे से कॉमन आया, इस हर से कैंसिल हो गया, अब ये v बचा, v से v इस वाले v को उड़ा दिया, इस वाले v को उड़ा दिया, तो बचा क्या हमारे पास, ये बचा x, ये थोड़ा आसान हो जाएगा समाकलन, x dv upon dx equal to under root के अंदर वन प्लस वी स्क्वायर। हम इसको इधर ले आओ, इसको उधर ले चलो, तो dv upon under root के अंदर से वेरिएबल सेपरेबल हो जाएगा ना, v के साथ v आ जाएगा, अब one plus v square equal to dx ऊपर गया और x नीचे आ गया, समाकलन कर दो। अंडर रूट के अंदर वन प्लस वी स्क्वायर याद है, अरे अंडर रूट के अंदर a square plus x square one upon में क्या होता है, log x plus question, question मतलब कि a square plus x square, भूल गए होगे, यही होता है ना फार्मूला dx, वही लगना है। अंडर रूट के अंदर one plus v square, a square की जगह वन का स्क्वायर है, तो क्या हो जाएगा log log x plus question, x हमारे पास क्या है v plus question हमारे पास वन प्लस वी स्क्वायर, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, इक्वल टू यहां से हो जाएगा log x। अब देखो यहां पर भी log बनना है, इधर भी log, सब log के, जैसे यहां पर एक log ये बना था, एक ये बना था, बाकी ये log में नहीं था, इसलिए हमने c को c लिखने दिया था। अब यहां पर एक log ये बनना है, एक log ये बनना, तो इसको क्या करो, c जो आएगा कांस्टेंट उसको log c लिख लो, ताकि हम फार्मूला लगा सके आराम से, ठीक। अब यहां से आपको पता है कि अगर हम यहां से लिखें इसको तो लिख सकते हैं log v plus under root के अंदर v square, ये हो जाएगा x into c, x c हो जाएगा, ठीक। अब v की जगह वैल्यू रख दो, log लिख दो साथ में भाई, log x c, log से log का काम खत्म हो जाएगा, v की जगह वैल्यू रख दो, v की जगह वैल्यू क्या आएगी, y upon x रख दो, तो y upon x plus का यहाँ पे अंडर रूट के अंदर one plus y square upon x square, ये बन गया इक्वल टू यहाँ पर हो गया x into सी, ठीक। इसको हटा देते हैं, क्या फार्मूला था ये भाई, हटा दिया, बस याद दिलाने के था कि यहाँ पे फार्मूला लगाया ये डायरेक्टली, ये याद हो गया होगा यार, अब तो समाकलन कर डाले हैं, ठीक। अब क्या करोगे, जितना सॉल्व हो सकता है सॉल्व कर लो भाई, देखो यहाँ से जितना सॉल्व हो सकता है सॉल्व कर लो, थोड़ा तो हो ही जाएगा। y upon x plus यहाँ पे एलसीएम ले लो, तो ये हो जाएगा अंडर रूट के अंदर x square plus y square upon में एक्स स्क्वायर, ठीक, equal to x into c, x square root के बाहर आ जाएगा, तो ऊपर बचेगा x square plus y square बटे का x equal to x into c. X यहाँ से बाहर हो जाएगा तो ये हो जाएगा under root x square plus y square, तो ये हर में आ जाएगा केवल x इंटू सी। एक्स को उस साइड भेज दो तो y प्लस अंडर रूट के अंदर x square plus y square equal to x square c. That's your answer. ठीक है, कर लोगे ना समघाती यार, कर लोगे यार। इस टाइप के क्वेश्चन आराम से हो जाएंगे, आसानी से हो जाएंगे। बस ये देखना है, पहले dy by D x अलग करो, एक्स वाई से समघाती दिखा दो, लैम्डा एक्स लैम्डा वाई रख के, फिर यहाँ पे वाई अपान एक्स दिख रहा है, वाई अपान एक्स को वी मानो, फिर सेम कांस्टेंट एक्स को उधर ले जाओ, फर्स्ट एंड सेकंड दो से अवकलित करो, dy by D x की वैल्यू निकालो, इस समीकरण एक में पुट करो, फिर सॉल्व करो ऐसा कि हमारे पास ये वेरिएबल सेपरेबल के रूप में हो जाए कि एक्स वाला एक साथ, वी वाला एक साथ, और फिर इसका समाकलन कर दो, आंसर ले लो। बस यही करना है, सारे क्वेश्चंस में यही करना है और कुछ नहीं, कोई रॉकेट साइंस नहीं, सिंपल यही करोगे, सारे क्वेश्चंस आराम से सॉल्व कर लोगे। क्लियर है बात, कोई डाउट तो नहीं यहां तक? चले आगे, ये हो गया। एक और इसका एक क्वेश्चन करते हैं बस, फिर लास्ट है ये एक क्वेश्चन और इसको वेरिएबल सेपरेबल समझते हैं कि अगर तुम्हारे पास x अपान वाई के रूप में आ जाए, अभी तक तो y अपान एक्स था, अब अगर देखो इस क्वेश्चन में x अपान वाई लिखा है, इसमें हमें दर्शाना भी है, तो x अपान वाई कैसे करेंगे अभी क्लियर हो जाएगा। पहले जो क्वेश्चन है वैसे लिखो, जैसे चल रहा है वैसे चलने दो। क्वेश्चन हमारे पास क्या है, टू वाई ई की power x upon y d x plus y minus two x e की power x upon y d y equal to zero. Question जो है वो लिखो, काम वही करो। क्या काम करना है कि dx इस साइड dy उस साइड, फिर dy by D x निकालेंगे, e की पावर x अपॉन वाई, यहां से हो गया dx, इसको उस साइड ले गए तो माइनस का y टू एक्स ई की power x upon y d y, ठीक। अब dx dy को इस साइड ले आओ तो dx अपॉन dy जो होगा, हम समझ रहे हो ना dx अपॉन dy क्यों बना रहे हैं, ऐसा भी तो है सर कि सर हम dx को इस साइड ले जाए तो dy अपॉन dx बन जाएगा, लेकिन क्वेश्चन में देखो तुम, हम dy अपॉन dx बना लेते, हम इसको सर ये भी तो लिख सकते थे कि हम इसको dx को इस साइड ले जाते तो ये सर dy अपॉन dx बन जाता, कोई दिक्कत नहीं थी, वैसे ही करते, फिर हम y अपॉन x को सी मानते। लेकिन क्वेश्चन में जब भी तुम्हें ऐसा दिया जाए कि x अपान वाई ई की घात के ऊपर लिखा या कहीं भी x अपान वाई की बात चल रही है कि x अपान वाई के रूप में दिया गया इक्वेशन में, ठीक, और x अपान वाई अलग अलग नहीं हो सकता है, वो ऐसे ही रहेगा, उसको अलग नहीं किया जा सकता, ऐसे यहां से अलग नहीं किया जाता है एक्स वाई को। तो आप यही काम करोगे कि इसको dx अपान dy का रूप बनाओगे, आप d x अपान dy मतलब x अपान वाई के रूप में ही बनाओगे, ठीक है, तो बस यही काम करोगे।
बाकी क्वेश्चन में प्रोसेस सेम है, अभी क्लियर हो जाएगा, बिल्कुल कंफ्यूज ना होना, आराम से। देखो dx अपान dy, इसको इस साइड ले गए तो ये हो गया, मान लो माइनस से अंदर गुणा कर दो तो ये प्लस का हो जाएगा टू एक्स ई की पावर एक्स वाई, ये माइनस का हो जाएगा माइनस का वाई, और बटे में ये नीचे आ जाएगा टू वाई ई की power x upon y. Clear, ये हमारे पास बन गया। वहीं तक हो गया जहां तक हम पहली इक्वेशन बनाते थे, इसको हमने समीकरण एक बना लिया। अब आपका काम वही स्टार्ट होता है, माना इसको पहले दिखाना भी है ना, समघाती है, ठीक, समघाती है तो माना क्या माना, माना एफ एक्स कॉमा वाई बराबर ये हमारे पास फलन है टू एक्स ई की power x upon y minus का वाई अपॉन में टू वाई ई की power x upon y, e की पावर एक्स अपॉन वाई। आप क्या करोगे, वही काम, एफ वर्ग एक्स की जगह लैम्डा एक्स, वाई की जगह लैम्डा वाई रखो। अब लैम्डा एक्स जब लैम्डा वाई रखोगे तो क्या हो जाएगा, टू, यहां से हो जाएगा लैम्डा एक्स ई की पावर, यहां से हो जाएगा lambda x upon lambda y. थोड़ा साफ साफ लिखे, थोड़ा साफ लिखो अच्छा दिखे। देखो यहाँ पे लिखा टू एक्स की जगह तुमने रखा लैम्डा एक्स, ई की पावर है एक्स अपॉन वाई, मतलब कि lambda x upon lambda y minus का लैम्डा वाई, और बटे में हमारे पास क्या आ जाएगा टू लैम्डा वाई ई की power lambda x upon lambda y. ठीक, जहां x था वहां लैम्डा x रखा, जहां y था वहां लैम्डा y रखा, और कुछ नहीं किया है, कुछ नहीं किया। जहां पे x था वहां लैम्डा x, जहां पे y था वहां लैम्डा y। देखो क्या क्या हुआ, देखो जो e की पावर में ये लैम्डा से लैम्डा कट जाएगा, ये भी लैम्डा से लैम्डा कट जाएगा, यहाँ लैम्डा है यहाँ लैम्डा है, दोनों से कॉमन आ जाएगा। क्या हो जाएगा देखो, हमने यहाँ से लैम्डा कॉमन ले लिया, तो इसको लिख लो पहले भाई, गुस्सा ना हो जाइए। लैम्डा दोनों जगह से कॉमन लो, लैम्डा जैसे ही तुम कॉमन लोगे तो क्या बन गया टू टू ई की पावर एक्स अपॉन वाई, क्योंकि लैम्डा तो कैंसिल हो गया, ठीक, और माइनस का वाई बटे में नीचे से भी लैम्डा कॉमन आ जाएगा, लैम्डा से लैम्डा कट गया, लैम्डा तो है ही मतलब बाहर, लैम्डा बाहर लिख लेते, बचा क्या टू ई की पावर टू वाई की two y two y two y e की पावर एक्स अपॉन वाई, फिर लैम्डा से लैम्डा के काम खत्म। तो ये क्या आ गया e lambda x lambda y बराबर टू ई की power x upon y minus का y upon two y e की power x upon y. That's your समघाती equation.
होमोजीनियस इक्वेशन, लैम्डा की घात जीरो यहाँ पर लिख लेते हैं, गुस्सा ना हो लैम्डा इस वजह से, ठीक है। अब आपको पता है कि ये जो अंदर ये जो लिखा है वो वही चीज लिखी है, ये ये चीज सेम है, तो लैम्डा की घात जीरो, दैट समघाती तुमने प्रूव कर दिया, पहला पार्ट तुमने दिखा दिया। यह होमोजीनियस है, समघाती इक्वेशन है, समान घात की इक्वेशन, समघाती समीकरण है, अवकल समीकरण है मतलब, ठीक। अब अगर देखो फिर से वही काम शुरू करते हैं। अब यहां से थोड़ा सा ध्यान देने की जरूरत है। हमने माना, अभी तक हम क्या लिखते थे माना में कि सर वो dy upon D x होता था, तो सर हम y upon x equal to खट से v मान लेते थे, कोई दिक्कत नहीं। अब यहां पर देखो x upon y, d x upon d y, मतलब x के रूप में फलन होगा और y के सापेक्ष x बराबर फलन होगा, y के पदों में फलन होगा, y के सापेक्ष ही अवकलन करेगा। फार्मूला अब y के लिए एप्लीकेबल हो जाएंगे। जैसे x की पावर n होता था वैसे y की पावर n, जैसे हमारे पास log x होता था वैसे log y काम करेगा, बस और कुछ नहीं करना है। अब यहां पर तुमने क्या किया, कंडीशन तुमने लिखी, माना x upon y equal to v, same condition से चलोगे पूरी एक्सरसाइज फिनिश हो जाएगी। दो ही टाइप के क्वेश्चन, एक x upon y एक y upon x, ठीक है। तो x upon y है तो तुमने v माना, अब तुमने x equal to लिख लिया क्या, vy, ठीक। अब आपका y के सापेक्ष अवकलन करोगे तो dx upon dy क्या हो जाएगा, v को छोड़ा y का अवकलन y के सापेक्ष वन, dy upon y ना लिख लेना, वन प्लस का, ठीक, y को छोड़ा v का अवकलन किया y के सापेक्ष तो dv upon dy, ये हमारे पास क्या बन गया, ये हमारे पास इक्वेशन बन गई dx upon dy की। और dx upon dy की वैल्यू यहां समीकरण एक में रख दो, समीकरण एक से, समीकरण एक से, समीकरण एक से क्या रखोगे, यहां पे रख दे तो v plus, यहां पे रखा v plus y, यहां से हो गया dv upon dy equal to, ठीक यही तो है, हाँ, टू एक्स ई की power x y, two x e की पावर एक्स वाई माइनस का y माइनस का y अपॉन में क्या है, टू वाई ई की पावर एक्स वाई। अरे भाई y की भी तो यहाँ पे वैल्यू भी तो रखते चलो। देखो अब यहाँ पर देखो क्या करोगे, अब हमें यहां से पता है कि y के सापेक्ष अवकलन करना है, dv upon dy मतलब y के सापेक्ष अवकलन करना है, तो यहाँ पर v का पद होना चाहिए और y का पद होना चाहिए। x वाले की जगह आप क्या करोगे, आप x की जगह vy रखोगे, जहां जहां x मिलेगा वहां vy रख दो। तो यहां से चलते हैं टू और x की जगह क्या रख दोगे, x की जगह सर vy, तो यहाँ पे टू वी वाई, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। फिर x की e की पावर और यहां से क्या है x upon y, x की जगह क्या रखोगे vy upon y, कोई दिक्कत नहीं, माइनस वाई माइनस वाई की जगह y रहने दो, कोई दिक्कत नहीं, अपॉन में आ जाओ टू वाई e की power v y upon y. अब जहां जहां x था वहां पर हमने vy रखा। क्यों ऐसा किया? क्योंकि y के सापेक्ष अब हमें अवकलन करना है। अगर हम y की जगह रख देंगे तो x v में बन जाएगा, फिर तो कुछ मतलब ही नहीं रहा। हम y के सापेक्ष अवकलन कर रहे हैं तो y का फलन बनाते हैं ना। यहाँ पर क्या क्या हो सकता है, आप देखो क्या क्या सॉल्व हो सकता है। जो जो सॉल्व हो सकता है उसको सॉल्व करो। dv upon dy, कुछ तो कटेगा ही, ये y से y का काम खत्म हो जाएगा, ठीक। तो क्या बचा, ये बचा टू we, देखो ये तो y भी तो खत्म हो जाएगा, ये भी ये भी ये भी तो खत्म होगा, ए ये टू से टू खत्म, अरे माइनस लगा अभी, कोई नहीं, रुक जाओ। टू वी वाई, ई की पावर पहले लिख लो, y से y खत्म तो v minus का y, और नीचे हमारे पास में टू वाई ई की पावर v। y common लेके कैंसिल कर लेते हैं पहले तो, y common लिया तो ये बचा टू वी ई की पावर v minus का one upon two y e की पावर v। तो y से y का काम खत्म। अब बचा यहाँ से v plus y dv upon dy equal to two v e की power v minus one upon two e की पावर v, ठीक। अब एक काम करो, v को इस साइड लाओ, एलसीएम लो, तो यहाँ पे बचा y dv upon dy, v को हम इस साइड ला रहे हैं तो ये हो गया टू वी ई की power v minus one upon two e की पावर v और माइनस का v, LCM ले लो तो यहाँ से हो जाएगा y dv upon dy equal to two v e की पावर v minus one, ये हो जाएगा माइनस का टू वी ई की पावर v upon में टू ई की पावर v। LCM ले लिया इसके नीचे, ठीक है। इसका काम खत्म हो गया, पूरा काम खत्म हो गया भाई, आसान हो गया अब तो। dv upon dy equal to minus का वन अपॉन टू ई की पावर v। अब ऐसा करो, टू ई की पावर y इधर ले लो, y इधर ले लो, dy इधर ले जाओ, तो ये हो गया टू ई की पावर v और dv, और इधर आ गया dy इधर गया तो dy upon y और माइनस लगा रहने तो कोई दिक्कत नहीं। इंटीग्रेशन कर दो, टू कांस्टेंट है कोई दिक्कत नहीं, e की पावर v का e की पावर v हो गया, ठीक, और इक्वल टू हो गया, ये हो गया log y minus का, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, और प्लस का c लगा लो। हम्म, इसको इस साइड ले आओ तो log y plus two e की power v equal to c। v की जगह वैल्यू रख देते हैं भाई, v की जगह वैल्यू क्या है, x अपॉन वाई रख दो, तो log y equal to plus का टू एक्स अपॉन वाई, v की जगह रखना है ना, तो टू ई की power x upon y equal to c। ये हमारे पास इक्वेशन आ गई।
ठीक, ये तो व्यापक हल आ गया। अब कह रहा है x बराबर जीरो और y बराबर वन पर तुम्हें क्या करना है, इसका विशिष्ट हल लिखना है। अभी तक जो आया व्यापक हल आ गया, जो मतलब यहां तक आंसर निकालते थे। विशिष्ट हल का व्यापक हल में कोई अंतर नहीं, व्यापक हल आ जाए उसमें x y के मान रख दो, विशिष्ट हल हो जाता है। और तुम्हें विशिष्ट हल के लिए तुम्हें दिया गया c का मान निकालना है, उसके लिए तुम्हें x y condition दी गई, x बराबर जीरो y बराबर वन रख दो, आंसर है। क्लियर है ना, कोई डाउट तो नहीं? आसान है यार, कुछ भी ऐसा नहीं है, सिर्फ कैलकुलेशन चल रही है, बस नॉर्मल कैलकुलेशन है, इसलिए मैं ज्यादा ध्यान नहीं दे रहा हूं उस बात। अब y x की जगह तुम्हें क्या रखना है, x की जगह वन जीरो रखना है, लिख देते हैं x बराबर जीरो और y बराबर वन पर, तो y का मान तो वन हो गया, ठीक, कोई दिक्कत नहीं, प्लस टू ई की पावर x बटे y, x की वैल्यू तो जीरो, y की value one equal to c। Log one की वैल्यू जीरो होती है, बेस ई ये जीरो होता है, लॉग वन की वैल्यू जीरो, ये ई की पावर जीरो हो जाएगा इक्वल टू सी, तो c बराबर आ गया टू। अरे किसी की घात जीरो की वैल्यू वन होती है, तो c बराबर टू आ गया। c की वैल्यू उठा के इस समीकरण में रख दो, इसको समीकरण दे देते हैं, कौन सा है, पहला दे चुके हैं, कहीं दे चुके हैं, ये दूसरा समीकरण मान लो, समीकरण दो से आंसर आ गया, c की वैल्यू टू आ गई है, तो समीकरण दो से अब हम बात करते हैं log y plus two e की power x upon y equal to two, that's your answer. ये विशिष्ट हल आ गया, कांस्टेंट का मान हट गया, c का एक स्पेसिफिक मान आ गया। वैसे c कुछ भी हो सकता है, देखो c की जगह हम कुछ भी यूज करते हैं, कभी लॉग c लिख लेते हैं, कभी आप cos a लिख लो, sin a लिख लो, जो चाहो रख लो, दस बीस हजार कुछ भी रख लो। अब c की एक स्पेसिफिक वैल्यू कि x zero y one पे c का मान टू ही है और कुछ नहीं है, तो c का मान नियत हो गया, एकदम बिल्कुल फिक्स हो गया, यही रहेगा। अब कोई ऐसा स्वच्छ अचर नहीं बचा। स्वच्छ अचर का मतलब जो बदलता रहे, अचर का मान फिक्स नहीं है कि वो अचर भी बदल रहा है, कभी कुछ है कभी कुछ है, ठीक है। तो मैं वहां पे आर्बिट्रेरी कांस्टेंट से कांस्टेंट मिल गया, क्लियर है। तो ये क्वेश्चंस थे हमारे पास होमोजीनियस इक्वेशन पे, सिर्फ इसी पैटर्न के दो ही पैटर्न के क्वेश्चन हैं जो आपके एग्जाम में भी पूछे जाएंगे। कभी y अपान x होगा, कभी x अपान y होगा, दोनों केस के मैंने क्वेश्चन कर दिए। ये इंपॉर्टेंट उदाहरण था, एक्सरसाइज में भी एक ऐसा क्वेश्चन मिलेगा, आराम से आप सारे क्वेश्चन ऐसे ही लगाने, कुछ नहीं करना है, सिर्फ यही से ही सारे क्वेश्चन लगा लोगे और कोई भी डाउट नहीं रहना चाहिए। अब लास्ट एक्सरसाइज बची अपने पास 9.5, 9.4 तक फिनिश कर लिया है, अब ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, अब अपने पास 35-40 मिनट लगेगा इस पे, इसका कॉन्सेप्ट समझते हैं, इसके आधार पे दो टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, दोनों टाइप के क्वेश्चंस फिनिश करते हैं, फिर हम इस लेक्चर को अपना वन शॉट को फिनिश करेंगे। लगभग तीन घंटे का तो हो ही जाएगा, तीन सवा तीन घंटे का, लेकिन फिनिश हो जाएगा, प्रॉपर आपका रिवीजन हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है, ठीक है। इंपॉर्टेंट भी है, इससे लॉन्ग क्वेश्चन आएगा, होमोजेनियस बहुत देखो आसान है, टफ नहीं है, आराम से कर सकते हो, तो आराम से सारे क्वेश्चन तुम सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अब रैखिक समी अवकल समीकरण की अगर बात करी जाए, बेसिकली रैखिक अवकल समीकरण में होता क्या है कि यहाँ पर दो टाइप के हमारे पास अवकल समीकरण मिलते हैं, दो प्रकार से, मतलब दो फॉर्मेट होते हैं। अगर एक फॉर्मेट की बात की जाए तो दो प्रकार के हमें फॉर्मेट यहाँ पर प्राप्त होते हैं। अगर हम यहाँ पर पहले फॉर्मेट की बात करें, एक फॉर्मेट हमारे पास होता है dy by D x प्लस का py equal to q। ये फर्स्ट टाइप का होता है, यहाँ पे लिख लेते हैं टाइप वन, ठीक। एक टाइप वन होता है, एक टाइप टू होता है, दूसरे टाइप का भी होता है। दोनों में अंतर भी स्पष्ट हो जाएगा, परेशान ना होना, दोनों में अंतर भी स्पष्ट कर लेंगे कि कैसे पहचानेंगे सर। दूसरा होता है dx by dy plus का py equal to q, यहां भी py लिख दिया, ये px है, dy by dx यहाँ पे py है, यहाँ पे वो px है। देखो होता क्या है, दो तरीके के फॉर्मेट होते हैं। एक हमारे पास होता है जब dy by dx मतलब x के सापेक्ष आप अवकलन करोगे, जैसे यहां पर y है, जो चीज यहां पर है ऐसे समझ सकते हैं कि यहां पर अगर y है तो यहां पर भी y होगा, यहां पर अगर x है यहां पर x होगा, मतलब सिर्फ पूरे अवकल समीकरण में पूरी लाइन में एक जगह यहां पर x होगा और एक यहां पर x होगा, बाकी पूरी लाइन में कहीं भी x नहीं होगा, दो ही x तुम्हें दिखेंगे। यहां पर एक जगह यहां पर y होगा और एक यहां पर y होगा, बाकी कहीं भी तुम्हें y नहीं दिखेगा। अभी स्पष्ट हो जाएगा, परेशान नहीं होना। इसमें करना क्या है, इसको सॉल्व कैसे करना है। यहां पर अगर हम ये इसकी बात कर लें, ये p और q की, तो p तथा q, p और जो हमारे पास p होगा और q होगा, दोनों किसके पद होंगे, x के पदों में होंगे। p तथा q दोनों x के पदों में होंगे, x के पदों में होंगे, मतलब इन दोनों y को छोड़ के बाकी जो होंगे वो x के पद होंगे, x के पदों में होंगे, ठीक। अब सेम तरीके से यहां पर अगर आओगे तो p और q किसके पद होंगे, y के पद होंगे, ठीक। अब इसको सॉल्व करने की विधि क्या है, मैं विधि लिखता हूं। स्टेप वन, पहले आप क्या करोगे, पहली स्टेप में, पहली स्टेप में आप जो ये dy by D x लिखा है या dx by dy अगर बना, जैसे x upon y था, एक y upon x, दो फॉर्मेट हमने देखे थे, ऐसे dy upon अगर dx का फॉर्मेट है तो इसका गुणांक हमेशा वन है। देखो यहाँ पर भी गुणांक वन है, यहाँ पर भी गुणांक वन है। तो सबसे पहले तुम्हें क्या करना है, dy by D x का गुणांक तुम्हें वन बनाना है। तो dy by D x का गुणांक वन बनाओ और उसके बाद क्या करोगे, इसी स्टेप में हम लिख देते हैं। इसके बाद तुम तुलना करके जब dy by D x का गुणांक तुम वन बना लोगे तो तुम्हें p भी दिखेगा और तुम्हें q भी दिखेगा, px इधर, py इधर और q इधर। तो y को छोड़ के जो भी हमारे पास पद होगा, यहां पर y को छोड़कर जो भी हमारे पास और कुछ लिखा है, मान लो ये लिखा है x upon two plus ये y, ठीक, तो y को छोड़ के जो भी लिखा है, जैसे x upon two लिखा है, तो ये हमारे पास क्या होगा, ये हमारे पास तुलना करने पर p की वैल्यू होगी और इधर जो भी लिखा होगा वो q होगा। क्या करोगे यहां पर, p तथा q के मान ज्ञात करो। कैसे ज्ञात करोगे, तुलना करके ज्ञात करोगे, वो तो आपको पता ही है। तो p तथा q के मान ज्ञात करोगे, ठीक। पहली स्टेप में तुम्हें करना क्या है, dy by D x का गुणांक वन बनाना है और p और q के मान तुम्हें निकाल लेने हैं। कैसे, तुलना करके। अभी निकालेंगे, क्वेश्चन करेंगे, अभी हम लिख रहे हैं, लिख लेने देना, कंफ्यूज ना होना। क्वेश्चन करेंगे तो सारी चीजें तुम्हें आसान लगेंगी, बिल्कुल परेशान ना होना। यहां पर जो स्टेप वन होगा, वो क्या होगा, यहां पर भी हम वही करेंगे, यहां पर dx अपान dy है तो dx अपान dy का गुणांक वन बनाएंगे, गुणांक वन बनाओ, और क्या करना है, और हमें p तथा q के मान ज्ञात करना है, p तथा q के मान ज्ञात करो। ठीक, सेकेंड स्टेप में क्या करेंगे, सेकेंड स्टेप में हम ये करते हैं, स्टेप टू में, स्टेप टू में आप इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालोगे, IF निकालोगे। IF ही शॉर्ट फॉर्म में लिखा जाता है, मतलब होता है इंटीग्रेटिंग फैक्टर। ठीक, अवकल गुणक की बात होती है, अवकल गुणक की, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर ये IF लिखोगे चलेगा। ठीक है, तो यहां से हमें पता है इंटीग्रेटिंग इंटीग्रेटिंग है तो अवकल तो नहीं बोलेगा, समाकलन हो जाएगा, समाकल गुणांक होता है एक प्रकार से। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर जब हम निकालते हैं तो इसका फार्मूला होता है ई की पावर, यहां से हो जाता है p, क्या होगा e की पावर p, और यहां हमारे पास क्या हो जाएगा, जैसे हमारे पास यहाँ पे हमें पता है p और q x के फलन होंगे तो p dx। ठीक, क्या होगा IF बराबर इंटीग्रेशन e की पावर समाकलन p dx। Same ऐसे उधर भी हम IF निकालेंगे सेकेंड स्टेप में, स्टेप टू में, तो यहां पर क्या हो जाएगा IF बराबर, यहां पर IF हो जाएगा e की power integration p dy। ठीक, क्योंकि यहाँ पे x को छोड़ के p जो होगा y के पदों में होगा, तो उसका हम जो इंटीग्रेशन करेंगे y के सापेक्ष करेंगे, या फिर ऐसे समझ सकते हो जिसके सापेक्ष कर रहे हो, जिसके सापेक्ष डिफरेंशिएशन कर रहे हो उसी के सापेक्ष इंटीग्रेशन, जिसके सापेक्ष डिफरेंशिएशन उसी के सापेक्ष इंटीग्रेशन। थर्ड स्टेप जो होगा लास्ट स्टेप, बस लास्ट स्टेप में हमारे पास आंसर निकल आएगा। थर्ड स्टेप में कैसे निकलेगा आंसर, थर्ड स्टेप हम लिखेंगे जो हमारे पास, जैसे यहाँ पर किसका है, ये y का है, यहाँ पर हमें ये दिख रहा है कि यहाँ भी y है या वहां भी y है, तो y into I F equal to integration q into I F और dx। ठीक, y into I F, जैसे यहां पर y था यहां पर y था, तो y into I F q into उसके बाद इंटीग्रेटिंग फैक्टर और dx। बिल्कुल भी परेशान ना होना, सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी अभी जब हम क्वेश्चन करेंगे, सर क्या ही लिखे जा रहे हैं, कोई नहीं। देखो यहां पर क्या होगा, जैसे यहां पर x है तो x into I F equal to integration q into, यहां पर हम किसके सापेक्ष कर रहे हैं, dy के सापेक्ष, तो q dy। ठीक, यहाँ पे dy यहाँ पर dy, और प्लस का c तो लगेगा ही, जब तुम समाकलन करोगे तो प्लस का तुम्हें c मिल जाएगा। ये हमारे पास स्टेप्स हैं जब आप रैखिक अवकल समीकरण की क्वेश्चन सॉल्व करो। पहले टाइप का, सेकंड टाइप का, दोनों टाइप के हमने देख लिए। इंटीग्रेटिंग फैक्टर आपको पता है, e की power p dx integration होता है। कभी कभी इंटीग्रेटिंग फैक्टर का क्वेश्चन डायरेक्टली आ जाता है, छोटा क्वेश्चन अगर पूछेगा तो केवल कह देगा इस अवकल जो समीकरण है इसका इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालो, तो डायरेक्ट तुम फार्मूला वहां पे यूज कर सकते हो इस टाइप वन और टाइप टू को देखकर।
पहचानेंगे कैसे? सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है, ये स्टेप्स तुम्हें अभी याद हो जाएंगे, जैसे ही दो चार पांच क्वेश्चंस करोगे तुम्हें सारी स्टेप्स याद हो जाएंगी, बिल्कुल परेशान ना होना। ये सर कैसे पहचानेंगे? सबसे इंपॉर्टेंट बात ये है कि सर ये, ये और ये कैसे पता चलेगा क्या पी एक्स है क्या क्यू है, वो फार सीधे क्वेश्चन पे चलते हैं, उससे क्लियर करते हैं। देखो पहला क्वेश्चन जैसे मैंने लिया है, उदाहरण नंबर पंद्रह दिया गया है एनसीईआरटी में, हम लोग नए एनसीईआरटी के अकॉर्डिंग चल रहे हैं। कह रहा है अवकल समीकरण x d y upon d x plus two y equal to x square. आपके दिमाग में सर हमें तो नहीं पता होगा कि हम जैसे ये क्वेश्चन जैसे एग्जाम में आएगा, सबसे छोटी सी बात समझो, ये क्वेश्चन मान लो एग्जाम में आ गया तो सर हमें कैसे पता इस अवकल समीकरण को पृथक्करणी विधि से सॉल्व करना है कि सर समघाती से सॉल्व करें कि हमारे पास रैखिक, तीन ही विधियां हैं कि किससे सॉल्व करें, ये हमें कैसे पता चलेगा कि सर इसमें पृथक्करण हो सकता है, क्या इसमें समघाती है, क्या इसमें रैखिक है। क्योंकि सर वहां तो मैं नहीं पता, अभी तो मैं रैखिक पढ़ के आया तो रैखिक का क्वेश्चन हमें लग रहा है कि सर रैखिक का ही करा रहे हैं, तो हम अपने दिमाग में ये चल रही है कि हाँ सर रैखिक का ही क्वेश्चन होगा। नहीं, आप सबसे पहले क्या देखोगे, क्या इसका वेरिएबल सेपरेबल पॉसिबल है? नहीं पॉसिबल है यार, तुम करके देख लो ना, तुम करके देख लेना, एक दो बार हाथ पैर मार के देख लेना कि सर क्या हम इसमें से एक्स और वाई को अलग अलग कर सकते हैं। मान लो तुम यहां से dy by D x है, एक्स स्क्वायर तुम इधर ले भी आए तो कॉमन क्या निकलेगा, केवल एक्स, फिर भी एक एक्स छूट जाएगा उधर वाई, तो तुम इसमें से एक्स वाई कभी अलग अलग कर ही नहीं पाओगे। तो ये कभी क्वेश्चन उसका है ही नहीं वेरिएबल सेपरेबल का, कर ही नहीं सकते इसको एक्स वाई अलग अलग, जब अगर अलग अलग कर लो तो हो जाएगा, नहीं कर पाओगे तो होगा ही नहीं, सीधी सी बात है। क्या सर समघाती है? समघाती में क्या होती है, हमने बताई थी घातें समान होती हैं। अरे यहाँ पर घात तुम्हें दो दिख रही है, यहाँ पर एक है, यहाँ पर एक है, एक्स की घात। जहां भी पद देखोगे ना एक्स वाई का जहां भी पद लिखा होगा उनका मिलकर जो घातें बन रही होंगी, जहां हम लैम्डा एक्स रखते थे या लैम्डा वाई रखते थे, वो घातें इक्वल हो जाती थी। यहाँ पर भी अगर एक्स वाई होता, यहाँ पर भी वाई एक्स होता, तो ये घातें यहाँ पे भी दो हो जाती, यहाँ पर भी दो, यहाँ पर भी दो, तो ये समघाती का क्वेश्चन हो जाता। लेकिन ये भी सर समघाती भी नहीं है, तो हम कहां पर चलेंगे, रैखिक अवकल समीकरण की तरफ। रैखिक अवकल समीकरण में सबसे पहला काम करो, आपको ये पहचान में बाद में आ जाएगा कि ये किस टाइप का है, टाइप वन का या टाइप टू का। पहले आप इसमें क्या पहली स्टेप है, गुणांक दोनों में तो वन बनाना ही है, पहला गुणांक यहां पर भी बनाओ यहां पर भी बनाओ। और तुम्हें एक चीज वैसे स्पष्ट भी दिख भी रही है कि सर जो हमारे पास है वो dy by D x है, यहां पर वाई है और एक जगह यहां पर वाई है, इसके अलावा तुम्हें पूरे समीकरण में कहीं भी वाई नहीं दिख रहा है। यहां वाई होगा, एक यहां पर वाई होगा, मतलब जो पी वाला पद होगा उसके साथ एक वाई होगा और एक dy upon D x जो है उसके साथ वाई होगा। अगर ये dxy ऐसा होता, कुछ ऐसा होता कि dx upon dy है तो x यहां पर है तो एक ही जगह केवल x होता, बाकी हमारे पास हर जगह y होता जहां भी होता। तो यहां पर x है, यहां पर x है, बाकी हर जगह y है, तो सेकेंड टाइप, यहां पर y, यहां पर y, फर्स्ट टाइप। सिंपल सी बात ये। चलो अब देखो स्टार्ट करते हैं। जैसे ये क्वेश्चन है, क्या क्वेश्चन लिखा है, x dy upon d x plus का two y equal to x square. पहले x का गुणांक वन बनाना है तो x को इधर भेज दो, जैसे ही x को इधर भेजेंगे तो dy upon d x two y upon x equal to x square upon x. तो ये हो गया sir dy by d x Two upon x y equal to एक एक्स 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 कट जाएगा, केवल एक्स बचेगा। मैंने बताया कि जब भी तुम रैखिक अवकल समीकरण में देखते हो तो आपको पता है कि एक फॉर्मेट ये होता है कि अगर यहाँ y है तो यहाँ y होता है, ठीक, एक अगर यहाँ x है तो यहाँ x होता है, बाकी इसके अलावा कहीं और x नहीं होता है। अगर यहाँ y यहाँ y, इसके अलावा कहीं और y नहीं होगा, तो यहाँ y है और यहाँ y, इसके अलावा कहीं y नहीं है, बाकी जो पद है वो x के पद तुम्हें दिख रहे हैं, या कुछ कांस्टेंट होगा या कुछ x के पद दिखेंगे, ठीक है। कांस्टेंट और x के पद के अलावा कुछ तुम्हें y का पद नहीं दिखेगा, सीधी बात ये। तुम्हें दिख रहा है ये टाइप वन है, dy by D x है, और यहाँ से यहाँ पर ये y जो है, यहाँ पर p हम क्या लिखते हैं, py लिखते हैं, और p आपको बताया था p तथा q दोनों x के पद होंगे, तो p और q दो जो होगा वो देखो x का पद है, ये भी x का पद है, 2 है, कांस्टेंट है, और y के अलावा जो भी यहाँ लिखा होगा वो पूरा p होगा, ठीक है। Y के अलावा जो भी यहाँ पर लिखा होगा, y के अलावा जो भी यहाँ पर लिखा है वो सब x क्या है, वो हमारे पास p है। अब इसकी तुलना करोगे तो यहाँ से p की वैल्यू कितनी आ गई सर, p की वैल्यू आ गई टू अपॉन एक्स, q की वैल्यू कितनी आ गई x। सेकेंड स्टेप क्या चलोगे, इंटीग्रेटिंग फैक्टर। ये हमने फॉर्मेट पहचान लिया कि टाइप वन का है, रैखिक अवकल समीकरण, ये लिखने की जरूरत नहीं है, आप डायरेक्ट लिखो, कोई दिक्कत नहीं। अब यहां से इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालेंगे, I F. I F sir क्या होता है, सर ये होता है ई की पावर पी डी एक्स, यही तो होता है ई की power p d x. Question बहुत आसान होता है, देखना भी कितनी जल्दी होता है। ई की पावर हो गया integration p d x, p हमारे पास क्या है two upon x into d x, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। इसका इंटीग्रेशन कर दो तो ये हो गया e की पावर इंटीग्रेशन टू कांस्टेंट है बाहर आ गया one upon x d x हो गया, ठीक, बात क्लियर। ये हमारे पास क्या हो गया, टू कांस्टेंट था बाहर आ गया, ये हमारे पास हो गया वन डी एक्स। मैं इसको थोड़ा इधर कर लेता हूँ, यही सॉल्व कर लेता हूँ, क्या करना उधर जाके, ठीक है ना। अब इक्वल टू, ये पता है कि one upon x d x log x का होता है, तो ई की पावर क्या आ गया टू लॉग एक्स, ठीक, यही तो आएगा ई की पावर टू लॉग एक्स। अब आपको दिख रहा है कि यहां से हमें एक चीज ये दिख रही है कि ई की पावर टू लॉग एक्स है। आपको पता है कि जब लॉग होता है उसको नेचुरल बेस क्या होता है, ई होता है। यहाँ पर एक लॉग की प्रॉपर्टी यूज हो सकती है कि यहाँ पर ई है, यहाँ पर ई है, अगर इनके बीच में कुछ नहीं है, कुछ भी बीच में गड़बड़ नहीं है, तो ये आराम से हट सकता है, जो यहाँ पे लिखा है वही आ जाएगा। लेकिन गड़बड़ क्या कर रहा है, टू, टू बीच में आ रहा है। अगर यहाँ इसमें टू बीच में ना हो तो ई से इसे ये लॉग हट जाएगा, आपको पता है केवल जो ऊपर लिखा है ये लॉग के साथ जो लिखा है वो बच जाएगा। तो टू गड़बड़ कर रहा है, लेकिन टू की लॉग की प्रॉपर्टी है कि हम इसको टू को क्या कर सकते हैं सर, हम जानते हैं कि इसको ऐसा लिख सकते हैं कि टू को हम ऊपर ले जाएंगे तो एक्स की पावर में आ जाएगा, बस वही यहां पर यूज करना है। जैसे ही ये यूज करोगे क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। अब यहां से क्या हो गया, ये ये हो गया ई लॉग एक्स स्क्वायर। अब ई है, यहाँ पर भी नीचे ई होगा, अंडरस्टूड है ना, यहाँ पे ई है, यहाँ पर भी ई होगा, तो बचेगा केवल क्या सर, बचेगा केवल एक्स स्क्वायर। तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर हमारे पास क्या आ गया, एक्स स्क्वायर निकल कर आ गया। That's your right answer. ठीक है, अब चलते हैं आगे। अब तुम्हारा क्या आ गया, अब तुम आ गए अंतिम स्टेप पे, थर्ड स्टेप पे। थर्ड स्टेप तुम्हारा ये कहता है कि y into जो नीचे हमारे पास है, देखो यहाँ पे, यहाँ पे किसके साथ y है, ये y है, तो ये y into I F, y into I F लिख देते हैं एक बार, एक दो बार ये स्टेप जरूर लिख लेना क्योंकि इस पे कंफ्यूजन रहता है कभी y और x में। ये एक दो बार स्टेप लिखोगे क्लियर हो जाएगी। y into I F, फिर आप क्या क्या लिखोगे, फिर हमें पता है integration q into I F और आपको पता है यहाँ पे होगा dx। तो y I F हमारे पास कितना आया है, I F कहाँ है, एक्स स्क्वायर, तो ये आया x square equal to integration q हमारे पास कितना है, q हमारा x के बराबर है, I F कितना आया एक्स स्क्वायर और ये क्या है dx। यहां से इसका हो जाएगा x square y equal to ये हो जाएगा एक्स क्यूब डी एक्स, यहां से हो गया x square y equal to हो गया एक्स क्यूब अपॉन हो जाएगा थ्री और प्लस का आ जाएगा थ्री। That's your answer, बस that's your answer. ठीक, x square y plus x cube upon three एक प्लस का सी। इसके क्वेश्चन देखो सिंपल बनेंगे, आसान क्वेश्चन है, होमोजीनियस से छोटे क्वेश्चन होंगे, मतलब समघाती वाले अवकल समीकरण से छोटे होंगे। इस पे क्वेश्चन ज्यादा टफ नहीं बनते, बस हमें ये पहचानना है कि किस टाइप का है, टाइप वन था कि टाइप टू था, यही दो टाइप है अपने पास। ये स्टेप्स तुम्हें अभी क्लियर हो जाएंगे जैसे एक दो क्वेश्चन और हम करेंगे। बस ये याद रखना कि यहाँ पर लिखते टाइम गलती नहीं करना कि क्या कहाँ पर होता है, एक दो बार लिखोगे अपने आप प्रैक्टिस हो जाएगा कि कहाँ पर क्या है। इसे याद रखो ना कि हमें पता है यहाँ पर y होता है तो इसलिए y से, जब हमारे पास यहाँ पर x होता है तो यहाँ पर हम x से गुणा करते हैं into I F q into D Y, वो ऐसी का, क्योंकि dy इस वजह से क्योंकि हर जगह देखो ये हमारे पास y के पदों में होगा, y के पदों में होगा तो हमें उसी के सापेक्ष अवकलन करना होगा ना, तो dy dy ये हमारे पास x के पदों में होंगे तो यहाँ पे dx dx। ठीक है, चलते हैं आगे। जैसे ये क्वेश्चन है सोलवा नंबर, उसी के आगे का उदाहरण है। कह रहा है क्वेश्चन हमारे पास है y dx, क्या क्वेश्चन है, y dx minus का x plus two y square d y equal to zero. ठीक, कोई दिक्कत नहीं, निकालने की कोशिश करते हैं। मान लो हम यहां से करते हैं, ये आ गया y dx equal to, ये उस साइड ले गए, हमें वही करना है, पहले dy by D x निकालो, उससे कंफर्म हो कि किस फॉर्मेट का है। dy by D x केवल अलग करो, ये चीज तो अलग करो, पहले अलग करो फिर उसके बाद देखते हैं। वेरिएबल सेपरेबल नहीं हो पाएगा, ये ना सोचना कि एक्स वाई ये अलग कर लोगे, नहीं कर पाओगे। अरे यहाँ पर y dx है, यहाँ dy है, अब मैं इधर ले जाऊं, अच्छा देखो ये ले गया x two y square d y, अगर मैं मान लो कुछ भी निकाल लो, यहाँ से तुम मान लो dx या dy upon D निकाल लो, किसी का मन है पहले dy, हम दोनों तरीके से चल कर लेते, कैसे पता कि dy upon D होगा कि dx upon dy होगा, दोनों तरीके से कर लो। मान लो मैं इसको ऐसा किया, उधर ले गया, इसको नीचे ले आया, तो ये हो जाएगा y upon x plus two y square equal to ये हो जाएगा dy upon D x. ये हिट एंड ट्रायल चल रहा है, समझ लो, हमें भी नहीं पता कि कहां पर क्या होगा। मैंने इसको उस साइड ले गया और इसके बाद हमने क्या किया, dx को नीचे ले गया, dy ऊपर है ही, और ये नीचे ले आया। अब तुम इसको x y को तो अलग अलग कर नहीं पाओगे, ऐसा तो है नहीं कि y को इसके साथ कर लो, x को एक साथ कर लो, नहीं हो पाएगा, किसी हालत में नहीं हो पाएगा। ये सारे x एक साथ नहीं आ पाएंगे, सारे y एक साथ नहीं आ पाएंगे। अब समस्या एक ये भी हो गई कि सर अगर यहाँ पर y है, अब हम रैखिक पे आ गए मान लो, समघाती भी नहीं है क्योंकि यहाँ पर घात एक है, यहाँ पर घात एक है, यहाँ पर घात दो है, समघाती भी नहीं है, ये तो हमें दिख ही रहा है। लेकिन समस्या सर यहाँ पर हो गई, हमने आपने बताया था अगर यहाँ पर एक जगह y है, y dy है, तो इसके साथ एक ही जगह y होगा, लेकिन यहाँ पर भी नीचे भी तुम्हें y दिख रहा होगा कि ये भी y आ रहा है। तो अगर ये भी y आ रहा है तो मतलब ये वाला फॉर्मेट तो नहीं है कि dy है तो यहाँ पर y है, यहाँ पर y, ऐसा फॉर्मेट नहीं है हमारे पास। अगर यहाँ पर dy है, यहाँ पे दिख रहा है कि dy है, तो एक ही जगह y होना चाहिए, दो जगह y नहीं हो सकता कि यहाँ पे y है यहाँ पर भी y, अलग अलग हो ही नहीं सकता। तो ये वाला फॉर्मेट तो आखिर में नहीं है, मतलब कि इसका कौन सा फॉर्मेट है, सेकेंड वाला फॉर्मेट है। हमें क्या करना पड़ेगा, हमें x upon D Y लिखना पड़ेगा। कैसे, देखो समझो, हमने क्या किया, यहाँ पे dx रखा, dy को इस साइड लाएंगे, पहले मैं उस साइड ले जाता हूं इसको, y dx बराबर x plus two y square d y, ठीक। अब मैंने क्या रखा, dx इधर ही रखा, dy को इधर ले आया, ये इधर है x plus two y square upon हो गया y। अब बन जाएगा कैसे, देखो अब यहां पर देखो, यहां पर केवल x है और इसी जगह प्रकार यहां पर भी x है। इसको तो अलग अलग कर ही सकते हैं, इसको अलग y के नीचे, इसके x के नीचे अलग ले लेंगे, इसको y के इसके नीचे अलग ले लेंगे। अब एक जगह यहां पर जो x है वो एक ही जगह इधर x है, बाकी कहीं x नहीं। बस ये देखना है तुम्हें, यहां पर x है, एक ही जगह x है, y दो जगह, चार जगह, दस जगह, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन यहां पर अगर x है तो एक ही जगह x होना चाहिए। अब क्या करोगे, अब इसको अलग अलग कर लो, यहां से हम अलग अलग करना स्टार्ट करते हैं। ये हो गया dx upon dy equal to x upon y plus का, जब टू वाई स्क्वायर का करेंगे तो केवल टू वाई बचेगा, ठीक। अब तुम्हें दिख रहा है ये कौन सा टाइप का, टाइप टू, यहाँ पर x, यहाँ पर x, जो हमारे पास ये x के अलावा जो भी पद होगा वो p होगा, यहाँ पर जो ये पद होगा वो q होगा। इसको इस साइड ले लेते हैं, आपको पता है फॉर्मेट में ये हमारे पास इस साइड होता है, तो माइनस का हो गया x upon y equal to two y. That's your differential equation, रैखिक वाली। तो यहाँ पर क्या लग रहा है, रैखिक वाला फॉर्मेट लगेगा। अब चलते हैं, अब यहाँ पर तुम्हें दिख रहा है कि p की वैल्यू कितनी है, सर p की वैल्यू है माइनस का वन अपॉन वाई, x के अलावा जो भी लिखा है वही हमारे पास वैल्यू, क्योंकि यहाँ पर x है तो x देखेंगे वही चर है यहाँ पर, बाकी x के अलावा जो भी लिखा है वो हमारे पास p है, तो p की वैल्यू आ गई माइनस का वन अपॉन वाई, q की वैल्यू कितनी है टू वाई।
क्लियर। इंटीग्रेटिंग फैक्टर निकालो, सेकंड स्टेप हमारे पास आ गए, I F पे आ गए हम लोग। इंटीग्रेटिंग फैक्टर जैसे I F तुम निकालोगे तो ई की power integration p d y, इस बार डी वाई चलेगा ना क्योंकि हमारे पास पता है ये सारे वाई के पदों में होंगे। ई की पावर इंटीग्रेशन पी हमारे पास क्या होगा, माइनस का one upon y d y, integrating factor यहां से आ जाएगा, माइनस तो बाहर हो जाएगा, वन अपॉन वाई का हो जाएगा लॉग वाई, ठीक। अरे माइनस कहाँ बाहर, एकदम कहाँ बाहर कर दिया, देखो ई का तो रहेगा, माइनस बाहर आ जाएगा, ये हो जाएगा लॉग वाई। अब फिर से वही समस्या, देखो बीच में कुछ हो ना तो ये ई से ई का काम खत्म, ऐसा ही कुछ केस बनता है हमेशा ज्यादातर कि यहाँ लॉग बनना होगा, ई से ई काम खत्म कर रहा होगा, वो हो जाएगा, लेकिन माइनस को हम ऊपर ले जा सकते हैं तो ले जाओ, जैसे वहां पे टू को ले गए थे वैसे यहाँ माइनस को ले जाना है, y की घात माइनस एक हो जाएगा, ये माइनस वन ही तो एक प्रकार से लिखा है, माइनस वन ऊपर चला गया, सिंपल सी बात है, तो ये हमारे पास यहाँ आ गया। अब आप I F बराबर सीधे लिख सकते हो सर y की पावर माइनस वन, मतलब कि आ गया one upon y, that's your integrating factor. अब तुम्हारे पास I F आ गया, लास्ट स्टेप बची है, निकाल दो। लास्ट स्टेप में तुम क्या लिखते हो सर, हम लिखते हैं ये हमारे पास होता है, जब देखो यहां पर क्या है इस बार, देखो यहां पर क्या है इस बार चल रहा है एक्स, ये भी एक्स, जब यहां पर एक्स है यहां पर एक्स है तो आप किससे गुणा करोगे, जैसे यहां पर देखो यहाँ पे यहां पर x है, यहां पर x है, तो हम x से गुणा कर रहे हैं। ऐसे सेम यहां पर y, यहां से y, तो हम यहां पर क्या किया था y से गुणा। अब तुम्हें पता है कि सर यहां पर x है, यहां पर भी x वाला फॉर्मेट है, तो आप x से गुणा करोगे, फिर इंटीग्रेटिंग फैक्टर बाकी सेम है, बाकी क्या सेम है, ये यहाँ पे q आ जाएगा इंटू I F आ जाएगा, और आपको पता है सब y के पदों में चल रहा है तो dy आएगा, ठीक, क्योंकि y के पदों में सारी बात हो रही है। तो x I F हमारे पास कितना आया था वन अपॉन वाई, मतलब x अपॉन वाई हो गया। Q हमारे पास कितना है, क्यू वाई कहाँ है, यहाँ पे टू वाई, और I F कितना है वन अपॉन वाई, और ये डी वाई, वाई से वाई का काम खत्म, x upon y equal to यहाँ से आ जाएगा टू वाई, क्योंकि टू कॉन्स्टेंट है वाई का हो जाएगा टू वाई प्लस का सी, दैट्स योर आंसर। बस यही आंसर है आपका, और कुछ नहीं करना है, ऐसे ही करने हैं रैखिक अवकल समीकरण। टफ थोड़ा है क्वेश्चन, बहुत आसान है, सारे क्वेश्चन एक दो बार करोगे फॉर्मेट आराम से क्लियर हो जाएगा। ठीक है, समझ में आ गया सभी को, किसी को डाउट तो नहीं भाई? अब ज्यादा क्वेश्चन नहीं बचे अपने पास, एक सोलह हो गया, एक अठारहवां करेंगे, फिर उसके बाद हम लोग चलेंगे विविध पे। एक ये भी एक्सरसाइज का क्वेश्चन है आठवां, फिर हम लोग विविध के क्वेश्चन लगाएंगे। विविध के एक दो क्वेश्चन अच्छे क्वेश्चन है, ये सॉल्व करेंगे, ये अच्छे क्वेश्चन है। एक दो विविध के क्वेश्चन और लगा लेंगे जो अच्छे क्वेश्चन है फॉर्मेट में, और उनको करके फिर फिनिश करेंगे। आठ अठारहवां क्वेश्चन देखो, ये सबको क्लियर है ना? इसी फॉर्मेट पे चलना, यही दो टाइप होंगे, दोनों टाइप देखो क्वेश्चन हो गए अपने पास। अब अगर हम बात करें, कभी इसमें अगर भाषा संबंधी क्वेश्चन बनेगा तो कैसे पहचानोगे, कैसे पता चल जाएगा? पता चल जाएगा तुम जैसे ही पढ़ोगे भाषा समझो। कह रहा बिंदु जीरो कॉमा एक से गुजरने वाले एक वक्र का समीकरण ज्ञात करो, यदि इस वक्र के किसी बिंदु x, y पर स्पर्श रेखा की प्रवणता आ गई। स्पर्श रेखा की प्रवणता क्या होती है सर? स्पर्श रेखा की प्रवणता को ही हम dy by D x बोलते हैं, जो हमें पता है कि वही हमारे पास अवकलन के बराबर होती है। ठीक, स्पर्श रेखा की प्रवणता की बात कर रहा था तो हमने dy by D x, x के सापेक्ष चल तो dy by D x लिख लिया। स्पर्श रेखा की प्रवणता उस बिंदु के, उस बिंदु के x निर्देशांक, x निर्देशांक भुज तथा x निर्देशांक और y निर्देशांक का गुणनफल, x निर्देशांक और y निर्देशांक के गुणनफल के योग के बराबर है। ये इक्वेशन में हमें दिया है, बस यही हमें पढ़ के समीकरण बनाना है, बाकी सॉल्व हो जाएगा। कह रहा है कि x, y कोई बिंदु है जिस पर स्पर्श रेखा की हमारे पास प्रवणता जो है उस बिंदु के x निर्देशांक तथा x और y निर्देशांक के गुणनफल के योग के बराबर, x निर्देशांक तथा x तथा y के गुणनफल के योग के बराबर है स्पर्श रेखा की प्रवणता। क्लियर? ये बन गई तुम्हारे पास differential equation. अब इसमें से तुम एक्स वाई गुणा में आ गया, मतलब तुम एक्स वाई अलग कर ही नहीं पाओगे। ठीक, यहाँ पे एक्स है, यहाँ पे एक्स वाई है, कहीं से भी प्रतिस्थापन नहीं लगा सकते। होमोजीनियस है ना, यहाँ एक्स की घात एक है, यहाँ एक और एक मिलकर दो घात हो जाएगी, तो यहाँ घात दो है। फिर से वही बात है, यहाँ पर वाई है, यहाँ पर वाई है, एक ही जगह दो जगह वाई है, बाकी हर जगह एक्स है। आसानी से रैखिक अवकल समीकरण तुम लगा सकते हो। कैसे लगेगा, आ जाओ, बहुत आसान हो गया क्वेश्चन। अब ये, ये आ गया माइनस का x y equal to x. आपको पता है यहाँ पर वाई है, यहाँ पर वाई है, टाइप वन वाला हमारे पास है, आप आराम से सारी चीजें लिख लो। तुलना करोगे पी की वैल्यू लिख लो, तो पी बराबर कितना है सर, पी बराबर है माइनस का एक्स, वाई के अलावा जो भी लिखा है वो एक्स है, अरे मतलब पी है। क्यू बराबर कितना है, क्यू बराबर है एक्स। क्लियर, पी आ गया, क्यू आ गया, इंटीग्रेटिंग फैक्टर पे आते हैं सीधे, I F बराबर, I F बराबर क्या होता है सर, ई की power integration P d x, तो यहां से हो जाएगा ई की पावर इंटीग्रेशन पी हमारे पास कितना है माइनस का एक्स डी एक्स, तो इंटीग्रेटिंग फैक्टर यहां से निकल आया ई की power minus x d x, x का हमारे पास इंटीग्रेशन क्या हो जाएगा एक्स स्क्वायर अपॉन टू, और बस यही है, यहीं पे छोड़ दो। इंटीग्रेटिंग फैक्टर आ गया ई की power minus x upon x square upon two. Last step अपने आ जाओ, बाकी कुछ परेशानी की बात है नहीं। लास्ट स्टेप में आपको पता है यहाँ पर y है, यहाँ पर y, यहाँ पर भी y, तो y का गुणा इंटू I F equal to आपके पास पता है वही integration q into I F, और फिर आप गुणा में क्या लगाते हो सर, गुणा में हम dx लगाते हैं क्योंकि सारी चीजें x के सापेक्ष चलेंगी। यहाँ पे भी dx लगाया था, क्यों dx लगाया था, क्योंकि p हमारे पास x के पदों में होगा। अब आप यहां से लिखो सारी चीजें, का e की पावर माइनस का x square by two equal to integration q हमारे पास कितना है x e की पावर माइनस का एक्स स्क्वायर अपॉन टू, ठीक है कोई दिक्कत नहीं, और ये हमारे पास है dx। अब इसका समाकलन तो करना पड़ेगा, कह रहा है कि e की power minus x square upon two और इधर x है, इसको t मान सकते हैं ना आराम से, कोई दिक्कत नहीं। इसका समाकलन करना है तो यहाँ पर ऐसा करते हैं, इसको मान लेते हैं। बस यहाँ पर कभी कभी समाकलन थोड़ा टफ बन सकता है इन बाई चांस केसेस, वही हमें यहाँ पे होता है, जैसे पिछले कुछ केसेस में कुछ अच्छे समाकलन के क्वेश्चन भी मिल गए, तो बस यहाँ पर एक चीजें हो सकती है कि यहाँ पर कभी समाकलन अच्छा बन जाएगा, बाकी फॉर्मेट सब सेम चलेगा और समाकलन अच्छा बनेगा, वो अपनी समाकलन की प्रैक्टिस ही करा रहा है और वो हमने अच्छे अच्छे क्वेश्चन सॉल्व किए, आराम से उसी फॉर्मेट के ही कोई क्वेश्चन होगा आराम से कर लोगे। अब तुम्हें पता है कि minus x square upon two को अगर टी मानेंगे तो कहीं ना कहीं एक्स तो हमें मिल ही जाएगा। देखो minus x square upon two को हमने अगर टी मान लिया तो यहां से हो जाएगा माइनस का, ये हो जाएगा two x upon two d x बराबर डी टी, तो ये टू से टू कट जाएगा, माइनस को भी उधर ही भेज दो, तो एक्स डी एक्स बराबर आ गया माइनस का डी टी, माइनस का डी टी, ये हमारे पास आ गया। ठीक है, वैल्यू रख दो यहाँ पे, सब्स्टिट्यूट कर देते हैं, इधर तो कोई मसला है नहीं, इधर ऐसे रहने दो। Y e की पावर माइनस का है x upon two equal to x d x की जगह आ गया माइनस का डी टी, और यहाँ पे हो गया ई की पावर टी, ई की पावर टी और डी टी। इसको सॉल्व कर लेते हैं, y e की पावर माइनस का, ये एक्स स्क्वायर चल रहा था, एक्स स्क्वायर लगा लो भाई, ठीक है, इक्वल टू माइनस ई की पावर टी का ई की पावर टी ही होगा और प्लस का सी आ जाएगा, टी की जगह वैल्यू रख दो, तो y e की पावर माइनस का x square upon two minus e की पावर टी की वैल्यू कितनी है, ये आ गया माइनस का x square upon two plus का सी, ये आ गया हमारे पास। क्या आ गया ये, ये आ गया आपका व्यापक हल, जो अभी तक जितना करते थे वहां तक हमारा क्वेश्चन सॉल्व हो गया। इन क्वेश्चन में जब भी तुम्हें ये पॉइंट दे देगा कि जीरो कॉमा वन पर गुजरने वाले पर ज्ञात करो, मतलब वो ये कहना चाह रहा है बाय डिफॉल्ट कि आप इसका विशिष्ट हल यहाँ करो। ये व्यापक हल है, एक्स वाई के पदों में है, कांस्टेंट सी है, जब भी विशिष्ट हल निकालने को बोलेगा तो एक्स वाई के कुछ मान दे देगा ताकि तुम सी निकाल लो और फिर बाद में सी की वैल्यू इसी में पुट कर दो। इसको समीकरण एक दे देते हैं, इसी में तुम फिर समीकरण सी की वैल्यू रख दो तो सी का मान हट जाए, कांस्टेंट हट जाए, तो ये एक विशिष्ट हल हो जाए कि एक्स वाई की इस स्पेसिफिक वैल्यू पर इस अवकल समीकरण का जो मान होगा वो ये होने वाला है, या अवकल समीकरण ये होने वाला है, ठीक है। अवकल समीकरण की जो वैल्यू होगी वो ये होने वाली है, ठीक है। अब क्या कह रहा है कि जीरो कॉमा वन से गुजरता है, तो बस इसको गुजार दो। गुजारने का मतलब होता है संतुष्ट कराना। तो बिंदु लिख दो यहां पर, बिंदु इधर जगह है अपने पास नहीं है, जीरो कॉमा वन समीकरण एक को संतुष्ट करेगी, समीकरण एक को संतुष्ट करेगी, ठीक। क्यों संतुष्ट करेगी? क्योंकि उस पर उसी से तो गुजर रही है। इसको थोड़ा साइड में हो सकती है ये चीज, देखते हैं कितना हो सकता है। हो गई, काफी हो गई, ठीक है। ये समीकरण एक को संतुष्ट करेगी, कोई दिक्कत नहीं। इसको थोड़ा सा और इसके पास ही लगा देते हैं ताकि इधर थोड़ी जगह बन जाए, ठीक है। ये बात समझ में आ रही है ना, ये हमने माना था। अब चलते हैं आगे। आगे क्या बात होगी, आगे आपको बस गुजारना है तो इस पर रख दो, सीधे हम रख देते हैं, फिर बाद में हल कर लिया जाएगा। x की जगह जीरो रखोगे और y की जगह वन रखोगे, तो ये वन हो गई और e की पावर, यहाँ पर जब x की जगह जीरो रखोगे तो e की पावर पूरी जीरो हो जाएगी, इक्वल टू माइनस ई की पावर, यहाँ पर जब तुम e की ये सब पूरा जीरो रखोगे तो ये पूरी जीरो हो जाएगी और प्लस का c, तो ये आ गया वन और ये आ गया माइनस वन प्लस का c, तो c बराबर वैल्यू आ गई टू। c का मान कितना आ गया, टू निकल कर आ गया। किसी की घात जीरो की वैल्यू वन होती है, पता है ना, e की घात भी कुछ जीरो है तो वैल्यू वन है। टू आ गई, c की वैल्यू समीकरण एक में रख दो, समीकरण एक से थोड़ा ये सॉल्व भी हो सकता था समीकरण एक, अगर हम इसमें e की power minus x square by two है पूरे में भाग कर देते तो ये भी कट जाता, ये भी इस c के नीचे आ जाता केवल। चलो देख लेते हैं, यहाँ से हो गया y e की पावर माइनस का x square upon two equal to minus x square upon two और c की जगह तुमने वैल्यू रख दी टू। यहां तक वैसे सही है, लेकिन आप ऐसा कर सकते हो। देखो हम क्या करते हैं, यहां से पूरी समीकरण में e की power minus x square by two से हम भाग कर देते हैं, जितना सिंप्लीफाई हो सकता है उतना कर देते हैं। ये माइनस के एक्स स्क्वायर बाई टू से हमने भाग दे दिया। इससे होगा क्या, ये इससे कट जाएगा तो केवल y बचेगा यहाँ, ये इससे जब कटेगा अलग अलग करेंगे, इसको अलग काटेंगे तो ये माइनस का वन बचेगा और प्लस का टू के नीचे और आ जाएगा ये e की पावर माइनस का x square upon two. That's your answer. यहाँ पे छोड़ देना।
ठीक है, ये हमारे पास इसका आंसर हो जाएगा। Y बराबर माइनस का वन प्लस टू ई की पावर टू अपॉन ई की power minus x square upon two, सिर्फ डिवाइड कर दिया है लास्ट स्टेप में और कुछ नहीं किया है कि मैंने ई की power minus x square by two से यहाँ पे डिवाइड किया, यहाँ पे भी, तो इससे ये कैंसिल आउट हो जाएंगे दोनों जगह से, इसमें टू अपान केवल बच जाएगा। ठीक है, क्लियर। चले आगे। इस क्वेश्चन देखो आसान था, बस तुम्हें ये इक्वेशन जो बनानी थी, इंपॉर्टेंट बात ये थी कि ये इक्वेशन तुम कैसे बनाते हो। याद रखना जब भी स्पर्श रेखा की प्रवणता dy by D x, आगे उसने लिखा था एक्स निर्देशांक और एक्स वाई निर्देशांक के गुणनफल के योग के बराबर है, वही चीज करी और कुछ नहीं, कोई रॉकेट साइंस नहीं लगाई, जो उसने लिखा है वही मैंने किया है। ठीक है, क्लियर सभी को? चले आगे। अब चलते हैं एक्सरसाइज का एक क्वेश्चन और करते हैं। आठवां क्वेश्चन दिया गया, ये भी ठीक क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, इसको और सॉल्व करते हैं। उसी का है, रैखिक अवकल समीकरण का है, क्योंकि आपको दिख रहा है यहाँ से भी एक्स वाई अलग नहीं होगा, यहाँ पे घात दो है, यहाँ पे घात दो है, लेकिन यहाँ कॉट एक्स आ गया, मतलब घात वहां से नहीं पता चलेगी, क्योंकि यहाँ पे लैम्डा एक्स रखेंगे और लैम्डा केवल बाहर निकाल सकते हैं, उसमें और कोई कांस्टेंट बात है ही नहीं, तो वहां पे कांस्टेंट पद रखोगे तो उसका कोई मतलब नहीं है। तो one plus x square d y plus का two x y d x, ऐसा करो सीधे चलते हैं ना, क्वेश्चन को सीधे ही सॉल्व करते हैं तो सबको क्लियर है। तो ये one plus x square d y, d x वाले को उस साइड ले लो ताकि कॉमन ले सके, ये हो जाएगा कॉट एक्स डी एक्स और माइनस का ये two x y d x, यहां से हो गया one plus x square d y, d x common निकाला, ये आ गया कॉट एक्स माइनस का टू एक्स वाई। ठीक, हम्म, मान लो हम यहाँ से dy ऐसे रहते हैं, dx इधर ले आए, ये हमारे पास हो गया कॉट एक्स माइनस का टू एक्स वाई और बटे में आ गया one plus x square. Variable separable तो हो नहीं पाएगा, एक्स वाई तो अलग होगा नहीं, होमोजीनियस है नहीं, रैखिक बन सकता है क्या? है रैखिक, देखो कैसे, ये y है, इसके साथ एक ही y तुम्हें ये दिख रहा है, बाकी कहीं तुम्हें y नहीं दिख रहा। बाकी इसको तो अलग कर ही लेंगे, इसके साथ ये ले लेंगे, इसके साथ ये ले लेंगे, तो px और qx तो हम अलग कर ही लेंगे, मतलब p और q तो अलग कर ही लेंगे। Y यहाँ पर है, केवल यहाँ पर है, और कहीं y नहीं है, सिर्फ x है, यहाँ पर भी x है, यहाँ पर सब जगह x दिख रहा है। बस वही काम करो, क्या अलग अलग, dy by D x यहाँ से हो गया, इसके नीचे ये ले लिया तो हमारे पास आ जाएगा कॉट एक्स, लिख लेते हैं पहले, अच्छा cot x upon one plus x square minus का ये हो जाएगा two x y upon one plus x square. ठीक, इसको इस साइड ले आओ ताकि फॉर्मेट में आ जाए, तो dy by D x ये हमारे पास आ गया प्लस का two x y upon one plus x square और equal to cot x upon one plus x square. दिख रहा है फॉर्मेट अब सबको स्पष्ट दिख रहा है फॉर्मेट भाई? ये y है और ये y है केवल, बाकी कहीं y नहीं। ये भी x के है तो ये p वाला पूरा हो जाएगा, ये पूरा q हो जाएगा। आप आराम से p और q लिखो। P की वैल्यू यहाँ पर क्या है, two x upon one plus x square. Q की वैल्यू यहाँ पर क्या है, cot x upon one plus x square. जो p और q है लिखा रहने दो, आगे हम लोग इंटीग्रेटिंग फैक्टर की तरफ चलते हैं। I F निकालो। इंटीग्रेटिंग फैक्टर क्या होता है सर, e की power integration p dx, तो ये हो जाएगा e की पावर इंटीग्रेशन p की वैल्यू क्या है, two x upon one plus x square, two x upon one plus x square, ये हो गया dx। कैसे होगा, लेट करना पड़ेगा, कोई ऑप्शन नहीं है। वन प्लस एक्स स्क्वायर को टी मान लो, माना वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर t, two x d x बराबर डी टी, रख दो, सब्सटीट्यूट करो। ये हो गया I F बराबर ई की पावर I F बराबर ई की power integration two x d x की जगह हो गया डी टी, नीचे हो गया टी, तो I F बराबर आ गया हमारे पास ई की पावर लॉग टी। ई से ई कैंसिल, मतलब कि केवल आ गया टी, तो I F बराबर हमारे पास कितना आ जाएगा टी, टी की वैल्यू क्या है वन प्लस एक्स स्क्वायर रख दो, तो ये I F आ गया। अब चलते हैं अपने एक्चुअल इक्वेशन पर, last step, step three. Step three तुम्हारी क्या कहती है कि सर यहाँ पर y है, यहाँ पर y है, तो सिंपल y से गुणा करो, y into I F equal to q into I F integration, और यहाँ पर हो जाएगा dx, क्योंकि x के हिसाब से सब चल रहा है, ठीक है। तो y I F हमारे पास कितना आया था भाई, वन प्लस एक्स स्क्वायर रख दो, one plus x square equal to q हमारे पास कितना है, cot x upon one plus x square, ठीक, dx dx हो गया। I F भी तो रखो, ये q की वैल्यू है cot x upon one plus x square, I F हमारे पास है वन प्लस एक्स स्क्वायर, और फिर आ गया dx। इससे इसका काम खत्म। कॉट एक्स का याद है ना, लॉग साइन एक्स, नहीं याद हो तो कर लेना, वैसे याद रखो इन सबके डायरेक्ट यूज कर सकते हो, बिल्कुल परेशान ना होना कि यूज कर सकते हैं। अगर डायरेक्ट ये क्वेश्चन आ जाएगा इंटीग्रेशन कॉट एक्स के दो तीन नंबर में, तो आप उसका खंडसा से करना यूवी रूल लगा के वन आगे मानकर। नहीं अगर वैसे डायरेक्ट बीच में क्वेश्चन आ रहा है तो सीधे यूज करो log sine x, cot x log sine x होता है वो रख दिया, बस आंसर हो गया।
तो ये सिंपल सिंपल क्वेश्चन यार बनते हैं, रैखिक अवकल समीकरण तुम लोग कर लोगे, अब बिल्कुल डरने की बात नहीं है, आसान क्वेश्चन है, सारे हो जाएंगे, बिल्कुल इनसे घबराना नहीं है कि सर differential equation अवकल समीकरण क्या होगा। बस लास्ट थोड़ा पीछे का कॉन्सेप्ट क्लियर होना चाहिए कि डिफरेंशिएशन हमें थोड़ा क्लियर है, हमें इंटीग्रेशन क्लियर है, ये सब आसान फिर फर्जी हो जाएगा, एकदम आसान हो जाएगा, ये एकदम कुछ दिमाग लगाना ही नहीं पड़ेगा तुम्हें। बस ये, ये फॉर्मेट और स्टेप्स याद रखनी होंगी कि कैसे इनको सॉल्व करते हैं, कैसे पहचानना है, बस वही है। फिर बाकी ये तो सब सॉल्व ही कर लोगे, तो कर ही रहे हो इतने दिन से, सब आराम से कर लोगे, ठीक है। चले आगे, बहुत अच्छी बात है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये बीसवां क्वेश्चन जो है, बीसवां और नौवां, दो क्वेश्चन और करेंगे बस, लास्ट है, बस यही दो क्वेश्चन और करेंगे, विविध के हैं, कुछ थोड़ा स्पेशल है इन क्वेश्चनों में, जब आप क्वेश्चंस लगाओगे तो इनमें कुछ स्पेशल पाओगे। जैसे बीसवां क्वेश्चन जो है, अब विविध से है तो विविध में सारे मिक्स होंगे, हमें नहीं पता कि कहाँ से सॉल्व होगा, बस सिर्फ क्वेश्चन सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। कह रहा है क्वेश्चन है हमारे पास log dy upon dx equal to three x plus का फोर वाई, ठीक। इसकी घात तुम्हें पता है अपरिभाषित है, कोटि तुम लिख सकते हो कि वन है, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन घात अपरिभाषित है, ये तो तुम्हें पता होगा, लॉग के अंदर लिखा है। अब अगर इसमें समस्या ये है कि अब हमें इसमें पता नहीं चल रहा है कि क्या होना चाहिए, ये dy by D x इसके लॉग के अंदर लिखा है, इसको सॉल्व कैसे किया जाए, वेरिएबल सेपरेबल भी हम कैसे लगा सकते हैं। जब तक ये लॉग हटेगा नहीं तब तक इसमें तुम आगे बढ़ नहीं सकते हो। लॉग हटाने का तरीका क्या है कि अगर तुम्हें लॉग हटाना है तो एक लॉग की प्रॉपर्टी तुमने पढ़ी थी कि अगर लॉग मान लो यहां पर लिखा है b और बेस में तुम्हारे पास है a, ठीक, इक्वल टू तुम्हारे पास लिखा है n, ठीक, लॉग b base a है, ठीक, ये हमारे पास b है, ये b लिखा है, ठीक। तो अगर तुम्हें लॉग हटाना है तो ये a जो होता है ये इधर जाता है और ये इसकी पावर में आ जाता है a की, मतलब ये a जब इधर जाएगा तो ये a की पावर क्या हो जाएगा n, ये a यहाँ आएगा और ये n power में हो जाएगा और इधर क्या बचेगा केवल b। तो ये बचता है b equal to a की पावर n। ये बेस जो होता है बेस की पावर में चढ़ जाता है जो भी इधर लिखा होता है, और यहाँ पर केवल b बचता है। ऐसा शायद एक क्वेश्चन पिछला भी हमने किया था, तो b के बराबर a की पावर n हो जाता है। बस यही यहाँ पर पहले यूज करना पड़ेगा। यहाँ पे इसकी बेस क्या होगा, e होगा, हमें नेचुरल लॉग है, हमेशा e लेना है, ठीक है। आप इसको इधर भेजोगे तो यहाँ से बचेगा तो केवल dy by D x, और इधर क्या हो जाएगा, ये e इधर जाएगा तो e की पावर में ये पूरा मटेरियल आ जाएगा, three x plus four y. समस्या अभी भी क्रिएट रहती है कि सर अब क्या किया जाए, कि यहाँ पे dy by D x हो गया, e की power three x plus four y हो गया, अब इसको कैसे पहचाने, क्या ये वेरिएबल सेपरेबल हो रहा है, क्या ये होमोजीनियस से सॉल्व होगा, क्या ये जो हमारे पास रैखिक अवकल समीकरण है उससे सॉल्व होगा। बहुत आसान हो जाएगा क्वेश्चन। जैसे ही तुम्हें पता है e की power three x plus four y अगर लिखा है, इसको हम अलग अलग कर लें। अलग अलग करने का मतलब क्या है कि गुणा में घातें जुड़ती हैं तो इसको e की पावर थ्री एक्स और e की पावर फोर वाई लिख सकते हैं। अब ये वेरिएबल सेपरेबल हो जाएगा, तुम dx इधर ले जाओ, dy इधर ले आओ, dy वाला मटेरियल इधर ले आओ, तो ये dy है जो, इसके साथ हम क्या ले आए, e की पावर फोर वाई, ठीक, इक्वल टू डी एक्स इधर ले गए तो ई की पावर थ्री एक्स और ये हो गया डी एक्स, ठीक। तो इसको हम लिख लेते हैं सही से, ये हमारे पास हो गया वन अपॉन ई की पावर, ये फोर वाई इधर आ गया और ये हमारे पास क्या हो गया डी वाई, डी एक्स हम उधर ले गए तो ये हमारे पास वेरिएबल सेपरेबल का क्वेश्चन हो गया। इंटीग्रेट कर दो, कुछ नहीं करो इंटीग्रेट करो, ठीक है ना। इधर लिख देते हैं। अब देखो फोर वाई को ऊपर ले चलो, ई की पावर, ये तो आसान हो गया क्वेश्चन, अब minus four y d y equal to integration e की power three x d x, ठीक है। तो ई की पावर माइनस फोर वाई का आप कर लोगे, माइनस का फोर वाई माइनस फोर आ जाएगा नीचे और इक्वल टू हो गया ई की पावर थ्री एक्स और थ्री तुम्हारा आ जाएगा नीचे और प्लस का सी। दैट्स योर आंसर, बस यहीं पे और कुछ नहीं करना। तो थोड़ा स्पेशल केस था इसलिए थोड़ा समझाने लायक था कि लॉग ऐसे हम हटा भी सकते हैं, कहीं लॉग वॉग फंस जाए तो कंफ्यूज ना होना कि सर आगे क्या करना है। आराम से तुम लॉग को हटाना कि लॉग जहाँ लिखा है उसको आप आराम से पावर से हटा सकते हो, आप पावर से उसको हटाओ, उसके बाद आप आगे सॉल्व करने की कोशिश करो, कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। आसान क्वेश्चन था। ऐसे ही क्वेश्चन ये इक्कीसवां है, ये तो बहुत मजेदार क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में अगर देखो एक प्यारा सा कॉन्सेप्ट इस क्वेश्चन में यूज होता है। क्वेश्चन हमारे पास है, देखो x minus y d x plus d y equal to d x minus d y. इसका विशिष्ट हल ज्ञात करना है, पहले तो व्यापक हल निकालना पड़ेगा, फिर विशिष्ट हल की बात तो बाद में आएगी कि उसके मान रखे जाएंगे, पहले तो हल निकालो भाई इसका। इसमें कुछ नहीं समझ में आ रहा है। अगर हम एक्स वाई को अलग अलग करने बैठे तो यहाँ डी एक्स यहाँ डी वाई है, अगर हम इसका अंदर गुणा करेंगे और फिर डी एक्स डी वाई अलग करेंगे तो शायद कुछ गंदा सा एकदम बन जाएगा। X d x x d y, ये हो गया माइनस का वाई डी एक्स माइनस का वाई डी वाई बराबर d x minus d y. मतलब कहाँ कहाँ डी एक्स है, डी एक्स कहाँ गया भाई, डी एक्स से भी तो गुणा किया था, ये सब डी वाई क्यों लिखा है, ये x d x, x d x और फिर एक्स डी वाई, फिर माइनस वाई डी एक्स और माइनस का वाई डी वाई, और यहाँ से देखो तो डी एक्स ये है, डी एक्स ये है और डी एक्स ये है, तो इन पूरे से डी एक्स तुम अगर कॉमन लोगे तो यहाँ से बचेगा एक्स माइनस वाई, इधर से आएगा माइनस का वन, ऐसे इक्वल टू इधर से तुम डी वाई अगर कॉमन लोगे, इधर ही ले लो, मान लो प्लस का तुमने डी वाई कॉमन लिया तो यहाँ बचेगा एक्स माइनस वाई और ये इधर आ जाएगा प्लस का वन। मतलब फिर d x upon d y करोगे तो कुछ गंदा ही बनेगा, मतलब इसको सॉल्व करना बड़ा टफ हो जाएगा। लेकिन इससे अच्छा आसान तरीका मैं इसलिए बता रहा था कि अगर ऐसा कुछ करोगे तो बहुत गंदा सा बनेगा, करना ऐसे नहीं है हम लोगों को, इसमें कुछ नहीं करना है। इसमें करना क्या है, एक चीज करो केवल, तुम एक्स माइनस वाई को इस साइड भेजो केवल, ये हमारे पास क्या है, dx plus का dy। आपने x minus Y को इस साइड भेजा तो ये हो गया dx minus का dy upon हो गया x minus का y, ठीक। अब दोनों पक्षों को तुम इंटीग्रेट कर दो। अभी हाँ इंटीग्रेट करो, कोई दिक्कत नहीं। देखो अब तुम नीचे तुम्हें क्या दिख रहा है, x minus Y दिख रहा है। आपने जैसे ही x minus Y को तुमने मान लो t मान लिया तो इसका डिफ्रेंशिएशन करोगे तो क्या आएगा, dx minus का dy equal to D T, यही तो आएगा, x का dx y का dy equal to D T। अब dx minus D Y की जगह पूरी dt आ जाएगा, x minus Y की जगह पूरा t आ जाएगा। और इसका इंटीग्रेशन आसान है, आपको पता है, इसको हम लिख सकते हैं, यहाँ से क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा इंटीग्रेशन dx और ये हो जाएगा इंटीग्रेशन dy, और इक्वल टू यहाँ से क्या हो गया, ये हो गया सर अपान में dt upon t। आसान हो गया क्वेश्चन, एकदम फर्जी हो गया क्वेश्चन। बस x minus Y को उस साइड भेज के तुम इंटीग्रेट कर दो, और इधर हमने लेट कर लिया था, ये चीज हमने लेट कर ली थी कि यहाँ हमने मान लिया, ये हमने लेट कर लिया, ठीक। अब यहाँ से क्या होगा, ये तो हो गया x, ये हो गया y, वो ये हो गया log t, ठीक, log t plus का c लगा लेना भाई, ये हो गया x plus y, log t की जगह वैल्यू रख दो, t की जगह वैल्यू क्या रखोगे जो हमने मानी थी, x minus Y plus का c, ठीक। अब वैल्यू रख दो, y की जगह तुम्हें माइनस वन रखना है, x की जगह जीरो रखना है, तो यहाँ पर हो जाएगा x की जगह तो जीरो लिख देते हैं, x बराबर जीरो और y बराबर माइनस वन पर। क्वेश्चन आसान हो गया अब ये तुम्हारा। अब देखो रखो x बराबर जीरो, y बराबर माइनस वन, यहाँ से हो गया log x की जगह जीरो, y की जगह माइनस वन, तो ये प्लस वन हो जाएगा और प्लस का c, तो ये हो गया minus one log one, log one की वैल्यू होती है जीरो, तो c बराबर आ गया माइनस का वन, लॉग वन जीरो होता है, ठीक है, बेस सी में लॉग वन जीरो होता है, c की वैल्यू माइनस वन आ गई, c की वैल्यू रख दो समीकरण एक में, समीकरण एक से व्यापक हल आ गया था, अब ये विशिष्ट हल आ रहा है समीकरण एक से, वैल्यू रखोगे तो क्या आ जाएगा, x plus y equal to log x minus y और माइनस का वन, that's your answer. अच्छा क्वेश्चन था ये, एक्सरसाइज में नवा क्वेश्चन दिया गया है, अगर वैसे खोलने की कोशिश करते तो क्वेश्चन टफ हो जाता, ऐसे क्वेश्चन केवल आसान है, बस x minus Y को उसे ट्रिक है, मतलब एक छोटी सी, एक देखा जाए तो मतलब यहाँ पे एक छोटा सा कॉन्सेप्ट लग रहा है कि अगर आप x minus Y को इधर भेजते हो फिर कोशिश करते हो सॉल्व करने की तो आसानी से सॉल्व हो रहा है, कुछ भी नया नहीं करना, ठीक है।
तो हम लोग का वन शॉट आज कंप्लीट होता है। अवकल समीकरण वाला जो वन शॉट है ये भी हम लोगों ने फिनिश कर लिया। जो बड़े बड़े वन शॉट थे बेसिकली कैलकुलस का जो मेन पार्ट था, अगर ये वन शॉट तुमने कैलकुलस के पूरे कंप्लीट किए हुए हैं जो मैंने कराए हुए हैं, आपने 40-45 नंबर का खेल पक्का कर लिया है। चाहे आप बिहार बोर्ड से हो, चाहे यूपी बोर्ड से हो, चाहे राजस्थान बोर्ड से हो, एमपी बोर्ड से हो, छत्तीसगढ़ बोर्ड हो, झारखंड बोर्ड हो, बिहार महाराष्ट्र बोर्ड हो, किसी भी बोर्ड से हैं आप, आपको 40-45 नंबर के क्वेश्चन सिर्फ इन्हीं 4-5 वन शॉट से ही मिलेंगे जो मैंने पिछले कराए हुए हैं कैलकुलस के। सारे पी वाई क्यू, पी वाई क्यूज क्या बोलोगे, सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो अपने एनसीईआरटी के हैं, गवर्नमेंट ने भी वही बुक्स दे रखी हैं अपनी बुक उस पर, तो सारे जो हमारे पास इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है वो हम लोगों ने फिनिश कर लिए हैं। तो आशा है कि आप सभी लोगों को ये वन शॉट अच्छा लगा होगा। मतलब जो भी मैंने कैलकुलस के कराए भी उनकी बात कर रहा हूँ, उनके भी आपके वन शॉट अच्छे लगे होंगे। तो पूरा वन शॉट आप प्रॉपर कंप्लीट करना। लास्ट में जरूर, जैसा मैं कहता हूँ कि कमेंट करके मुझे जरूर बताना कि कैसा लगा आपको वन शॉट। क्लास को सारे लोग लाइक कर लेना। अगला वन शॉट जो होगा मैं जल्द इन्फॉर्म करूँगा। आ, अब अपनी लाइव होनी है तो लाइव में मैं बता दूंगा कि किसका वन शॉट होगा। ये संडे को आपको मिल जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, कल मिल जाएगा मतलब। ठीक है, मिलते हैं अगले वन शॉट के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय।